हाय एवरीवन, कैसे सभी लोग? I hope सब अच्छे होंगे और बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। मेरा नाम है शिखर सिंह और इस वीडियो में बोले तो इस वन शॉट में अपन कवर करने वाले हैं पूरा चैप्टर, है ना। ये जो अपना सॉल्यूशंस चैप्टर है, क्लास ट्वेल्थ की मैं बात कर रहा हूं ऑब्वियसली, तो ये जो क्लास ट्वेल्थ का सॉल्यूशंस चैप्टर है ये थोड़ा सा अगर मैं बोलूं तो यहां से न्यूमेरिकल तो पक्का ही आता है, चाहे आप अभी तो फोकस हम Boards पे कर रहे हैं तो बोर्ड में तो पक्का ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। न्यूमेरिकल, मैं न्यूमेरिकल की बात कर रहा हूं, क्वेश्चन तो तुम्हारा ऑब्वियसली ये जो चैप्टर है सात छह सात नंबर का आता है। तो अब इसमें रहेगा क्या कि आपने न्यूमेरिकल पे फोकस करना है और जो मेन टॉपिक्स हैं, जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, है ना, वहां से भी क्वेश्चन पक्का आता है, ठीक है। तो मैं ये वाला चैप्टर बिल्कुल शून्य से स्टार्ट करूंगा, जीरो से स्टार्ट करूंगा और मैं प्रॉपर मतलब Boards वाले लेवल तक लेके जाऊंगा। क्वेश्चन भी मैं पीवाईक्यूज वाले लेके आया हूं, एनसीईआरटी एग्जाम्पल लेके आया हूं। बोले तो अगर आप अभी बिल्कुल शून्य पे सवार है सॉल्यूशंस में, आ जाइए, सिखा दूंगा, पूरा चैप्टर बढ़िया तरीके से कंप्लीट करेंगे अपन, है ना। तो शुरू करते हैं सॉल्यूशंस जो है। तो सबसे पहला ही क्वेश्चन हो गया कि भैया एग्जैक्टली सॉल्यूशंस होता क्या है, ठीक है। तो जो सॉल्यूशंस की बहुत बेसिक डेफिनेशन रहती है वो यहां पे लिखी हुई है कि सॉल्यूशंस जो है वो मेरा मिक्सचर है। किसका मिक्सचर है कि अगर मान लीजिए मेरे पास दो चीजें हैं, अभी मैं कंपोनेंट की बातें करूंगा, ठीक है। एक कंपोनेंट वन है, एक कंपोनेंट टू है, मैंने दोनों को मिलाया। जब मैंने दोनों को मिला दिया तो मेरे पास एक जो मिक्सचर बनेगा वो बनेगा होमोजेनस मिक्सचर। अब होमोजेनस और हेट्रोजेनस वैसे तो आपको पता होना चाहिए, लेकिन मैं आपको बताता हूं कि होमोजेनस, होमोजेनस और हेट्रोजेनस एग्जैक्टली होता क्या है। जैसे एग्जांपल से समझते हैं, जैसे मान लीजिए आपने चाय बनाई, है ना, आपने चाय बनाई, बहुत बढ़िया। शुरू में आपने पानी रखा, फिर आपने उसमें अदरक डाली, फिर आपने उसमें, मैं अपनी बता रहा हूं कैसे मैं चाय बनाता हूं, फिर उसमें मैंने पत्ती डाली, है ना, फिर उसको थोड़ा सा बॉयल होने दिया, फिर दूध डाला, फिर बॉयल होने दिया, फिर मैंने उसमें एंड में बिल्कुल चीनी डाली। बहुत बढ़िया मास्टर, बढ़िया चाय बन गई। अदरक भी डाली है, मैंने बोला ना अदरक डाली है, तो मैंने सबको बढ़िया तरीके से बॉयल होने दिया। फिर मैंने क्या किया कि मैंने अपनी छन्नी ली, है ना, छन्नी ली फनल, और उससे चाय छान ली। मैं चाय पीने बैठा, बहुत बढ़िया तरीके से आराम से चाय पी रहा हूं मैं सुबह सुबह। अब मैंने पहली सिप ली, बहुत बढ़िया, मैं चाय पीता रहा पीता रहा पीता रहा पीता रहा। जब मैंने एंड वाली सिप ली उसका भी टेस्ट सेम। इसका मतलब क्या है कि जो पहली सिप है और जो आखिरी सिप है दोनों का ही टेस्ट सेम है। मतलब जो चाय है उसका जो throughout the, throughout the चाय जो मैं पी रहा हूं उसका जो टेस्ट है वो सेम बना रहा है। इसका मतलब क्या है कि वो एक होमोजेनस मिक्सचर है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए आपने शिकंजी बनाई, आपने आ, नहीं तो नमक है, नमक को पानी में घोला, आप उसको पियोगे तो भाई हो क्या रहा है कि मुझे जो टेस्ट जो फील हो रहा है, जो टेस्ट है वो थ्रू आउट द मिक्सचर, जो मेरा मिक्सचर बना है वो throughout the mixture same है, उसको बोलते हैं होमोजेनस मिक्सचर।
एक और एग्जांपल लेते हैं सर, ये होमोजेनस की बात रही। अगर मैं हेट्रोजेनस की बात करूं, अब हेट्रोजेनस में आप फॉर एग्जांपल आपने क्या किया, आप गए आ, किसी भी बीच पे घूमने गए, है ना, बीच, अरे समंदर, तो आप बीच पे घूमने गए, आपने क्या किया कि पहले एक ग्लास में पानी लिया, उसमें रेत डाली, है ना, जो सैंड होती है बीच में, सैंडी सैंड होती है और क्या होता है, तो सैंड डाली और बहुत बढ़िया तरीके से उसको स्टिर किया, घोला। आपने स्टिर किया, थोड़ी देर बाद देखा कि अरे भैया सैंड तो मेरी सारी नीचे आके बैठ गई, है ना। तो अब मैं अगर वो सॉल्टी वाटर जो बीच का अगर पानी पीऊँगा तो मेरे पास पहले सैंड नहीं आएगी, बिल्कुल एंड में सैंड मिलेगी। तो अगर मैं दो कंपोनेंट को मिक्स कर रहा हूँ, वो मिक्स होने के बाद होमोजेनस मिक्सचर बनाए, एक यूनिफॉर्म मिक्सचर बनाए, तो वो होता है मेरे पास होमोजेनस मिक्सचर। और ये जो सैंड और वाटर वाला एग्जाम्पल है, this is your heterogeneous mixture, जिसमें मेरे पास अनयूनिफॉर्म या फिर बोलो नॉन यूनिफॉर्म मिक्सचर मिलता है। तो डेफिनेशन आपको क्लियर हो गई, क्या लिखा हुआ है फटाफट से इधर क्या लिखा हुआ है, solutions are the homogeneous mixture of two और मोर देन टू कंपोनेंट्स। अपन जो आज मतलब इस वाले सॉल्यूशंस में या फिर क्लास ट्वेल्थ में जो है वो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ बाइनरी सॉल्यूशंस है, तो अपन बाइनरी सॉल्यूशंस पे ही फोकस करते हुए चलेंगे। बाइनरी, अरे मैथ्स वालों, कंप्यूटर वालों, बाइनरी क्या होती है, जीरो और वन, जीरो और वन मतलब दो। तो मेरे पास हम जो पढ़ने वाले हैं जो ऐसा सॉल्यूशन जिसमें मेरे पास दो ही कंपोनेंट होंगे, है ना, जिसके पास दो ही कंपोनेंट होंगे। अब solution having two components is known as binary solution, ठीक है। अब, अब आते हैं सॉल्यूट और सॉल्वेंट पे। सर अभी तक, वैसे तो बचपन में ही पढ़ लिए थे, लेकिन सर अभी तक सॉल्यूट और सॉल्वेंट में दिक्कत होती है। तो सुनो, मैं एक, एक आज आपको बहुत सिली ट्रिक बताऊँगा, बहुत सिली है, बहुत सिली ट्रिक है, लेकिन ध्यान रहेगा आप लोगों को, सुनिएगा वो सिली ट्रिक, ठीक है। क्या ट्रिक है देखो सारे लोग इधर प्लीज, और इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहो, और प्लीज वीडियो वीडियो लाइक करते हुए चलिए, है ना, थोड़ा बहुत अपनी इंटेंसिटी बढ़ाते हुए चलिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और ये जो अपने Boards हैं अराउंड the corner है, Boards बस आ ही गए हैं भैया, सर पे खड़े हुए हैं। तो अब समझ लेते हैं कि सर सॉल्यूट है मेरे पास एक, बहुत बढ़िया, एक है मेरे पास सॉल्यूट। नेक्स्ट, अब मैंने यहां लिखा सॉल्वेंट। देखो आप लोगों को इतना पता होना चाहिए कि एक होता है वो ज्यादा क्वांटिटी में होता है, एक होता है कम क्वांटिटी में। ज्यादा और कम ये जो वर्ड मैं यूज कर रहा हूँ ये रिस्पेक्टिव टर्म्स है। रिस्पेक्टिव टर्म्स है, इसका मतलब क्या है कि जैसे अब मान लीजिए कि मैंने बोला कि यार उसकी हाइट बहुत ज्यादा है, तो मैंने बोला अरे तो क्या हुआ, मेरा तो वेट ज्यादा है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो मेरे पास रेफरेंस पॉइंट है वो अलग-अलग है, यहाँ हाइट और वेट की बात हो रही है, तो ऐसे ही रिस्पेक्टिव टर्म होता है। अगर फॉर एग्जाम्पल मैंने लिया पानी, है ना, मैंने लिया वाटर, अब यहाँ पे लिखूँगा सॉल्ट इन वाटर, कुछ एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ, सॉल्ट इन वाटर, नहीं तो शुगर सॉल्यूशन, शुगर सॉल्यूशन। तो अगर मैं सॉल्ट इन वाटर की बात कर रहा हूं तो यहां पे मैंने पानी, अब तुम लोग ऑटोमेटिकली कॉमन सेंस लगाओ ना, तो पानी ज्यादा क्वांटिटी में होगा, तो जो ज्यादा क्वांटिटी में होगा वो होगा मेरे पास सॉल्वेंट, और जो कम क्वांटिटी में होगा वो होगा मेरे पास सॉल्यूट। तुम लोगों को इतना तो क्लियर है, मुझे पता है तुम लोगों को इतना पता है कि जो कम क्वांटिटी में रहता है वो ज्यादा क्वांटिटी में होता है, लेकिन सर कभी-कभी ना कंफ्यूजन किस चीज में होती है मैं बता रहा हूं ना, क्योंकि हम लोग भी वहीं से गुजरे हैं जहां तभी तुम हो, दस साल पहले हम वहां थे, तो तुम लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है कि सर कम क्वांटिटी में कौन सा रहता है, सॉल्यूट रहता है, सॉल्वेंट होता है, उसमें दिक्कत हो जाती है। तो वो जो एक सिली ट्रिक मैं बताने वाला था वो यहां से समझिएगा। ये कितने लेटर्स हैं, कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार पांच छह, ये है मेरे पास सिक्स लेटर्स हैं। सुनना सुनना इधर आ जाओ। और यहां मेरे पास अगर तुम काउंट करोगे तो एक दो तीन चार पांच छह सात, सात, यहां पे है मेरे पास सेवन लेटर्स। ओ हो हो हो, खत्म हो गया। इससे ज्यादा सिली और इससे ज्यादा गिरी हुई मैं आपको ट्रिक नहीं बता सकता था, पर जिससे जो हमें याद रहे वो सिली ट्रिक नहीं है, वो तो भैया इंपॉर्टेंट ट्रिक है, पेपर में काम आएगी। तो जो कम क्वांटिटी में होता है, जिसपे अगर तुम्हें कहीं कंफ्यूजन हो जाता है, इसमें छह लेटर है सॉल्यूट, इसमें सात लेटर है सॉल्वेंट, अब तुम्हें कहीं दिक्कत नहीं होगी, अब तुम कभी भी नहीं भूलोगे। तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट क्लियर हो गया। अगर मैं शुगर, शुगर सॉल्यूशन की बात करूंगा तो शुगर सॉल्यूशन में क्या रहता है मेरे पास, आ, शुगर है, है ना, शुगर है मेरे पास, तो जो शुगर है वो होगा सॉल्यूट, कम क्वांटिटी में सॉल्यूट, ठीक है, और जो ज्यादा क्वांटिटी में होगा that will be your solvent, और सॉल्वेंट क्या होगा, वाटर। सॉल्वेंट क्या होगा, वाटर। तो I hope कि आपको ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट वाली कहानी क्लियर हो गई होगी। बढ़ते हैं अपन आगे। अब देखना, अब बहुत इजी है, तीन सॉल्यूशन अपन बनाते हैं। तीन सॉल्यूशन क्या है मेरे पास है, सॉलिड सॉल्यूशन, लिक्विड सॉल्यूशन और गैसियस सॉल्यूशन। अब बहुत इजी, अगर कोई बोल रहा है कि मेरे पास एक सॉलिड सॉल्यूशन है, अपने आप, अपने आप इसमें यहां पे, यहां पे मैं अपने आप तुम्हें बताता हूं, कोई तुमसे बोल रहा है, किसी ने, किसी ने तुमसे बोला कि ए मेरे पास सॉलिड सॉल्यूशन है, है ना, सॉलिड सॉल्यूशन। तो अगर मेरे पास सॉलिड सॉल्यूशन, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह है कि मेरे पास जो सॉल्वेंट होगा, मतलब जो मेजर क्वांटिटी में होगा, ज्यादा क्वांटिटी में होगा, वो कौन होगा, वो जो सॉल्यूशन के साथ लगा है, मतलब वो होगा सॉलिड। और सर सॉल्यूट क्या होगा, सॉल्यूट कुछ भी हो सकता है, सॉल्यूट आपका गैस भी हो सकती है और लिक्विड भी हो सकती है, that doesn't matter. जो मैटर करता है वो है कि मेरे पास सॉलिड सॉल्यूशन है, तो आपका जो सॉल्वेंट होगा जो ज्यादा क्वांटिटी में होगा that will be your solid. अब आप खुद ही एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं लिक्विड सॉल्यूशन की बात करूं तो लिक्विड सॉल्यूशन में ज्यादा क्वांटिटी में क्या होगा, लिक्विड। अगर मैं गैसियस सॉल्यूशन की बात करूंगा तो ज्यादा क्वांटिटी में, या फिर बोलिए सॉल्वेंट कौन सा होगा, तो वो होगा मेरे पास गैस। क्लियर? क्लियर है, ठीक है। आ जाइए, वही चीज मैंने आपने यहाँ पे लिखी हुई है। सॉल्वेंट सॉलिड है, सॉलिड सॉल्यूशन। सॉल्वेंट लिक्विड है, लिक्विड सॉल्यूशन। सॉल्वेंट, अ, मेरे पास है तो गैसियस है, तो वो हो गया मेरे पास गैसियस सॉल्यूशन। क्लियर? नोट्स बनाते हुए चलो, बहुत प्यारे बहुत अच्छे नोट्स मैं बनवा दूँगा तुम्हारे इस वन शॉट के साथ साथ। तो अगर आपने नोट्स अभी तक नहीं बनाए हैं, प्रॉपर नोट्स नहीं है, ऐसे रफ शीट्स में, या फिर तुमने अभी भी फोटो स्टेट से काम चला रहे हो, तो भैया फोटो स्टेट वाली कहानी अपन को बंद करनी है। फोटो स्टेट से पढ़ाई नहीं होती है, खुद की हैंड राइटिंग जब तक नहीं होगी, खुद का फील नहीं आएगा पढ़ने में, तो क्या ही फायदा। तो नोट्स बनाते हुए चलो, वीडियो वीडियो रोकते हुए चलो जहाँ पे आपको देख रहा हो। और ये है यहाँ पे एग्जाम्पल, ठीक है, ये है यहाँ पे एग्जाम्पल। सॉल्यूट सॉल्वेंट आप समझ गए हो। अगर मैं गैसियस सॉल्यूशन की बात करूँगा तो मेरे पास जो सॉल्वेंट होगा वो gas, liquid solution solvent will be और लिक्विड। अगर सॉलिड सॉल्यूशन है तो मेरे पास जो सॉल्वेंट होगा दैट विल बी सॉलिड। अब अलग-अलग एग्जाम्पल है, सारे एग्जाम्पल याद रखने की जरूरत नहीं है, बस मैं हल्के हल्के आपको बता देता हूँ। जैसे अगर गैस इन गैस है, गैस इन गैस तो भैया नाइट-, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, तो अपने ये जो एटमॉस्फेयर है इसमें नाइट्रोजन ऑलमोस्ट 71% है, है ना, और उसके बाद फिर ऑक्सीजन है, तो मेजर क्या है, नाइट्रोजन है, तो इसलिए क्लियर। कोई और एग्जांपल ले लो, जैसे लिक्विड इन लिक्विड है तो इथेनॉल इन वाटर, अरे इथेनॉल, अरे दवाई, तो इथेनॉल इन वाटर तो ज्यादा क्वांटिटी में क्या रहता है, पानी रहता है मेरे पास, ठीक है, क्लियर। उसके बाद सॉलिड इन लिक्विड तो ग्लूकोज डिसॉल्व्ड इन वाटर, अरे glucose C six H twelve O six है ना। और, और भी एग्जांपल ले लीजिए, जैसे किसी में तुम्हें कंफ्यूजन होगी कि सर ये वाला गैस और सॉलिड वाला, गैस और सॉलिड वाला आपको समझने के लिए, वैसे तो वाला चैप्टर आपसे डिलीट हो गया है, अ, कोर्स से, जो है मेरे पास सरफेस केमिस्ट्री। तो सरफेस केमिस्ट्री में क्या रहता है कि एडजॉर्प्शन और एडजॉर्बेंट दो टर्म होते हैं, सीख लो, सीख लो, इंपॉर्टेंट है। दो टर्म होते हैं एडजॉर्प्शन और एडजॉर्बेंट, तो मतलब एडजॉर्बेट और एडजॉर्बेंट। तो जिस सरफेस पे एडजॉर्प्शन होता है, जिस पे एडजॉर्प्शन होता है उसको बोलते हैं एडजॉर्बेंट। ध्यान रखना, बेंट वर्ड यूज हो रहा है, बेंट मतलब झुकेगा, कौन झुकेगा, जिसके ऊपर कोई आके बैठेगा। तो एडजॉर्प्शन जिसके ऊपर हो रहा है वो होता है एडजॉर्बेंट, और जो आके एडजॉर्ब हो रहा है वो होता है एडजॉर्बेट। मैं आपको बता दे रहा हूँ, है ना, अगर कहीं कोई तुमसे पूछे, क्योंकि अच्छी ट्रिक है, अ, यहाँ से तुम्हें ध्यान रहेगा। तो क्या है, जैसे ए दो होते हैं, एक होता है मेरे पास एडजॉर्बेट, तो यहाँ जो एडजॉर्बेट है वो है हाइड्रोजन, क्लियर, हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन गैस आके पैलेडियम, ये जो मेरी मेटल है, ये इसके सरफेस पे आके बैठ रही है, और यहाँ पे जो एडजॉर्बेंट होगा, adsorbent that will be your metal which is palladium, which is your palladium, clear. तो I hope कि आपको ये पूरा बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा, है ना। चलिए ठीक है भाई, एक सेकेंड, अरे हो जा। चलिए आप लोगों ने अगर नोट कर लिया है तो मुझे बता दीजिएगा, मैं बढ़ता हूं आगे फटाफट से। एक सेकंड देना यार, ये मेरा स्विच ऑफ हो रखा है, फालतू में ड्रामे हो जाएंगे। चलिए छोड़िए, बढ़ते हैं बढ़ते हैं, इतना क्लियर हो गया। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हुए चलते हैं, अपन आते हैं अब कुछ कुछ टर्म्स है, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स। कुछ कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आपने क्लास मतलब इलेवेंथ में ही पढ़ रखी है, मोल कॉन्सेप्ट में पढ़े थे, जैसे मोलैरिटी हो गई, मोलैलिटी हो गई, ठीक है, और भी पढ़ लेते हैं, जैसे मास परसेंटेज है। अब मास परसेंटेज डायरेक्ट फॉर्मूला है, प्लीज फटाफट से फॉर्मूला लिखते हुए चलिएगा, और ये जो डेफिनेशन बनेगी वो भी फॉर्मूला से ही बनेगी। तो मास परसेंटेज किसी कंपोनेंट का है, अब मुझे मास परसेंटेज निकालना है, जैसे सुनिएगा, मान लीजिए मेरे पास दो कंपोनेंट है, एक है मेरे पास कंपोनेंट ए और एक है मेरे पास कंपोनेंट बी, ठीक है। और अब किसी ने मेरे से पूछा कि आप mass percentage of component A बनाइए, mass percentage of component A बताइए। अब देखो ए और बी को मैंने मिक्स कर दिया है ना, इन दोनों को मैंने मिक्स कर दिया, ये क्या बना है, मिक्सचर बना है, मिक्सचर बना है। ऑब्वियसली होमोजेनस होगा क्योंकि सॉल्यूशन पे अपन होमोजेनस मिक्सचर ही पढ़ते हैं। तो मास परसेंटेज अगर तुमसे कोई कंपोनेंट एक ही पूछ रहा है तो कैसे निकालेंगे मास्टर, वो होगा मेरे पास mass, mass of component A, सुनते हुए चलिएगा, mass of component A divided by, divided by क्या होगा, mass of component A, C A लिख दे रहा हूं, plus mass of component B. यहां से क्लियर हो जाना चाहिए मास परसेंटेज एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है, ठीक है। अब किसी ने तुमसे पूछा कि mass percentage of component B भी बता दे साथ साथ, तो मास परसेंटेज ऑफ बी को आपको ना फिर उसको पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करोगे कि अब मुझे अच्छा mass percentage of component B चाहिए तो मैं क्या करूंगा, 100 minus mass percentage of component A, खत्म हो गई कहानी, मैटर ही खत्म हो गया, मैटर ही खत्म। समझ में आ गया? अरे जैसे मोल फ्रैक्शन, अभी मोल फ्रैक्शन आएगा तो मोल फ्रैक्शन में रहता है 1 से, है ना, रेशियो में जैसे 1, ऐसे ही इधर तो जो परसेंट है, परसेंटेज का क्या मतलब होता है, परसेंट मतलब पर 100 है ना, तो पर 100 में अब टोटल 100 है, एक का अगर मैंने निकाल लिया तो दूसरा 100 माइनस मास परसेंटेज होगा ना, क्लियर है? तो यही है इसका, देख रहे हो, mass of component in the solution divided by total mass of the solution. अब टोटल मास ऑब्वियसली जो टोटल मास रहेगा वो दो ही कंपोनेंट है, तो मास ए और मास बी का रहेगा, क्लियर? ठीक है, आप लिख भी सकते हो, एग्जाम्पल से समझिएगा। If a solution is described by 10% glucose in water, अब ये बोल रहा है कि 10% ग्लूकोज है वो इन वाटर में, इसका मतलब क्या है कि मेरे पास 10 ग्राम ऑफ ग्लूकोज, सुनिएगा, 10 gram of glucose dissolved in 100 gram of water, देख रहे हो यहां पे डिसॉल्व्ड इन 90, सॉरी 10 तो हो गया तो 90 बचेगा, अरे टोटल 100 है अभी तो मैंने लिखा था, अभी मैंने लिखा था कि 100 माइनस करना है, तो क्या रहेगा? 10 gram of glucose dissolved in 90 gram of water to form a solution. Clear? Clear है? टोटल 100 रहना चाहिए, टोटल 100। आ जाइए, मास परसेंटेज वाली बात क्लियर हो गई। अब आते हैं वॉल्यूम परसेंट पे। अब इजी इजी है, वॉल्यूम परसेंटेज, वॉल्यूम परसेंटेज का क्या मतलब है? मेरे पास वी बाई वी दोनों ही वॉल्यूम में होने चाहिए। अभी तक जो बात हो रही थी वो ग्राम में बात हो रही थी, है ना। यहां पे क्या था, मास है, मास ग्राम में होगा। अब अगर वॉल्यूम आ गया तो भैया मैं एमएल में बातें कर लूंगा, ठीक है। तो टोटल वॉल्यूम मतलब volume of the component divided by total volume of the solution into 100 तो करना पड़ेगा, क्योंकि मास, अ, मतलब परसेंटेज की बातें हो रही हैं। क्लियर? तो इसका एग्जांपल ले लेते हैं। 10% इथेनॉल डिसॉल्व्ड इन वाटर, इसका मतलब क्या है कि 10% of ethanol is dissolved in 90 ml of water. इस टर्म को 10 ml of ethanol dissolved in 90 ml of water to form 100 ml of the solution. तो यहां पे जो टोटल वॉल्यूम कितना आएगा, अगर मैं इसकी बात करूं तो 10 divided by 90 plus 10 that will be your 100। Clear? Clear है। अब आते हैं मास बाई वॉल्यूम पे। मास बाई वॉल्यूम का क्या ही मतलब है? मास बाई वॉल्यूम सेम वही। अब मेरे पास ऊपर जो रहना चाहिए वो मास ग्राम में रहना चाहिए, नीचे वाला मेरे पास वॉल्यूम में रहेगा। तो another unit which is commonly used in medicine, है ना, फार्मेसी में वो मेरे पास यूज होता है, तो वो होता है 100 ml of the solution, मतलब कि-, कितना मास है डिवाइडेड बाई सॉल्यूशन। क्लियर है? ये वाली मास बाई वॉल्यूम वाली ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो वॉल्यूम परसेंटेज और मास परसेंटेज काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब आते हैं पीपीएम पे। पीपीएम या फिर पार्ट्स पर मिलियन। आप लोग अभी जैसे अगर आप दिल्ली वैली में देखते होगे तो वो लोग ना एक, एक वो बताते हैं एक्यूआई, एक्यूआई तो ठीक है 480 हो रही है, ये हो रहा है, लेकिन वो पर्टिकुलेट मैटर भी बताते हैं कि ये वाले मैटर कितने, अ, मेरे पास कितना प्रेजेंट है, है ना। मान लीजिए उसने बोला कि ये मेरे पास 3 पार्ट्स पर मिलियन प्रेजेंट है, जैसे सल्फर गैस हो गई, ये वाली गैसेस एटमॉस्फेयर में बिल्कुल भी सेफ नहीं है, है ना। तो ये बताते हैं मुझे कि कितना भाई साहब पॉल्यूशन हो रखा है। तो एटमॉस्फेरिक यूनिट्स होती हैं, एटमॉस्फेयर में जो पॉल्यूटेंट्स मेरे पास प्रेजेंट है वहां टर्म यूज होता है पार्ट्स पर मिलियन। अब ये सर मिलियन जो है, देखो पर मिलियन, पर सेंट, पर सेंट में रहता है मेरे पास पर 100, अगर मिलियन आ जाएगा तो पर मिलियन मतलब पर ten raise to the power six, ten raise to the power six. तो ध्यान रखिएगा अगर मिलियन है तो मिलियन में मेरे पास ten raise to the power six होता है, ठीक है, ten raise to the power six. तो जो मेरे पास नंबर ऑफ पार्ट्स जो दे रखे हैं उसके बाद डिवाइड बाय टोटल मास, और यहां पे ये इंपॉर्टेंट बस, अरे यार बिल्कुल सेम है ना, परसेंटेज की तरह ही तो है, परसेंटेज नहीं निकालना है अपन, अब यहाँ पार्ट्स पर मिलियन निकालना है तो मिलियन में बात होगी तो इंटू टेन टू पावर सिक्स कर दूंगा, बाकी चीजें बिल्कुल सेम रहेंगी। अभी क्वेश्चन कराऊंगा क्लियर हो जाएगा। क्लियर? अब आते हैं मोल फ्रैक्शन पे। मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन को मैं थोड़ा सा अलग से बताता हूं, सुनिएगा। मेरे पास, मैं यहां पे बता रहा हूं मोल फ्रैक्शन, सारी बातें मैंने बहुत अच्छे से इसलिए लिख के लाया हूं यहां पे ताकि आप नोट्स बहुत प्यारे बना सको, है ना। जब भी मैं हट जाया करूं आप स्क्रीनशॉट ले लिया करिए, ठीक है। तो अगर मैं मोल फ्रैक्शन की बात करूंगा तो सुनिएगा, मेरे पास वही दो कंपोनेंट है, एक है मेरे पास ए और एक है मेरे पास बी, ठीक है, क्लियर। अब सुनिएगा, मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स। अगर मैं बोलूं आपसे कि number of moles of A निकालिए, number of moles of A जिसको मैं एन ए बोलता हूं, तो क्या होगा, तो क्या होगा, वो होगा मेरे पास मास ऑफ ए, है ना, गिवन मास, जो भी मेरे पास गिवन मास होगा वो होगा given mass of A divided by, divided by molar mass of A. बढ़िया बात है, divided by molar mass of A, ठीक है, क्लियर। अब मैंने आपसे बोला कि अब सेम चीज, number of moles of B, number of moles of B जिसको मैं एन बी से डिनोट करूंगा, that will be your, uh, given mass of B, है ना, प्लीज अभी समझा दूंगा। Given mass of B divided by molar mass of B, molar mass of B, ठीक है। अब मैंने बोला कि आप मोल फ्रैक्शन ऑफ ए निकालिए, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ ए का जब मैं इसको निकालूंगा तो क्या आता है, ऊपर आते हैं number of moles of A, जिसके मुझे मोल फ्रैक्शन निकालना है उसी को मैं ऊपर रखूंगा। तो number of moles of A divided by, divided by total moles. अब ऑब्वियसली हम लोग इस चैप्टर में पूरे सॉल्यूशन में बाइनरी सॉल्यूशन ही पढ़ रहे हैं, मेरे पास दो ही कंपोनेंट है, तो यहां से आ जाएगा मेरे पास N A plus N B, N A plus N B, ये रहेगा मेरे पास क्या, this is your mole fraction of A. अब तुमसे किसी ने पूछा कि sir mole fraction of B बताइए, तो मैं डायरेक्टली बोल दूंगा हाँ सर ये होगा मेरे पास mole, uh, number of moles of B divided by number of moles of A plus number of moles of B, है ना, ये रहेगा, ठीक। लेकिन, लेकिन अब यहां बात किसकी हो रही है, फ्रैक्शन, और जो जैसे परसेंट है, परसेंट में होता है हंड्रेड से कंपैरिजन, मिलियन में है ten to the power six से, और यही अगर मैं इनकी बात करूंगा, अगर मैं इनकी बात करूंगा तो मेरे पास क्या रहेगा, तो मेरे पास यहां कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, एक सेकंड देना मुझे। अब यही मैं अगर आप लोगों से कहूं कि ठीक है सर मेरे पास मोल फ्रैक्शन ऑफ ए आ गया, यहां मोल फ्रैक्शन ऑफ बी आ गया। जैसे मैं आप लोगों से क्या बात कर रहा था कि मेरे पास परसेंट है, परसेंट में होता है पर हंड्रेड, परसेंट में होता है मेरे पास पर हंड्रेड, अब यही पर मिलियन है तो टेन टू पावर सिक्स, अगर फ्रैक्शन आ जाएगा तो ये होता है वन में। वन में इसका मतलब क्या है कि मेरे पास क्या रहेगा, एक्स ए, है ना, देखना एक सेकंड, मेरे पास क्या रहेगा एक्स ए Plus X A plus X B क्या रहेगा? वन, टोटल वन होगा। तो आपको फिर ये दोनों अलग से काउंट करने की या फिर अलग से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने mole fraction of A calculate कर लिया तो एक्स बी को, एक्स बी को मैं डायरेक्टली वन माइनस एक्स ए की फॉर्म में निकाल सकता हूं। क्लियर है? इसको मैं वन माइनस एक्स ए की फॉर्म में निकाल सकता हूं। अगर क्लियर है तो मुझे बता दीजिएगा सारे लोग, है ना। अपना वीडियो वीडियो लाइक करते हुए चलेगा, है ना, चीजें क्लियर हो रही है, समझ आ रही है तो वीडियो वीडियो लाइक करते हुए चलेगा, बाकी अपने दोस्तों के साथ फटाफट से शेयर करते हुए चलो, है ना। आते हैं इसी से रिलेटेड फिर एक क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्त। क्या बोल रहा है? Calculate the mole fraction of ethylene glycol, है ना। ये इथाइलिन ग्लाइकोल होता है, ऐसा कुछ दिखता है इथाइलिन ग्लाइकोल। इथाइलिन ग्लाइकोल होता है मेरे पास C H two, C H two, यहां ओ एच और यहां आ जाएगा ओ एच, तो C two H six O two, ये है ethylene glycol. In a solution containing 20% of C two H six O two by mass. क्या बोल रहा है कि मेरे पास जो है वो है 20% ऑफ इथाइलिन ग्लाइकोल, मतलब C two H six O two by mass. चलिए करते हैं, चलिए करते हैं, देखिएगा सारे लोग फटाफट से इधर देखते हुए चलो भाई। अब यहां से सबसे पहले अगर मैं क्या निकालूं, मुझे मोल फ्रैक्शन निकालना है, तो सबसे पहले यहां पे क्या होगा, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है 20 ग्राम। अब देखो मास में बात हो रही है तो 20 ग्राम ऑफ C two H six O two, ये लिखना सीख जाओ, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। 20 gram of C two H six O two present in, present in, अब क्या बचेगा, क्या बचेगा मेरे पास, देखो कुछ कोई और मेरे पास कुछ, कुछ प्रेजेंट नहीं है कि सर क्या है भैया, फिर तो वाटर ही होगा ना, ये तो हो गया सॉल्यूट, तो वाटर क्या होगा 20 ग्राम ये है, परसेंट में बात कर रहा है तो बाकी जो पानी बचेगा वो 80 ग्राम होगा। Present in 80 gram of water, water पूरा लिख दूं मैं, forming, forming hundred, hundred gram of solution. कहानी समाप्त हो गई भाई, कहानी समाप्त हो गई। अब आप लोग अपने आप कर लोगे, देखो कैसे करेंगे। अब, अब मुझे मोल फ्रैक्शन निकालना है भाई साहब, ठीक है निकालना है। सबसे पहले आप मोलर मास निकालिए इथाइलिन ग्लाइकोल का, molar mass of ethylene glycol C two H six O two, तो क्या होगा, तो क्या होगा देखना, यहां से आ जाएगा बारह बारह चौबीस प्लस छह और ये हो जाएगा मेरे पास सोलह सोलह बत्तीस, मतलब ये आ गया मेरे पास सॉरी बासठ, अरे तीस प्लस तीस साठ और दो बासठ, तो ये आ गया मेरे पास बा-, बासठ फॉर्मूला यूनिट में जो भी है ग्राम पर मोल मैंने कर लिया। अब फॉर्मूला लगाएंगे दोस्त, क्या होता है मोल फ्रैक्शन ऑफ इथाइलिन, मैंने इथाइलिन ग्लाइकोल को माना ए, है ना, ए माना, तो ये है मेरे पास ए, क्या होगा नंबर ऑफ मोल्स, अरे number of moles of ethylene glycol A divided by number of moles of A plus number of moles of B. B क्या है, बी मैंने बना है पानी, बी है मेरे पास पानी, क्लियर? बी है मेरे पास पानी। तो अब डायरेक्टली कर लेंगे, आ रहा है आंसर, आ रहा है number of moles of A. A moles कैसे निकालते हैं? Given mass divided by molar mass. तो गिवन मास कितना है? 20, 20 है, तो यहां से आ जाएगा 20 डिवाइडेड बाई बासठ divided by number of moles of A, फिर से ये आ जाएगा मेरे पास 20 डिवाइडेड बाई बासठ प्लस, अब निकालने हैं number of moles of water, तो वाटर के मोल्स तो निकाले नहीं, आ जाइए number of moles of water निकाल लेते हैं। तो क्या होगा, गिवन मास कितना है पानी का, पानी 80 ग्राम, 80 डिवाइडेड बाई कितना होता है पानी का, अरे 16 प्लस 2 18, H two O molar mass 18, तो ये आ जाएगा 18। तो यहां से मेरे पास जो निकल के आएगा वो आएगा 80 डिवाइडेड बाई 18। इसको सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व मैं नहीं करूंगा, जो भी आएगा वो यूनिट लेस रहेगा। इसका जो आंसर निकल के आता है वो 0.068 कुछ निकल के आता है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। पर एनीवे आप लोग क्लियर हो गए कि कैसे निकालना है। अब सुनिएगा, ये वैसे तो मेरे से मोल फ्रैक्शन इथाइलिन ग्लाइकोल का ही पूछ रहा है, अगर मेरे से ये मोल फ्रैक्शन पानी का भी पूछ लेता ना, तो मैं डायरेक्टली क्या करता, 1 minus mole fraction of C two H six O two, ये कर देता, खत्म हो जाता, खत्म, क्वेश्चन खत्म पूरा। अगर समझ आ गया तो मुझे बता देना, इसको सॉल्व करके खुद कर लेना यार, मैं तुम्हारा वन शॉट में सॉल्व करने लग जाऊंगा तो बहुत लंबा वन शॉट चला जाएगा। तो I hope कि आपको ये पूरा बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। समझने वाली बात क्या है कि अगर, अगर आप लोग ये वाला स्टेटमेंट बना लेते हैं, है ना, अगर आप लोग ये वाला स्टेटमेंट बना लेते हैं फिर तो कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी इस क्वेश्चन में, क्योंकि इसी में तो हो गया। मेरे पास मोल जो गिवन मास है सॉल्यूट का वो भी आ गया, जो गिवन मास है सॉल्वेंट का वो भी आ गया, अपन को उसी से मतलब होता है। एक बार अगर जो मास है सॉल्यूट और सॉल्वेंट का वो निकल के आ गया, फिर तो भाई साहब कोई भी क्वेश्चन दे दोगे अपन उसको सॉल्व कर लेंगे। क्लियर? तो mole fraction, mass percentage, volume percentage, mass by volume आप लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए। आते हैं आगे और अब आते हैं मोलैरिटी पे। मोलैरिटी बहुत फेमस, मोलैरिटी बहुत फेमस, ये तो तुम्हारे बहुत फेमस वाले, इनको तो मैं आगे बढ़ाता हूं फटाफट से। मोलैरिटी क्या होती है? Number of moles of solute, है ना, divided by volume of solution in litre. इसका भी को <coughs> सॉरी, इसका भी क्वेश्चन कर लेंगे, देखना। Number of moles of solute divided by volume of solution in litre. Molality क्या होती है, इन दोनों में डिफरेंस देखना। मोलालिटी और मोलैरिटी में जो डिफरेंस है वो तो एक डिफरेंस तो है, यहाँ पे एल लगा हुआ है, यहाँ इसके एल लगे हैं, इसका आर लगे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर number of moles of solute, number of moles of solute, दोनों बातें सेम, डिट्टो सेम। डिफरेंस कहां आ जाता है? डिफरेंस आता है डिनोमिनेटर में। यहां होता है मेरे पास volume of solution in litre, volume of solution in litre. देख लो भैया मैंने बहुत बढ़िया तरीके से लिख रहा है। और नीचे जब आओगे तो यहां होता है मास, पहला चेंज ऊपर वॉल्यूम, नीचे आता है मास। यहां जो आएगा वो होगा volume of solution in litre, यहां होगा वो होगा मास ऑफ सॉल्वेंट।
समझो, mass of solvent in KG. Clear है? तो कोई तुमसे मोलैरिटी पूछे तो molarity is defined as the number of moles of solute divided by volume of solution in litre, whereas molality is defined as the number of moles of solute divided by mass of solvent in KG. एक और चीज नोट कर लेना, यहां पे जो इसका जो यूनिट आएगी वो होगी मेरे पास मोल पर लीटर, मोल पर लीटर, और इन भाई साहब की जो यूनिट निकल के आएगी वो होगी मेरे पास मोल, मोल पर केजी, मोल पर केजी। क्लियर? क्लियर है? आ जाइए और क्लियर करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, आ जाइए। चलिए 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 चलिए, सुनिएगा क्या है। Calculate the molarity of the solution containing 5 gram of sodium hydroxide present in 450 ml of solution. मैं फिर से बॉडमास सॉल्व नहीं करूंगा, वन शॉट बहुत लंबा चला जाएगा, मैं आपको कैसे करना है वो बताऊंगा। मोलैरिटी पूछ रहा है, हमेशा जब मोलैरिटी को अपन कैपिटल एम से डिनोट करते हैं ध्यान रखना, molarity capital M, molality small M. चलिए फॉर्मूला क्या होता है? फॉर्मूला होता है मेरे पास number of moles, number of moles of solute है ना, उसके बाद डिवाइडेड बाय यहां आ जाएगा मेरे पास वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किसमें, लीटर, इंपॉर्टेंट है लीटर टर्म। अब अलग से ये तो भाई साहब मैंने फॉर्मूला लिख लिया, फॉर्मूला को सजा लिया मैंने, है ना, फॉर्मूला सजा लिया। अब जो जो टर्म मुझे चाहिए उसको निकालते हैं। कैसे निकालेंगे सुनिएगा, क्या लिखा हुआ है, number of moles of solute, मुझे सॉल्यूट के नंबर ऑफ मोल्स चाहिए। तो अब सॉल्यूट है क्या, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, 5 ग्राम ऑफ, uh, NaOH, तो ये है मेरे पास। तो यहां पे देखना number of moles of NaOH कितने आएंगे, गिवन मास 5, मोलर मास कितना होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का, देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड का मोलर मास निकालेंगे तो 23 प्लस, hydro, hydrogen 1 plus oxygen आ गया मेरे पास, ऑक्सीजन है तो 8 8 हो गया मेरे पास 16, तो कितना हुआ 24 और ये 16 मतलब 40 निकल के आया, सही है, 40 आ गया, क्लियर है। तो यहां से ये आ गए भाई साहब 40। तो ये क्या है, number of moles of solute. अब आ जाइए क्वेश्चन पे वापस, M number of moles of solute 5 divided by 40, यहां divided by volume of solution in litre, volume of solution in litre, volume of solution क्या दे रखा है 450, 450, लेकिन मुझे चाहिए किसमें, अब ये तो एमएल में है ना, लीटर में चाहिए, एक एमएल में कितने लीटर, टेन इस पावर माइनस थ्री, तो यहां आ जाएगा डिवाइडेड बाई थाउजेंड, है, है, तो ये क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास मोल पर लीटर। तो एम जो निकल के आएगा, फर्स्ट का फोर्थ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5000, सेकंड का थर्ड से 40 इंटू साढ़े चार सौ, जीरो से जीरो गया, जीरो से जीरो गया, 5 से 8 गया, तो यहां से 10 डिवाइडेड बाई सॉल्व कर लेना, 10 डिवाइडेड बाई आठ इंटू पैंतालीस, जो भी निकल के आएगा वो होगा मोल पर लीटर।
सॉल्व कर लेना, वीडियो रोक के सॉल्व करके जब नोट्स बना रहे हो तो प्रॉपर आंसर यहाँ पे लिख लेना। क्लियर है? तो फॉर्मूला लगाना सीखना है, बहुत ज्यादा टिपिकल क्वेश्चन यहाँ से नहीं आएगा, इजी ऐसे ही क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। और सुनो, अगर यहाँ पे 450 ml ना देके एक बार को मान लो उसमें 1 लीटर लिखा होता, 1 लीटर, तो आप यहाँ पे डायरेक्टली 1 लगा देते, डायरेक्टली 1। अगर लीटर में दे रखा है तो मैं चेंज नहीं करूँगा, अगर एमएल में है तो लीटर में चेंज करना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। अगर आप चेंज नहीं करोगे, डिवाइड बाई 1000 नहीं करोगे, तो भैया वहाँ से ऊपर से नंबर भी नहीं आएँगे। फिर मत बोलना अरे पेपर तो अच्छा किया था लेकिन नंबर नहीं आए मास्टर, तो वही हो जाता है। क्लियर है? क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं नॉर्मेलिटी पे। ये नॉर्मेलिटी वाला जो टर्म है हल्का सा है, इसको बस सुन लीजिएगा, पेपर में यहाँ से क्वेश्चन रेयरली आएगा, है ना, अगर तुम्हारी किस्मत खराब हुई तब आएगा, पर होता कुछ नहीं है। Number of gram equivalent of solute divided by volume of solution in litre. Volume of solution in litre, जो नॉर्मेलिटी है वो मोलैरिटी के साथ होता है। अब आते हैं ये सर ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालेंगे, तो देखो इसके अलग अलग फॉर्मूले, देखो molarity into N factor, molality ये तो इंपॉर्टेंट है। नॉर्मेलिटी और मोलैरिटी कैसे एक दूसरे से रिलेट करती है वो देखिएगा। Normality is equals to molarity into N factor. For example अब सर एन फैक्टर क्या है, जैसे एन ए सी एल है तो वहाँ पे एन फैक्टर 1 हो जाएगा, ठीक है, कितने इलेक्ट्रॉन का लेन देन हो रहा है वो। बाकी एसिडिटी और बेसिसिटी, जैसे एस, अगर बेसिसिटी के बारे में बारे में बात होगी तो कितने ओ एच नेगेटिव है वो आ जाएगा, और यही अगर एसिडिटी के बारे में बातें होंगी तो वो एच प्लस कितना होगा वो आ जाएगा। आपने बस ये वाला फॉर्मूला ध्यान रखना, यहाँ से कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है बस, ठीक है। आ जाओ फिर क्वेश्चन ही कर लेते हैं, चलिए फिर क्वेश्चन कर लेते हैं फटाफट से। चलिए चलिए चलिए, अभी तक तो सब सबको क्लियर हो रहा होगा, छोटे छोटे टर्म्स है जहाँ से क्वेश्चन अभी तक क्वेश्चन जहाँ से फंस सकता है वो है मोलैरिटी, मोलैलिटी, ठीक है। और कभी-कभी वहाँ से मास परसेंटेज और वॉल्यूम परसेंटेज में से कहीं से भी एक पूछ लेगा, और वो कैसे फंसाएगा, वो फंसाएगा मोल फ्रैक्शन के साथ। ये वाला क्वेश्चन जो मैंने आपको कराया था कहाँ गया, ये वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, मैं बोलूँगा ऐसा आ सकता है। तो मैंने आपको बता दिया कि अभी तक अपन का कौन कौन सा इंपॉर्टेंट रहा। आज ये वाला क्वेश्चन भी कर लेते हैं। क्या बोल रहा है, मेरे को मोलैलिटी निकालनी है, स्मॉल एम निकालना है। अब स्मॉल एम मुझे निकालना है तो वो क्या होगा, small M is equal to number of moles, number of moles of solute, हाँ सर ये तो दोनों में कांस्टेंट रहता है, डिवाइडेड बाय यहां आ जाएगा मेरे पास mass, mass of solvent, mass of solvent, और वो भी किसमें, केजी में, केजी में। तो क्या रहेगा, number of moles of solute, given mass divide by molar mass, given mass क्या है 2.5, मोलर मास, इथेनॉइक एसिड का मोलर मास निकालना जल्दी से, क्या होगा, बारह प्लस तीन प्लस बारह प्लस मतलब ये तो दो है, तो आठ आठ सोलह, बत्तीस प्लस वन, तो बारह बारह चौबीस, चौबीस बत्तीस और ये आ जाएगा चार। कितना हो गया भाई? चार छह जीरो, तीन दो पांच साठ, साठ निकल के आया, साठ ही होगा ना इसका, तुम लोग भी सॉल्व करते हो, चलो साठ आएगा, क्लियर है। चलिए तो number of moles given mass divided by molar mass और divide by number mass of solvent कितना है, पिचहत्तर, पिचहत्तर है। अब ये ग्राम दे रखा है, पिचहत्तर है, ग्राम दे रखा है, मुझे इसको केजी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो यहां पे ये आ जाएगा divided by thousand KG, mole per KG, mole per KG. ठीक है, मैं वो देख रहा था भैया, मैंने गलत तो नहीं किया ना, तुम्हें मालूम पड़े कमेंट कर रहे हो मास्टर कैलकुलेशन ही नहीं आती तुझे, हैं? आ जाइए कमेंट करने में तो तुम वो हो, गलती निकला है बस। डिवाइडेड बाई यहां पे आ जाएगा साठ इंटू पिचहत्तर। सॉल्व कर लेना, जो भी आंसर आएगा मोल पर केजी में आएगा, सॉल्व मैं नहीं करूंगा। तुम लोगों की गणित, तुम लोगों की गणित, तुम लोगों का बॉडमास मेरे से ज्यादा अच्छा है, ऐसा मैं मान के चल रहा हूं, मान के, तब इसको सॉल्व करिएगा। अरे कुछ नहीं है यार, यहां से पॉइंट हटाना, इधर जीरो आ जाएगा, ये कैंसिल, ये कैंसिल, लो ये कैंसिल, ये कैंसिल, इधर पॉइंट हटाओ तो एक जीरो, फिर ये वाले जीरो से ये जीरो कैंसिल। अब देखो और इजी कर दूं, पच्चीस ये कैंसिल, पच्चीस से ये आ जाएगा तीन, तो अब तक जो बचा है वो बचा है मेरे पास ten divided by ten divided by six three eighteen, इतना बचा है। लो अब कर लो, खत्म कर दिया टेन डिवाइडेड बाय। पेपर में अगर तुम चाहो तो ऐसे भी छोड़ सकते हो, नहीं मन कर रहा है सॉल्व करने का तो। चलिए, तो अपने जो टर्म्स थे ये वाले टर्म्स अपने क्लियर हो गए हैं, टर्म्स वाली कहानी खत्म हो गई है। अब आते हैं सॉल्युबिलिटी पे। सॉल्युबिलिटी सुनिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहां से क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा। सॉल्युबिलिटी का क्या मतलब होता है? सॉल्युबिलिटी का मतलब होता है घुलना, खत्म। कौन किसमें कितना घुल सकता है उसको सॉल्युबिलिटी बोलते हैं। तो solubility of a substance is maximum amount that can be dissolved in a specified amount of a solvent at specified temperature. For example, मान लीजिए ये है मेरी बाटली, मेरी फेमस बाटली, यही मेरे साथ रहती है, इसी के साथ मैं सारे एग्जाम्पल देता हूं। इसमें मैंने चीनी डाली। अभी मान लीजिए ये जो बॉटल है वो एक लीटर की है ना, हाँ एक लीटर की बॉटल है। अभी इसमें प्रॉपर पूरा पानी भारी, आ, पानी भरा हुआ है, मेरे पास थोड़ा सा पिया है, इत्तू सा। तो मैंने मान लिया कि इसमें एक लीटर पानी है। अब मैं इसमें चीनी मिलाना शुरू किया, चीनी मिलाया घोला, चीनी मिलाया घोला, चीनी मिलाया घोला। तो जब तक यहां पे मैंने उतनी चीनी डाली जब तक वो उसमें सॉल्युबल हो रही है, जब तक चीनी मेरे पास सॉल्युबल हो रही है, अब मैंने और चीनी डाली, जब और चीनी डाली डाली तो वो सॉल्युबल नहीं हुई, आके मेरी सतह पे आ, मतलब बॉटम ऑफ द सरफेस आके बैठ गई। तो उसका वो जो पॉइंट निकल के आया है, जो पॉइंट मैक्सिमम पॉइंट जो रहता है जहां पे वो मेरी डिसॉल्व हो सकती है, उसको अपन बोलते हैं क्या, सॉल्युबिलिटी।
समझ में आ गया? ऐसा नहीं है कि मैंने इसमें थोड़ी सी चीनी डाली, सॉल्व, अ, डिसॉल्व कर दिया तो इसको सॉल्युबिलिटी बोल देंगे ना। मैक्सिमम, ठीक है, लिखा हुआ है मैक्सिमम ही अमाउंट, ये इंपॉर्टेंट है, maximum amount that can be dissolved in a specified amount of solvent, देख रहे हो, एट स्पेसिफिक टेम्परेचर। आपने इसका टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज नहीं करना है। फॉर एग्जांपल जैसे चाशनी बनती है तो चाशनी में टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, भाई साहब यहाँ टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करना है, जो है अभी, अभी मान लीजिए इस रूम में जो टेम्परेचर है वो मान लीजिए 20 डिग्री हो रहा है, है ना, ठंड है 20 डिग्री, तो 20 डिग्री हो रहा है, तो 20 डिग्री पे कितना डिसॉल्व हो सकता है वो है सॉल्युबिलिटी। अब सॉल्युबिलिटी किस किस पे डिपेंड करती है? प्रेशर पे। क्या प्रेशर पे डिपेंड करती है क्या सॉल्युबिलिटी? मैं बिल्कुल नीचे से स्टार्ट करूँगा, तुम लोग बताइए क्या प्रेशर पे सॉल्युबिलिटी डिपेंड करेगी? जो मेरे पास लिक्विड और सॉलिड होते हैं वो प्रेशर, अब उनका इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस जो होता है वो मिनिमम होता है, तो प्रेशर पे बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करती। आप प्रेशर इंक्रीज करिए, कुछ करिए, अरे यार पानी है, पानी का तुम प्रेशर इंक्रीज करोगे तो पानी कहाँ ही कंप्रेस होगा, उसमें इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस वैसे ही मिनिमम रहता है, ठीक है, तो pressure will have no effect, है ना, नो इफेक्ट, प्रेशर पे तो नो इफेक्ट आ जाएगा। अब आते हैं टेम्परेचर पे, क्या टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा? हाँ सर, टेम्परेचर पे तो डिपेंड करेगा। अभी मैंने जो प्रेशर में जो बात करी है वो no effect in solid and liquid है, सॉलिड एंड लिक्विड है ना। गैस में मत चले जाना, गैस में तो बहुत डिपेंड करता है क्योंकि गैस की बातें आगे आएँगी। अभी हम लोग सॉलिड और सॉल, अ, उसकी बात कर रहे हैं, लिक्विड की। अगर मैं टेम्परेचर की बात करूँगा तो हाँ, अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगा तो वो मेरा बढ़ेगा एंडोथर्मिक रिएक्शन में। सुनिएगा, अ, solubility increases, solubility increases as we increase the temperature, as we increase the temperature in endothermic reaction, ये इंपॉर्टेंट है, इन एंडोथर्मिक रिएक्शन। अरे Le Chatelier principle, in endothermic reaction. और अगर एक्सोथर्मिक होगी तो मैं टेम्परेचर नहीं बढ़ा सकता, अगर टेम्परेचर बढ़ाऊँगा तो रिवर्स चली जाएगी। अभी बताता हूँ ली चैटलियर नेक्स्ट उसमें है। नेचर ऑफ सॉल्वेंट और नेचर ऑफ सॉल्यूट, इस पर तो बहुत ज्यादा डिपेंड करती है। अब सुनिए कैसे डिपेंड करती है सर, कि अपन एक टर्म बहुत अच्छे से पढ़े हैं, ये दोनों एक ही उसमें टर्म मैं बताऊँगा, जिसको अपन बोलते हैं like dissolves like, like dissolves like. इन दोनों का ना एग्जाम्पल एक मैं लेता हूँ, एक ही एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे। मैंने लिया, मैंने लिया फॉर एग्जाम्पल, यहाँ मैंने लिया बेंजीन, बेंजीन प्लस वाटर का, बेंजीन प्लस वाटर का, ठीक है। और यहाँ पे अभी मैंने बेंजीन मानी वो सॉल्यूट है। अगर आप बेंजीन के पास जाओगे तो बेंजीन क्या होती है, बेंजीन होती है सी सिक्स एच सिक्स, और सी सिक्स एच सिक्स है तो ये है मेरे पास नॉन पोलर, ये क्या है? नॉन पोलर। हाँ सर नॉन पोलर है। अगर मैं वाटर की बात करूँगा तो वाटर पानी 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 तो भाई साहब पोलर है, partial positive partial negative, sir poles create हो रहे हैं, डायपोल मोमेंट क्रिएट हो रहा है, तो हाँ सर ये तो मेरे पास पोलर है, तो पानी तो हो गया पोलर। बस यही कहानी अपन को पकड़ के रखनी थी कि जो नॉन पोलर है वो पोलर में डिसॉल्व नहीं होता। Like dissolves like, like dissolves like का मतलब कि जो पोलर है, polar dissolves in polar, polar लिख लो, लिख लो, पोलर डिसॉल्व्स इन पोलर, और यहां आ जाएगा non polar, non polar dissolves in non polar. तो भाई साहब नेचर पे तो पूरा पूरा डिपेंड करता है, दोनों का नेचर सेम होना चाहिए, अगर दोनों पोलर है डिसॉल्व हो जाएँगे। पानी और इथेनॉल, पोलर पोलर का एग्जाम्पल लेना है, पोलर पोलर का इसका एग्जाम्पल है पानी, आ, C two H five O H plus ethanol, मतलब इथेनॉल प्लस वाटर। क्लियर हुआ? क्लियर है। अब सर इसका भी एग्जाम्पल बता दीजिए, non polar dissolves non polar, तो non polar dissolves non polar का ले सकते हो आप बेंजीन, बेंजीन प्लस नेप्थलीन, ये वाला एग्जाम्पल ले सकते हो, दोनों ही मेरे पास नॉन पोलर होती हैं। क्लियर? पूरा बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाना चाहिए। तो कौन कौन से फैक्टर्स हैं? ये है मेरे पास फैक्टर्स, वही चीज मैंने यहाँ पे भी लिखी हुई है। Polar solute dissolves in polar, non polar वाला नॉन पोलर में जाएगा। इसका एग्जाम्पल भी देख सकते हैं, sodium chloride and sugar solution readily dissolves in water. Readily का मतलब क्या है? रैपिडली, है ना, रैपिडली, बहुत जल्दी से। अरे अरे सोडियम क्लोराइड क्या है? NaCl sir, Na positive, Cl negative. Sugar, sugar क्या होती है? C twelve H twenty two O eleven, oxygen present है, पानी के साथ डिसॉल्व हो जाता है। वही जब मैं नेप्थलीन की बात करूँगा, एंथ्रासीन की बात करूँगा, दोनों मेरे नॉन पोलर है, पानी में डिसॉल्व नहीं होंगे। यही अगर मैं नेप्थलीन और एंथ्रासीन को बेंजीन में डाल दूँगा, मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया नेप्थलीन और बेंजीन वाला, अगर मैं नेप्थलीन और एंथ्रासीन को बेंजीन में डाल दूँगा तो non polar plus non polar dissolve हो जाएगा, घुल जाएगा, आराम से बॉन्डिंग करेगा। यही अगर मैंने पानी में बेंजीन डाल दी, नहीं होगा। क्लियर है? क्लियर है? या फिर मैंने बेंजीन के अंदर शुगर या फिर सोडियम क्लोराइड, घर का नमक, अरे टाटा नमक, तो अगर मैंने टाटा क्लोराइड डाल दिया तो वो भी काम नहीं करेगा। क्लियर है? तो ये वाला आपने ध्यान रखना है, लाइक डिसॉल्व्स लाइक। अभी तक किसी को कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है तो फटाफट से मुझे पूछ, पूछ लीजिएगा। अच्छा टर्म मैंने आपको बता दिया।
चलिए, ये बॉटल में क्या हुआ भैया, ये पानी वानी निकालने लगी। तुम लोगों ने मेरी बॉटल के ऊपर नजर लगा दी है, तुम लोग मेरी बॉटल के पीछे पड़े हो, कुछ नहीं होने दूँगा मैं तुम्हें, टेंशन मत लेना। आ जाइए, बढ़ते हैं आगे। अब दो टर्म आते हैं, डिसोल्यूशन और क्रिस्टलाइजेशन। इंपॉर्टेंट टर्म है, सुनिएगा, मतलब थोड़ी सी हल्की सी थ्योरी में आप थ्योरी में लेने लेके चलूँगा ये वाला टर्म और नेक्स्ट इधर सुनिएगा। डिसोल्यूशन वर्सेस क्रिस्टलाइजेशन। डिसोल्यूशन का मतलब होता है घुलना, डिसॉल्व हो जाना। डिसॉल्व हो जाना क्या मतलब, अगर मैं तुम्हें एग्जांपल लूँ, जैसे मेरे पास है glucose, glucose C six H twelve O six, glucose अगर मैं उसमें पानी में डालूँगा तो ग्लूकोज अच्छे से डिसॉल्व हो जाता है। अरे यार ग्लूकॉन डी पीते हैं अपन, ग्लूकॉन डी में क्या करते हैं, चम्मच एक चम्मच ली, पानी में डाली, मिक्स किया और पी गए, तो वो है डिसोल्यूशन। ठीक है, अब बात करेंगे, देखना डिसोल्यूशन की डेफिनेशन एक बार ही देख लो। When a solid solute is added to solvent, some solute so, some solute dissolves and its concentration increases in solution. This is known as dissolution. बिल्कुल बेहतरीन एग्जाम्पल जो अभी मैंने आपको दिया वही आपने रखना है, जो है मेरे पास glucose, glucose in water, glucose in water. आप चाहो तो शुगर इन वाटर भी ले सकते हो, शुगर इन वाटर। कहने का क्या मतलब है कि अगर मैंने सॉल्वेंट में कोई ऐसा सॉल्यूट डाला जिससे कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज हो रही है, वो है मेरे पास डिसोल्यूशन। अब आते हैं क्रिस्टलाइजेशन पे, सुनिएगा क्रिस्टलाइजेशन का क्या मतलब है। Some solute particles in solution collide with the solid solute particles and get separated out of solution. This process is known as crystallization. अब सुनिए होता क्या है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे पास है पानी, अभी मैं ये बोतल बंद कर देता हूं, तुम लोगों ने नजर डाल दी है इस बोतल पे, देख रहे हो पानी थोड़ा सा, देख रहे हो, देखो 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 देख रहे हो पानी गिर रहा है इसमें से, चलो वो तो नीचे कारपेट है उससे कोई दिक्कत नहीं है। क्या बात हो रही है कि यहाँ पे ये मेरे पास बॉटल है, इसमें पानी प्रेजेंट है, मैंने ऊपर से इसके ऊपर मान लीजिए शुगर सॉल्यूशन वो डाली, शुगर की छोटी छोटी क्रिस्टल्स डाली है ना, चीनी डाली मैंने इसमें। जब मैंने इसमें चीनी डाली, अगर वो डिसॉल्व हो रही है, कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज कर रही है, उसमें शुगर सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज हो रहा है, तो डिसोल्यूशन हो रहा है बढ़िया तरीके से। यही, यही अगर मैं बात करूँ कि अब मैंने क्या किया कि इसमें ना शुगर, शुगर मैंने डाली, जब मैंने इसमें चीनी डाली तो वो चीनी ना सॉल्यूट और सॉल्वेंट का जो पार्टिकल है, जैसे पानी के पार्टिकल है या फिर सॉलिड सॉलिड वाले पार्टिकल है, वो आपस में कोलाइड करके आपस में इनका कोलिजन हुआ और वो डिसॉल्व नहीं हुई और जाके नीचे सतह पे बैठ गई, बॉटम ऑफ द सरफेस बैठ गई। समझे समझे? यहाँ पे मैंने शुगर डाली, चीनी डाली, चीनी डिसॉल्व ना होके, डिसॉल्व नहीं हुई और जाके नीचे बैठ गई। कैसे बैठ गई? उसने क्या किया, और मेरे पास जो सॉलिड सॉल्यूट सॉल्यूट पार्टिकल्स थे वो जाके कोलाइड किए एक दूसरे से और जाके भट से नीचे जाके बैठ गए, उसको बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन।
मतलब जो मैं सॉल्यूट डालूं, अगर मैंने चीनी डाली और वो डिसॉल्व नहीं हुई, जाके पूरी सेपरेट आउट हो गई, जाके मेरे पास नीचे बैठ गई, उसको अपन बोलते हैं क्या? This is known as crystallization. Solute अगर मैंने डाला डिसॉल्व हो गया, डिसोल्यूशन। सॉल्यूट अगर मैंने डाला डिसॉल्व नहीं हुआ, जाके मेरे पास नीचे बैठ गया, क्रिस्टलाइजेशन। बात चमक गई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दो हाँ सर चमक गया। क्या लिखोगे? हाँ मास्टर चमक गया। Clear? Next, next, a state, a stage is reached, number of solute particles going in the solution will be equal to the solute particle separating out and a state of dynamic equilibrium is reached. आ जाइए, ये तो और इजी बात है। मैंने इसमें चीनी डाली, चीज करके चीनी डाली, चीनी मैंने डाली, अब वो डिसॉल्व ही नहीं हो रही है, जाके सेपरेट आउट हो जा रही है। जैसे चाशनी, मम्मी घर पे चाशनी बनाती है, है ना, जैसे घर पे कभी गुलाब जामुन बनते हो, है ना, हमारे घर पे पहले श-, बचपन में क्या होता था कि मम्मी घेवर बनाती थी घर पे ही, बहुत बढ़िया घेवर लगता है, तो उसमें चाशनी बनाती थी। तो एक टाइम बाद क्या होता था कि जब आप उसमें गैस जिस पे टेम्परेचर पे है, जब आप चीनी डालते हो तो वो फिर चीनी उसमें डिसॉल्व नहीं होती है। जब डिसॉल्व नहीं होती है तो मम्मी को और गैस बढ़ानी पड़ती है। तो जब गैस डिम पे थी, मैंने उसमें चीनी डाली, वो चीनी डिसॉल्व ही नहीं हुई और जाके उस कढ़ाई के नीचे जाके बैठ गई। तो वो स्टेट को बोलते हैं स्टेट ऑफ इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम का मतलब ये है कि मैंने चीनी डाली और वो जाके सरफेस के नीचे जाके बैठ गई, चीनी डाली सरफेस पे नीचे जाके बैठ गई, वो होता है, उसको बोलते हैं अपन डायनामिक। डायनामिक जो टर्म है इसका मतलब क्या है? डायनामिक का मतलब है कि वो जो इक्विलिब्रियम बना है वो उस मोमेंट के लिए है, वो मोमेंटरीली, अ, मोमेंटरीली, अ, इक्विलिब्रियम मेरे पास बना है, उस क्षण के लिए है। अगर मैंने टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया, मेरे पास जो चीनी है वो फिर से डिसॉल्व होना स्टार्ट हो जाएगी। तो क्लियर हुआ इक्विलिब्रियम क्या है, डिसोल्यूशन क्या है, क्रिस्टलाइजेशन क्या है। अगर मैंने चीनी डाली डिसॉल्व हो गई, डिसोल्यूशन, घुल गई, डिसोल्यूशन। मैंने चीनी डाली, वो कोलाइड करके, आपस में कोलाइड करके, सॉलिड सॉलिड पार्टिकल्स कोलाइड करके वो डिसॉल्व नहीं हुआ और जाके सेपरेट आउट हो गई, अ, जो मेरे पास बॉटल है उसमें नीचे जाके बैठ गई, तो उसको क्या बोलेंगे? वो है मेरे पास, अरे बोलो, वो है मेरे पास क्रिस्टलाइजेशन। यही अब मैंने कुछ भी डाला, मैंने कुछ भी डाला, वो डिसॉल्व नहीं हो रहा है, जाके मेरे पास नीचे ही बैठ जा रहा है, उसको बोलते हैं अपन डायनामिक इक्विलिब्रियम। और सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट मेरे पास सॉल्यूशन में कन्वर्ट होता रहता है। देख रहे हो यहाँ पे जो एरो बना है वो डबल हेडेड एरो है, दिख रहा होगा, ये सॉल्यूट लिखा है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, थोड़ा सा ज्यादा डार्क हो गया, पर solute plus solvent gives out. और ये जो सा-, साइन है ये है डायनामिक इक्विलिब्रियम का। किसका साइन है? ये है मेरे पास डायनामिक इक्विलिब्रियम का। क्लियर?
क्लियर है? ये टर्म इंपॉर्टेंट थे और I hope कि आपको ये वाले टर्म सारे बढ़िया तरीके से क्लियर हो गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब अपन आते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन पे। फिर वही saturated solution, it is a solution, it is a solution in which no more solute, अब वो सॉल्यूट डिसॉल्व नहीं हो सकता, no more solute can be dissolved at the same temperature and pressure, है ना, टेम्परेचर प्रेशर चेंज नहीं करना है, ठीक है। दो टाइप के सॉल्यूशन आपको पता है, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड, ये तो पढ़ेंगे यार, इनमें मैं क्या ही बताऊंगा। सैचुरेटेड सॉल्यूशन कौन से है कि मैंने कोई भी इसमें मान लीजिए वही एग्जांपल लेते हैं, मैंने इसमें चीनी डाली, अब वो डिसॉल्व भी नहीं हो रहा, डिसॉल्व चीनी नहीं हो रही, तो वो है सैचुरेटेड। अब सैचुरेशन पॉइंट पर रीच कर गया है, अब चीनी और डिसॉल्व नहीं होगी। यही अगर अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन है तो अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में मेरे पास जितनी मैं चीनी डाली वो डिसॉल्व होती जाए, मैंने चीनी डाली डिसॉल्व हो रही है, चीनी डाली डिसॉल्व हो रही है, वो अनसैचुरेटेड है। फिर मैंने चीनी डाली, डिसॉल्व किया, डिसॉल्व नहीं हुई, सैचुरेटेड सॉल्यूशन, कहानी खत्म। क्लियर। अब, अब यहां पे कैसे मैं उसका चेंज कर सकता हूं? ये वाला जो मैंने यहां पे एक लाइन लिखी गई थी, solubility increases as we increase the temperature in endothermic reaction, ये बहुत भयंकर मैंने लाइन लिखी थी। आ जाओ इस लाइन को यहां से समझते हैं। देखो अगर मेरे पास यहां पे देखना, if in a nearly saturated solution, अगर वो डिसोल्यूशन प्रोसेस एंडोथर्मिक है, जैसे ये वाले पास जो रहता है मेरे पास NaCl plus H2O, ये एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है। एंडोथर्मिक के क्या का मतलब क्या होता है कि इसमें मुझे खुद से हीट देनी पड़ती है, तो एंडोथर्मिक प्रोसेस में सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करती है इंक्रीजिंग टेम्परेचर से। आ, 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 आ जाइए, ये है मेरे पास एंडोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। अभी मैंने लिख दिया कि ये मेरे पास एक एंडोथर्मिक रिएक्शन है। एंडोथर्मिक रिएक्शन है, इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इसका टेम्परेचर इंक्रीज करूंगा, एंडोथर्मिक है, मैं यहां पे हीट प्रोवाइड कर रहा हूं। अब मैं जब इसका टेम्परेचर इंक्रीज करूंगा, मैं भी यहां पे हीट भी दे रहा हूं, अ, रिएक्टेंट में, और मैं टेम्परेचर भी रिएक्टेंट का इंक्रीज कर रहा हूं, तो according to equilibrium, sorry according to Le Chatelier, equilibrium उस साइड शिफ्ट होता है जहां पे इसका इफेक्ट मिनिमम होगा। तो इक्विलिब्रियम कहां पे शिफ्ट होगा? इक्विलिब्रियम मेरे पास फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा एंडोथर्मिक रिएक्शन में, लिख लो लिख लो लिख लो लिख लो, हिंदी में लिख लो, अंग्रेजी में लिखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, समझ नहीं आएगा, मैं बैठ के लिखूंगा क्योंकि नीचे लिखूंगा, पर तुम लोग तो खड़े होकर ही लिखना, मतलब जहां पर ही बैठे हो वो देखो। अगर सुनो, इन इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम आगे लिखेंगे, in endothermic reaction, in endothermic reaction अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूंगा तो सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी हमेशा, सॉल्युबिलिटी इंक्रीजेस, क्लियर। और next in exothermic reaction, in exothermic reaction एक्सोथर्मिक रिएक्शन में अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगा तो मेरी सॉल्युबिलिटी डिक्रीज करेगी। कैसे सर, मास्टर समझ नहीं आया। सुनना, अगर मेरे पास एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो रही है, एक्सोथर्मिक मतलब मुझे हीट मिल रही है यार, मुझे प्रोडक्ट में हीट मिल रही है, डेल एच मेरे पास नेगेटिव आ रहा है ना, जब हीट मुझे मिल रही है और मैं वही हीट दे रहा हूँ, जिस रिएक्शन से मुझे हीट मिल रही है मैं उसी रिएक्शन में हीट प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, तो होगा क्या, तो वहाँ से मेरे पास रिएक्शन फिर किस डायरेक्शन में इक्विलिब्रियम जाएगा, ली चैटलियर के अकॉर्डिंग, जहाँ से उसका जो इफेक्ट है वो मिनिमम रहे। तो प्रोडक्ट में हीट मुझे मिल रही है, मैं वही और टेम्परेचर इंक्रीज कर दे रहा हूँ, तो रिएक्शन मेरी बैकवर्ड आएगी, बैकवर्ड आएगी, इसका मतलब मेरे पास डिसोल्यूशन या फिर जो मेरे पास सॉल्यूशन जो डिसॉल्व हो रहा था सॉलिड और सॉल्वेंट, वो डिसॉल्व नहीं होंगे। क्लियर? ये वाली लाइन लिख लीजिए, ये वाली लाइन लिख लो। In endothermic reaction T increases, solubility increases. In endothermic, exothermic में टी इंक्रीजेस तो सॉल्युबिलिटी डिक्रीजेस। I hope कि आपको ये वाली चीज बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी, है ना? बढ़िया है, मजेदार है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं इफेक्ट ऑफ प्रेशर पे। प्रेशर का इफेक्ट जो है मैंने अभी आपको बताया था, प्रेशर का जो इफेक्ट है वो सॉल्यूट, जो मेरे पास सॉलिड रहेगा या लिक्विड रहेगा, इस पे कोई भी प्रेशर नहीं होगा, कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यार ये कंप्रेसिबल ही नहीं है, इनका जो इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस है वो बहुत कम होता है, ठीक है। तो pressure does not have any significant effect on solubility of solid and liquid, ठीक है, क्योंकि ये हाईली इंप्रेसिबल है और यहाँ से इफेक्ट नहीं पड़ता। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया भी था, ये वाला जो टर्म निकला था प्रेशर पे इफेक्ट नहीं पड़ता। कहाँ पड़ता है वो अभी अपन पढ़ेंगे, अभी आएगा, अभी आएगा, आ गया है, ये लीजिए आ गया है, तुम पीछे हो जाओ चेयर। चलिए ये पढ़ते हैं, अभी तक किसी को कोई डाउट कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए आ जाइए इधर। Solubility of a gas in liquid, मतलब, मतलब मेरे पास अभी, अभी के लिए जो बातें चलेंगी वो चलेंगी कि मेरे पास अब जो सॉल्यूट है वो है मेरे पास गैस और जो सॉल्वेंट है वो है लिक्विड। बहुत बढ़िया बढ़िया टर्म्स अभी आने वाले हैं, सीखते हुए चलिएगा। क्या किया, एक हल्का सा इन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया। सबसे पहले नीचे है मेरे पास लिक्विड, हम्म, इधर यहाँ है मेरे पास लिक्विड, ऊपर है मेरे पास गैस। इन लोगों ने ऊपर, ये है पिस्टन। पिस्टन क्या होता है कि ये ऊपर नीचे होता रहता है ऐसे ऐसे ऐसे। अरे यार कभी साइकिल में हवा भरी है तो वो जो होता है वो पिस्टन बोलते हैं उसको, ठीक है। अब मैंने इसमें वेट डाला W1, जब मैंने इसमें W1 wait डाला तो ये यहाँ से इसमें क्या करेगा, अरे ये भाई साहब नीचे जाएगा। मैंने और वेट डाला तो ये और नीचे गया, जब और नीचे गया तो इनके बीच में ना डिसोल्यूशन होने लगा, मतलब जो मेरी गैस है वो लिक्विड में घुलना स्टार्ट हो गई, उसी को अपन बोलते हैं सॉल्युबिलिटी। तो जब मेरे पास जो गैस है वो लिक्विड में घुलना स्टार्ट हो जाए वो होती है मेरे पास सॉल्युबिलिटी।
वो क्या है मेरे पास? सॉल्युबिलिटी। तो क्या लिखा हुआ है? Solubility of a gas in liquid is greatly affected by pressure and temperature. पूरा टेम्परेचर एंड प्रेशर दोनों पे डिपेंड करती है। अगर यही मैं solubility of gas in liquid की जगह अगर मैं यहाँ पे लिक्विड इन लिक्विड या सॉलिड इन लिक्विड लिख देता तो वो फिर बिल्कुल इफेक्ट नहीं करता, ठीक है। उसका रीजन मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ जब गैस की बात हो रही है तो गैस और लिक्विड में जब, अ, डिसोल्यूशन होगा, इनको जब मैं मिलाऊँगा, है ना, मैं गैस को लिक्विड में डिसॉल्व कर सकता हूँ। अरे यार इतने सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे मान लीजिए वो जो अपनी, अ, पानी है, एक्वाटिक स्पीशीज है, है ना, मछली है, मछली कैसे पानी में जिंदा रहती है? क्योंकि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है उसमें, तो वही एग्जाम्पल रहता है यहाँ पे। क्लियर? तो सॉल्युबिलिटी देखना क्या लिखा हुआ है, the solubility of gas increases with increase of pressure. ये वाले एग्जाम्पल से आप पूरा क्लियर कर गए होंगे कि क्यों इंक्रीज करती है। जब मैं यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज करूँगा, अरे यार देखो मेरे पास किसी जैसे जो ऑक्सीजन सिलेंडर है, ऑक्सीजन जो सिलेंडर रहता है उसमें क्या है, वो लिक्विड फॉर्म में रहता है, गैस जो है वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। क्रायोजेनिक सिलेंडर जो रहते हैं, अरे कोविड में इतना नाम सुना होगा क्रायोजेनिक सिलेंडर, क्रायोजेनिक सिलेंडर, तो उसमें मेरे पास जो, अ, गैस है गैसियस फॉर्म में मैं उसको इतनी प्रेशर कर देता हूँ, इतना प्रेशर इंक्रीज कर देता हूँ कि वो मेरे पास लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। तो हमेशा ध्यान रखना सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस इंक्रीज करेगी प्रेशर से, ठीक है। Pressure is directly proportional to solubility of gas, हमेशा हमेशा, ठीक है। Next, the solubility of gas will increase until a new equilibrium is reached, है ना। अब जैसे यहाँ पे जैसे W1 है, W1 मैंने वेट लगाया तो यहाँ पे जितनी डिसॉल्व होनी थी हो गई, मैंने फिर W2 wait लगाया, फिर मेरे पास नया इक्विलिब्रियम आ जाएगा, एक और इक्विलिब्रियम मतलब जितना डिसॉल्व होगा, फिर मैंने और वेट लगाया तो और डिसॉल्व हो जाएगी, फिर मैं और वेट लगाऊँगा तो और डिसॉल्व हो जाएगी, मतलब यहाँ पे भी मेरे पास डायनेमिक इक्विलिब्रियम रहता है। W1 wait डाला थोड़ी डिसॉल्व हुई, W2 डाला और डिसॉल्व हो गई, W3 wait डाला और ज्यादा डिसॉल्व हो गई। क्लियर? तो the solubility of gas will increase until a new equilibrium is reached, resulting in an increase in the pres-, pressure of gas above the solution and thus its solubility increases. जितना ज्यादा मैं गैस पे प्रेशर लगाऊँगा उतनी ज्यादा मेरी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी। क्लियर? क्लियर है? सही है। चलिए इधर, the concentration of dissolved gas is proportional to the pressure of gas above the solution. जितनी ज्यादा ऊपर कॉन्सेंट्रेशन होगी उतना ज्यादा वो डिसॉल्व करता हुआ चलेगा। ये वाली, इस वाले पूरे यहाँ पे जो भी स्लाइड में लिखा हुआ है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्म यही है, यही अपन को सीखना था कि जो प्रेशर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस के। क्लियर? क्लियर है? अब आते हैं अपन इसी चीज को एक्सप्लेन करने के लिए, एक बाबा आते हैं हेनरी बाबा।
हेनरी बाबा आते हैं, आ जाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है हेनरी, क्योंकि यहाँ से पेपर में पक्का क्वेश्चन आएगा और मैं बता दूँगा, अभी बता दूँगा क्वेश्चन कहाँ से आएगा, बहुत इजी क्वेश्चन आता है। पर यह है क्या हेनरी बाबा? कुछ नहीं है, वही ये बताते हैं कि जो मेरी गैस है, जो गैस है, solubility of gas in liquid, लो अभी बता दे रहा हूँ, solubility of gas in liquid is directly proportional, है ना, directly proportional to the mole fraction of gas. क्या बोले? ये बोला कि जितने ज्यादा यहाँ पे मोल्स होंगे गैस के, जितने ज्यादा मोल्स होंगे गैस के, उतनी ही ज्यादा गैस मेरी डिसॉल्व करेगी। बस इतना बोले थे ये भाई साहब। The solubility of gas in liquid, the solubility of gas in liquid is directly proportional to the partial pressure of gas present above the surface. Above the surface मतलब जितना ज्यादा मैं प्रेशर डालूँगा, जितना ज्यादा मैं प्रेशर डालूँगा उतनी ज्यादा मेरे पास ये जो मोल्स हैं वो पानी में डिसॉल्व होंगे, पानी में डिसॉल्व होंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो प्रेशर है, partial pressure of a gas, या फिर इस वाले ऐसे ही बिल्कुल ऐसे ही लिखोगे तो सॉल्युबिलिटी, अब सॉल्युबिलिटी को अपन मोल फ्रैक्शन में दिखाते हैं, तो the solubility of gas in liquid मतलब मोल फ्रैक्शन। अरे यार जितना जो सॉल्युबल होगा, सर अभी तो यहाँ पे सॉल्युबिलिटी की बात हो रही है, आपने मोल फ्रैक्शन क्यों कर दिया? यार गैस जो सॉल्युबल होगी वो मोल्स ही तो इंक्रीज होंगे, मोल्स इंक्रीज होंगे तो मोल फ्रैक्शन इंक्रीज होगा, तो इस, इसकी वजह से mole fraction of a gas in liquid is directly proportional to the partial pressure of gas present above the solution. इस पर डिपेंड करता है, जितना ज्यादा मैं वेट लगाऊँगा उतना ज्यादा मेरे पास गैस डिसॉल्व होगी, और जितनी ज्यादा गैस डिसॉल्व होगी उतने ज्यादा मोल्स, जितनी ज्यादा मोल्स उतनी ज्यादा मोल फ्रैक्शन। क्या क्लियर बात है, है ना? ठीक है। तो और क्या लिखा हुआ है, डाल्टन, एक डाल्टन बाबा भी थे, डाल्टन बाबा ने क्या लिखा था कि कंटेम्प्रेरी ऑफ हेनरी, मतलब, अ, हेनरी के साथ साथ ही इनकी बातें चल रही थी। वो बोलते थे कि independently that the solubility of a gas in liquid solution is a function of partial pressure. इन्होंने भी यही बात बोली, मतलब हेनरी और डाल्टन ने दोनों ही नहीं मिलकर सेम बात बोली, बस जो हेनरी का, हेनरी का जो निकल के आया था, है ना, तो क्या निकल के आया देखो, हेनरी डाल्टन क्या बोले, mole fraction of a gas in a solution is proportional to partial pressure of a gas over the solution. देख रहे हो, ये बोले हेनरी बोले कि जो मेरी वो जो सॉल्युबिलिटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और मैंने अभी आपको बताया कि जो सॉल्युबिलिटी जितनी ज्यादा बढ़ेगी उतने ज्यादा मोल्स बढ़ेंगे, उतने ज्यादा मोल फ्रैक्शन बढ़ेंगे। तो जो मोल फ्रैक्शन की वाली बात थी वो पकड़ ली डाल्टन ने। तो डाल्टन वाले बाबा क्या बोले कि mole fraction of a gas in solution is proportional to the partial pressure. तो ओवरऑल जो निकल के आया, ओवरऑल डाल्टन और हेनरी का जो ओवरऑल निकल के आया वो निकल के क्या आया, the partial pressure of a gas in vapour phase is proportional to the mole fraction of gas in the solution. देख रहे हो, तो क्या मतलब कि वही partial pressure is directly proportional to mole fraction. ये कौन बोले? ये बोले मेरे पास डाल्टन।
क्लियर है? तो यहाँ से ओवरऑल, क्योंकि, अ, जो मेरे पास हेनरी बाबा थे इनकी बात क्लियर थी, इन्होंने बस जो सॉल्युबिलिटी वाला टर्म था डाल्टन ने उसको चेंज करके मोल फ्रैक्शन कर दिया, तो लेकिन पढ़ा इसको हेनरी के साथ ही जाता है। तो यहाँ पे P is directly proportional to mole fraction, फिर यहाँ पे जो कांस्टेंट निकल के आता है वो होता है मेरे पास के एच। अरे यार प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाऊँगा, अगर मैं प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाऊँगा तो के एच एक, एक मेरे पास प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आता है, वो होता है मेरे पास के एच, और के एच है मेरे पास हेनरीज कांस्टेंट। क्लियर? ठीक है, तो यहाँ पे ये है हेनरी कांस्टेंट, ठीक है, और एच क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस। तो अगर मैं डायग्राम बनाऊँगा, यहाँ पे अगर मैं ग्राफ बनाऊँगा तो क्या रहेगा, y is equal to क्या रहता है, y is equal to C plus M X होता है, c zero है तो यहाँ से आ जाएगा y is equal to M x, y is equal to M x, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हो y को क्या रखा, partial pressure, pressure m, slope क्या है, स्लोप है के एच, है ना, स्लोप कोई सा भी अगर आप डालोगे तो वो के एच है, ऐसे ऐसे स्लोप क्या है के एच, है ना, और स्लोप कैसे निकालते हैं, टेन थीटा, स्लोप क्या होता है टेन थीटा, और टेन थीटा मतलब परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस या बेस डिवाइड बाय परपेंडिकुलर, पाकिस्तान भूखा प्यासा डिवाइड बाय हिंदुस्तान हरा भरा, मतलब बेस डिवाइड बाय परपेंडिकुलर रहता है, है ना। तो यहाँ से फिर मेरा क्या निकल गया, के एच आएगा पी बाई एक्स आ जाएगा, तो यहाँ से जो भी वैल्यू आएगी डिवाइडेड बाई इधर रहेगा, ठीक है। ये अपन को ध्यान रखना है, ये है मेरी कहानी। Y is equals to mx. The solubility of a gas increases with decrease in temperature. ये भी ध्यान रखना, ये भी ध्यान रखना, जो मेरी सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के, और अगर मैं बॉयल्स लॉ की और उनकी बात करूँगा तो वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के। अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगा मेरी सॉल्युबिलिटी घटेगी, यहीं से क्वेश्चन आएगा, पूरी कहानी से क्वेश्चन नहीं आने वाला। क्वेश्चन कहाँ से आएगा, अगर मैं प्रेशर बढ़ा रहा हूँ तो solubility of gas in liquid, solubility of gas in liquid बढ़ेगी, और टेम्परेचर अगर मैं बढ़ाऊँगा तो सॉल्युबिलिटी घटेगी। टेम्परेचर से इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है मेरे पास सॉल्युबिलिटी, या फिर मोल फ्रैक्शन कर लो ऐसे, ठीक है। और यही रीजन होता है, यही रीजन होता है कि मेरे पास जो एक्वाटिक स्पीशीज है, जो एक्वाटिक जैसे मेरे पास मछली है या फिर, अ, जो भी मेरे पास फ्लोरा फोना जो रहते हैं, तो मतलब जो अंदर रहता है aquatic, marine drive, marine drive क्या बोल रहा हूँ मैं, जो मेरे पास मरीन स्पीशीज होते हैं जो पानी के अंदर रहते हैं, वो प्रेफर करते हैं ठंडे पानी में रहना। ठंडे पानी में मुझे मछलियाँ जो रहती है ना, मछलियाँ ठंडे पानी में ज्यादा मेरे पास मछलियाँ मिलेंगी इन कंपैरिजन टू गर्म पानी। क्यों? गर्म पानी है, टेम्परेचर ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा तो ऑक्सीजन या फिर बोलिए डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कम रहेगी।
टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, सॉल्युबिलिटी कम है तो टेम्परेचर जब इंक्रीज करेगा तो solubility of oxygen in water decrease हो जाती है, तभी तो रीजन होता है। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज करूँगा तो solubility, solubility of oxygen in पानी, इन एच टू ओ डिक्रीजेस। इस वजह से, इस वजह से जो मेरी मरीन लाइफ है, जो मेरे पास एक्वाटिक स्पीशीज है, मछली वछली हो गए जितने भी रहते हैं, मंडक वंडक, मंडक तो भैया सारे तरीके से पानी में भी रहता है, कहीं भी रहता है, है ना। तो एम्फीबेंटेड बोलता है, क्या नाम होता है, एम्बिडेंट जो भी रहता है, ठीक है। तो क्या मतलब है कि जितना जितना ठंडा पानी उतना मछलियों के लिए बढ़िया। मछलियों को ठंडे पानी में रहना पसंद होता है, ये मत बोलना अरे मछली को ठंड लग रही होगी ना, उसको अपनी ऑक्सीजन बढ़िया तरीके से मिल रही होगी, वो खुश रहेगी। क्लियर? क्लियर है? अगर इतना क्लियर है तो मुझे बता दीजिए, मैं बढ़ता हूँ फिर आगे। कुछ कुछ एप्लीकेशन है, फटाफट से देख लीजिएगा। किधर गया? हाँ, क्या एप्लीकेशन है, फिर अपन क्वेश्चन करेंगे। क्या क्या एप्लीकेशन है? सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, देखो सोडा कैन या जितनी भी रहती है उनको मैं क्या करता हूँ, सोडा कैन ज्यादातर ठंडे में रखते हैं। ठंडे में क्यों रखते हैं? ताकि जो सीओ टू है वो अच्छे से डिसॉल्व हो जाए। उसके बाद यहाँ पे ये सुनिएगा, इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी एप्लीकेशन आ जाता है कि to avoid the toxic effects of higher concentration of nitrogen in blood, the tanks used by scuba divers are filled with air diluted with helium, nitrogen and oxygen. जो स्कूबा डाइवर्स होते हैं, स्कूबा डाइवर्स मतलब जो नीचे पानी के अंदर जाते हैं, तो उसमें क्या है कि भाई अब उनको टैंक से, टैंक से उनको क्या लेना होता है, भाई टैंक होता है पीछे ऑक्सीजन सिलेंडर, उससे उनको हवा मतलब पानी लेना होता है, पानी क्या अरे यार ऑक्सीजन लेनी होती है, पानी के तो आसपास है, तो ऑक्सीजन लेनी होती है, तो ऑक्सीजन लेने के लिए उसमें थोड़ा सा क्या है कि अपने जो बॉडी है उसमें नाइट्रोजन फिल ना हो जाए, उस वजह से उसमें हीलियम और ऑक्सीजन और नाइट्रोजन थोड़ा सा फिल विल करके रखते हैं, हीलियम को भी एक्स्ट्रा डाला जाता है। क्लियर? और एक और रहता है, वो होता है एनोक्सिया। एनोक्सिया ये इंपॉर्टेंट है। At high altitude, low blood oxygen causes climber to become weak and make them unable to think clearly, which are symptoms of condition known as anoxia. जैसे जो हिमालय हिमालय चढ़ने जाते हैं, है ना, के टू जो माउंटेन है उसमें चढ़ने जाते हैं, चाइना, चाइना से जो लगता हुआ है, है ना, जो अक्साई चीन वाला जो पार्ट है, तो वहाँ पे वो जो ऊपर जाते हैं तो ऊपर जाने पे मेरे प्रेशर डिक्रीज होता है। सुनना बहुत इंपॉर्टेंट, प्रेशर डिक्रीज होगा और सर जो प्रेशर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस के, मतलब solubility of gas in liquid. तो अब जो मेरे पास ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या है, गैस है, ब्लड क्या है, लिक्विड है। तो ऑक्सीजन जब ब्लड में डिसॉल्व ही नहीं हो पाएगी, हीमोग्लोबिन अपना काम ही नहीं कर पाएगा, जब डिसॉल्व ही नहीं हो पाएगी तो उस वजह से क्या होगा कि मेरी जो ब्लड स्ट्रीम है, है ना, जो पा-, ब्लड है उसमें ऑक्सीजन ही नहीं होगी, ऑक्सीजन नहीं होगी, हम सांस नहीं ले पाएँगे। जब सांस नहीं ले पाएँगे तो इसलिए हमारी जो थिंकिंग कैपेबिलिटी होती है जितने ऊपर जाते हैं, जो हिमालय है, जो माउंटेन्स है, माउंट एवरेस्ट है, वहाँ चढ़ना मुश्किल नहीं है, वहाँ चढ़ना मुश्किल नहीं है, वो जब चढ़ते हैं तो वहाँ पे एनोक्सिया फील होता है, मेरी जो हमें थिंकिंग करने की कैपेसिटी होती है वो कम हो जाती है। समझ में आया? तो I hope कि आपको ये वाला ये जो पूरा है वो क्लियर हो गया होगा, और क्वेश्चन करेंगे वहाँ से क्लियर हो जाएगा। चलिए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन, कैलकुलेट हेनरीज लॉ। चलो चलो फटाफट से, यहाँ तक हेनरी वेनरी तुम्हारा क्लियर हो जाना चाहिए। ये वाला क्वेश्चन करते हैं। चलिए चलिए फिर ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल एज इट इज, जो अभी मैंने फॉर्मूला बताया, ये वाले जो फॉर्मूला बताए हैं के एच एक्स वाला, यही फॉर्मूला आपको लगाना है। ये है आपका होमवर्क नंबर वन। अरे भैया जितने क्वेश्चन मैं लाऊँगा सारे थोड़ा ना कराऊँगा। ये है आपका होमवर्क नंबर वन। कौन सा फॉर्मूला बताया master? P H is equal to K H X. लगाइए, देखते हैं कैसे सॉल्व करोगे। वीडियो रोको यहाँ पे, सॉल्व करो, कमेंट बॉक्स में आंसर बताओ, ठीक है। बिल्कुल इजी है, इसको करिएगा। जहाँ जहाँ पे देख रहे हो मोलैलिटी दे रखी है, पानी की मोलैलिटी निकाल लेना, वहाँ से मोल फ्रैक्शन आ जाएगा। चलिए अब मैं बता दूँगा तो तुम लोग क्या करोगे फिर, भैया वन शॉट है, थोड़ा बहुत तुम भी हेल्प करते हुए चलो, तुम भी कमेंट बॉक्स में बताते हुए चलो। बढ़ते हैं आगे। Out of molality, molarity, formality, formality तुम्हारे में है नहीं पर एनीवेज समझते हुए चलेगा। And mole fraction, those which are independent of temperature are, temperature के इंडिपेंडेंट कौन से होंगे देख लेते हैं। तुम लोग क्या बोलना चाहोगे, तुम लोगों का क्या जवाब है? देखो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट ये मेरे से पूछ रहा है बॉस, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट बताइए। तो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट का मतलब ये होता है कि जो मेरे पास गैसियस वाले नहीं है, क्योंकि गैसेस टेम्परेचर से बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस होती है। गैसेस का क्या मतलब है? जिसमें मेरे पास जैसे गैस हो गई या फिर जिसमें मेरे पास वॉल्यूम प्रेजेंट हो, है ना, वॉल्यूम। वॉल्यूम किसमें आता है मास्टर? वॉल्यूम मेरे पास लिक्विड में आता है, लिक्विड। तो जहाँ जहाँ मेरे पास लिक्विड प्रेजेंट होगा वो लिक्विड पे डिपेंड करती है, मतलब टेम्परेचर डिपेंडेंट है। वहीं अगर सॉलिड होता है तो सॉलिड वो बहुत ज्यादा टेम्परेचर डिपेंडेंट नहीं होता। अब आते हैं क्वेश्चन पे। Number of moles of solute divided by volume of solution. Volume of solution आ गया मेरे पास, मोलैरिटी टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है, मोलैलिटी नहीं होती। फॉर्मेलिटी जो है वो भी मोलैरिटी जैसी होती है, क्योंकि नंबर ऑफ उसमें भी मेरे पास वॉल्यूम आता है, तो ये भी नहीं है। मोलैलिटी, मोलैलिटी क्या होता है? Number of moles of solute divided by volume of sol, volume नहीं, number of moles of solute divided by mass of solvent. Mass of solvent है, हाँ सर ये तो मास है, टेम्परेचर डिपेंड नहीं करेगा। मोल फंक्शन क्या होता है? मोल फंक्शन में सिर्फ और सिर्फ मोल्स आते हैं, कहीं भी वॉल्यूम की बात नहीं होती, तो ये वाली बात सही है। यहाँ मेरे पास वापस से मोलैरिटी आ गया, आंसर नहीं होगा। तो अगर टेम्परेचर डिपेंडेंट या टेम्परेचर इंडिपेंडेंट की बातें आ जाए तो गैस पे चले जाना, और वॉल्यूम, वॉल्यूम मतलब लिक्विड की बातें मेरे पास हो रही है, जहाँ सॉलिड आ जाए वो रहेगा आंसर। क्लियर? आ जाइए, बढ़ते हैं आगे। ओहो क्या बढ़िया क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन को टिक कर लो, पेपर में भर भर के आएगा।
मैं बता दे रहा हूं पेपर में भर भर के आएगा, गलत मत करना। चलिए कैसे होगा करेंगे इसको, फटाफट से करते हैं। K H value for argon, carbon dioxide, ये क्या है मेरे पास, फॉर्मल्डिहाइड और मीथेन मुझे दे रखी है अलग अलग, के एच की वैल्यू दे रखी है। के एच किस किस का दे रखा है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं। आर्गन का मुझे दे रखा है 4.039, ठीक है। CO2 की क्या दे रखी है 1.67, ये भी बढ़िया है। H C H O, H C H O मुझे दे रखा है 1.83 into ten raise to the power minus five, ये भी बढ़िया है। फिर है मेरे पास C H four, C H four दे रखा है 0.143। चलिए ये वाली वैल्यूज मुझे दे रखी है, ये किसकी है, के एच दे रखा है, के एच मतलब हेनरीज कांस्टेंट दे रखा है। अब जो हेनरीज कांस्टेंट था उसका फॉर्मूला क्या था दोस्त, देखना बहुत बढ़िया बात निकल के आएगी, वो था ये। तो अगर मैं यहां से निकालने की कोशिश करूं तो जो के एच निकल के आएगा वो inversely proportional to mole fraction आएगा। Henry's constant in inversely proportional, क्या बोला मैंने, Henry's constant is inversely proportional to the solubility of gas in liquid. मतलब, मतलब जैसे ठंडा पानी है, ठंडे पानी में अभी मैंने बताया कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होती है, तो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होती है, इसका मतलब क्या है कि उसकी केएच की वैल्यू कम होगी। बहुत इंपॉर्टेंट। तो सॉल्युबिलिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो जिसकी केएच की वैल्यू मैक्सिमम उसकी सॉल्युबिलिटी उतनी कम। तो मैक्सिमम सबसे ज्यादा केएच की वैल्यू किसकी है, आर्गन की। आर्गन की केएच की वैल्यू मैक्सिमम, इसका मतलब इसकी सॉल्युबिलिटी कम होगी। और तुम लोग दिमाग भी लगा सकते हो, आर्गन एक इनर्ट गैस है, इनर्ट गैस है तो इसकी सॉल्युबिलिटी मिनिमम होगी, मिनिमम आर्गन आर्गन, तो इनमें से कोई एक होगा, मतलब इन दोनों में से होगा, ये मेरे कट गए। नेक्स्ट, इसके बाद क्या है, इसके बाद है 1.67 मतलब CO2, फिर आएगा मेरे पास CO2, तो आंसर है मेरे पास सी, CO2, फिर आएगा CH4, और बिल्कुल सबसे ज्यादा देखो KH की वैल्यू सबसे कम, तो सॉल्युबिलिटी फॉर्मल्डिहाइड की सबसे ज्यादा। बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में आ जाएगा क्वेश्चन। तो टेम्परेचर इंक्रीज करोगे सॉल्युबिलिटी घटेगी, के एच हेनरीज कांस्टेंट की वैल्यू इंक्रीज करेगी सॉल्युबिलिटी घटेगी, बस खत्म हो गई कहानी, खत्म हो गई कहानी, क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आ गए हैं एक नए टर्म पे, नए टॉपिक पे, जो है मेरे पास वेपर प्रेशर। वेपर प्रेशर, चलिए समझते हैं वेपर प्रेशर होता क्या है। यहां से नहीं समझेंगे, इसको समझेंगे अलग से एक कोरे कागज पे। कोरे कागज पे, वो तो तुम्हारा थ्योरी के लिए लिख रखा है, थ्योरी तुम्हारी वहां से बढ़िया एक्सप्लेन हो जाएगी, पर यहां आ जाइए। चलिए ये है मेरे पास, ठीक है, आना समझने की कोशिश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। वेपर प्रेशर के बारे में पढ़ रहे हैं, वेपर प्रेशर एग्जैक्टली है क्या, क्योंकि अब कहानी वेपर प्रेशर की ही चलेगी, अब जितनी कहानी रहेगी वो वेपर प्रेशर की होगी। चलिए आ जाइए, <clears throat> मेरे पास यहाँ मान लीजिए पानी है, अभी मैं पानी मान के चलता हूँ, है ना, यहाँ पानी है तो पानी को मैं नीले कलर से दिखाता हूँ। भैया नीला नीला पानी, नीला आसमान, चलिए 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 चलिए, ये है मेरे पास पानी, बहुत बढ़िया पानी है, पानी है। अब नीचे से मैंने इसमें लगाई आग, है ना, नीचे से मैंने इसमें लगा दी आग, यहां से है फ्लेम्स, आग ऐसी दिखती नहीं है, ये है मेरे पास फ्लेम्स। अब पानी में आग लगा दी, ठीक है, जब मैंने पानी में आग लगा दी है तो भैया पानी तुम्हारा भाप में कन्वर्ट होगा, भाप में कन्वर्ट होगा मतलब वेपर में कन्वर्ट होगा। तो यहां से पानी किस में कन्वर्ट होगा, वेपर्स में, वेपर्स में होगा तो उसको अपन क्या बोलते हैं, वेपराइजेशन। प्लीज सारे लोग समझते हुए चलिएगा। यहां पे क्या होगा, वेपराइजेशन। जब वेपराइजेशन होगा तो ऊपर मेरे पास भाप निकलेगी, है ना, भाप निकलेगी ऐसे, और ऊपर मान के चलिएगा ये सब क्लोज्ड है, क्लोज कंटेनर में बातें चल रही हैं, बढ़िया। अब होगा क्या दोस्तों कि यहां पे भाप बनी, ऊपर जाएगा, ये वॉल पे मेरे ऐसी छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स बन जाएंगी। मैं बताता हूं सर ये ड्रॉपलेट का क्या मतलब होता है। जैसे अभी ठंडा चल रही है, अभी ठंड चल रही है, अपन लोग गरम गरम पानी से नहाते हैं, गरम गरम पानी से चार दिन में एक बार नहा लिए, तो गर्म पानी से ऑब्वियसली बाथरूम तो बंद होता ही है। तो आपने देखा होगा अगर आपके आसपास मिरर हो या शीशा हो तो उस पर छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स बन जाती हैं, देखा होगा, अरे ड्रॉपलेट्स बन जाती हैं छोटी छोटी मिरर पे, नहीं तो अगर आपके टाइल्स लगे हो तो टाइल्स पे भी छोटी छोटी ड्रॉपलेट्स बन जाती हैं। वो होता क्या है, वो यहां से पानी निकला, पानी वे, वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हुआ, भाप बना, जैसे ही वेपर में कन्वर्ट हुआ वो ड्रॉपलेट्स छोटी छोटी बन जाती हैं। अब वो जो ड्रॉपलेट्स बनती हैं उसको अपन बोलते हैं कि कंडेंस हो गई, मतलब कंडेंसेशन होता है। क्या होता है, कंडेंसेशन होता है। और जब कंडेंसेशन होता है वो ड्रॉपलेट्स वापस से मेरे इसमें प्रेजेंट हो जाती है, वापस आ जाती है। अब देखिएगा मैंने बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा यहां पे हीट दे रहा हूं, वेपर बन रही है, वेपर बन रही है। जब वेपर बनेगी तो यहां पे एक सरफेस होगा, पानी का सरफेस। अब जब वेपर बनेगी तो वो वेपर हर जगह अटैक मार रही होगी, हर जगह इस पे यहां पे कोलिजन कर रही होगी, यहां पे कोलिजन कर रही होगी, यहां पे कोलिजन, वो इस सरफेस पे भी तो प्रेशर मार रही होगी ना, इस सरफेस पे भी तो प्रेशर कर रही होगी। जो मेरी वेपर्स है, वेपर्स है, ठीक है, वे, मेरी वेपर वेपराइजेशन हो रहा है, ठीक है, भाप में कन्वर्ट हो गई। उसके बाद जब वो ठंडी हो गई तो कंडेंसेशन हो गया, ठीक है। अब जो वो वेपर्स बन रही है, वो वेपर्स के पास भी खुद की भी तो काइनेटिक एनर्जी है, खुद की काइनेटिक एनर्जी है, तो वो कभी वॉल्स पे धक्का मार रही है, कभी इस सरफेस पे भी धक्का मार रही है, धक्का मार रही है मतलब प्रेशर जनरेट कर रही है। और जब क्या बोला मैंने, जब रेट ऑफ वेपराइजेशन, प्लीज बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बता रहा हूं, एक बार समझ जाना बस। जब आपका रेट ऑफ वेपराइजेशन बराबर हो जाता है किसके, बराबर हो जाता है रेट ऑफ कंडेंसेशन के, प्लीज प्लीज सारे लोग इधर ध्यान से। जब आपका रेट ऑफ वेपराइजेशन बराबर हो जाता है रेट ऑफ कंडेंसेशन के, जितनी भाप बनी उतना ही मेरे पास ड्रॉपलेट्स वापस आ गई, जितनी भाप बनी उतना पानी वापस, जितने भाप बना उतना पानी वापस, तब, तब एट that moment, उस मोमेंट पे जो, जो वेपर्स इस सरफेस पे प्रेशर लगा रही होंगी, जो वेपर्स पानी के सरफेस पर प्रेशर लगा रही होंगी, उसी को अपन बोलते हैं क्या, उसी को बोलते हैं वेपर प्रेशर। बहुत भयंकर बात मैंने आपको बता दी। पानी गर्म किया, पानी गर्म किया सर, भाप बनी, वेपर्स बनी, उसको बोलेंगे वेपराइजेशन। उसके बाद सर जब वो वॉल्स पे जाके छोटा छोटा जब भाप बन जाएगा, उसके बाद वॉल्स पे जाके ड्रॉपलेट्स बन जाती है, उसको बोलते हैं कंडेंसेशन। एक ऐसा पॉइंट आएगा कि जितनी भाप बनेगी उतना कंडेंसेशन होगा, जितनी भाप बनेगी उतना पानी वापस आ रहा होगा, उसको बोलते हैं जब मेरे पास रेट ऑफ वेपराइजेशन बराबर हो जाता है रेट ऑफ कंडेंसेशन के, उस टाइम पे एट that moment, उस टाइम पे कितना मेरे पास वो जो वेपर्स है प्रेशर लगा रही है, उसको बोलते हैं वेपर प्रेशर। वहां से आता है मेरे पास term vapour pressure. Vapour pressure चमक जाना चाहिए क्या होता है, अब बस उसको अपन यहां से देखेंगे। अब तो भैया अपन को बस क्या करना है, अब तो अपन को थ्योरी है, नोट्स बनाने हैं। At equilibrium rate of evaporation is equal to the rate of condensation. देखो इवेपोरेशन वेपराइजेशन एक ही बात है, वेपर्स में कन्वर्ट होना इवेपोरेट होना एक ही बात है, घबरा मत जाना, ठीक है। At constant temperature pressure exerted by vapour on its liquid surface, बिल्कुल बोल, वो वही बोला मैंने, जब आपकी रेट ऑफ कंडेंसेशन और रेट ऑफ वेपराइजेशन बराबर हो जाती है, उस टाइम पे जो प्रेशर एग्जर्ट करती है वेपर ऑन लिक्विड सरफेस, इस वाले लिक्विड सरफेस पे, उसी को अपन बोलते हैं क्या, वही होता है मेरे पास वेपर प्रेशर। और इंपॉर्टेंट टर्म है, यहां पे लिखा हुआ है एट इक्विलिब्रियम, तभी मैंने लिखा है कि यहां पे rate of vaporisation rate of condensation के बराबर होनी चाहिए। बोलो हाँ, बोलो, वीडियो रोको, कमेंट अभी कमेंट करो, सर चमक गया, सर वेपर प्रेशर चमक गया, सर मजा आ रहा है, सर बढ़िया लग रहा है, कमेंट करते हुए चलो, वीडियो वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हुए चलो, और जितना हो सके उतना अपने मतलब सब्सक्राइब वब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। Telegram वेलीग्राम यार इनका भी स्टेटस लगा दिया करो, फटाफट कर दो। चलिए चलिए, अब ये डिपेंड किस पे करता है, तो वेपर प्रेशर डिपेंड्स ऑन सबसे पहले टेम्परेचर, नेचर ऑफ लिक्विड पे। ऑब्वियसली टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे, टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे, मेरे पास भाप ज्यादा बनेगी, इवेपोरेशन ज्यादा होगा, वेपर्स ज्यादा बनेंगी, वेपर्स ज्यादा बनेंगे, उतना ज्यादा कंडेंसेशन होगा, उतना ज्यादा कंडेंसेशन होगा, उतना ज्यादा वेपर प्रेशर बढ़ेगा। Next nature of liquid, obviously मेरे पास अगर वोलेटाइल लिक्विड होगा अगर वोलेटाइल लिक्विड होगा तो वेपर प्रेशर इंक्रीज करेगा, है ना, वेपर प्रेशर इंक्रीज करेगा। अब ये वोलेटाइल लिक्विड क्या है ये भी समझ लीजिए, वैसे तो पता होगा, लेकिन वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल लिक्विड क्या होते हैं? ऐसे लिक्विड्स जो वेपर्स बनाते हैं, वोलेटाइल। खत्म, खत्म हो गया, मैटर ही खत्म हो गया। ऐसे लिक्विड्स जो वेपर्स बनाते हैं, जो भाप बनाते हैं, कैसे, जैसे पानी हो गया, ठीक है, जैसे ये वाले मॉलिक्यूल्स हैं, इनको बोलते हैं अपन वोलेटाइल, और जो पानी नहीं बनाते वो नॉन वोलेटाइल। क्लियर? उसके बाद अब किस पे डिपेंड करता है? Also depends on intermolecular force. और ये तो तुम लोग खुद ही समझिए, अब तुम लोग इसको खुद कैसे समझोगे? ये बोल रहा है कि आईएमएफ इंक्रीजेस, ये वो नहीं है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड नहीं है आईएमएफ, ये वाला आईएमएफ नहीं है जो पाकिस्तान बार बार माँगता है भाई साहब पैसा उधार दे दो। एक होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, कभी इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ते हो कुछ पता है, पर यह है क्या? यह है इंटरमोलिकुलर फोर्स। अब जब आपका इंटरमोलिकुलर फोर्स बढ़ेगा वेपर प्रेशर घटेगा। क्या इस चीज को मुझे फिर से बोलने की जरूरत है? क्या कॉमन सेंस से समझ जाओगे? इंटरमोलिकुलर फोर्स बढ़ेगा मतलब अब दो मॉलिक्यूल है मान लीजिए, इनके बीच में बहुत बढ़िया बॉन्डिंग है, बहुत बढ़िया बॉन्डिंग है, तो यार मैं इसमें जब हीट दे रहा हूँ, टेम्परेचर बढ़ा रहा हूँ, ये टूट ही नहीं रहा, ये बॉन्ड ही नहीं टूट रहा, तो क्या ही वेपर बनेगा और क्या ही वेपर प्रेशर देगा। समझ में आया? तो जितना ज्यादा फोर्स होगा उतना वेपर प्रेशर कम बनेगी। ठीक है, चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। अब मैंने वोलेटाइल लिक्विड आपको बता दिया, दो substance which can be easily evaporated. Clear है? अब कुछ साइंटिस्ट आते हैं, सबसे पहले जो साथी आते हैं उनका नाम है राउल्ट्स, क्योंकि आ गया है कौन, देखो वो आ गया, राउल्ट्स लॉ आ गया, डा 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 डा। देखना क्या होता है। The French chemist Francois Martin Raoult 1886 में एक क्वांटिटेटिव रिलेशनशिप देते हैं। ठीक है, ये क्या बोलते हैं वो इंपॉर्टेंट है। For a solution of volatile liquids, volatile liquids होने चाहिए, वोलेटाइल मतलब सॉल्वेंट भी वोलेटाइल, सॉलिड भी volatile. The partial pressure of each component of the solution is directly proportional to its mole fraction present in the solution. क्या बोल रहा है, क्या बोलता है ये? अरे क्या बोलता है ये? बोलता है कि अकॉर्डिंग टू राउल्ट्स बाबा, अकॉर्डिंग टू राउल्ट्स लॉ, तो राउल्ट्स लॉ क्या होता है? ये बोलता है, अगर मान लीजिए मैं यहाँ आपको पूरा समझाता हूँ, मेरे पास दो कंपोनेंट है, एक है कंपोनेंट वन, एक है कंपोनेंट टू, प्लीज समझते हुए चलिएगा। इसका जो पार्शियल प्रेशर है वो P one, P one, इन भाई साहब का जो मोल फ्रैक्शन है वो है एक्स वन, है ना, एक्स वन।
इन भाई साहब का कंपोनेंट टू का जो प्रेशर है, पार्शियल प्रेशर, वो है P1, इसका जो मोल फ्रैक्शन है वो है, अरे P1 में क्यों लिख रहा हूं मैं, P2, वो है काई टू। अब एक टर्म मैं यूज कर रहा हूं पार्शियल प्रेशर। पार्शियल प्रेशर का क्या मतलब है? देखो मेरे पास अगर दो वोलेटाइल लिक्विड है, मेरे पास दो वोलेटाइल लिक्विड है, दो वोलेटाइल लिक्विड को अगर मैं मिक्स करूंगा, अगर मैं दो वोलेटाइल लिक्विड को मिक्स करूंगा तो भाई साहब उसमें से जो कंपोनेंट वन है वो भी अपना वेपर प्रेशर शो करेगा और कंपोनेंट टू भी अपना वेपर प्रेशर शो करेगा। तो वहां से जो आधा आधा वेपर प्रेशर आता है उसको बोलते हैं पार्शियल प्रेशर। तो आधा प्रेशर इसका, आधा प्रेशर इसका, ठीक है। अब ये जो भाई साहब है राउल्ट्स बाबा क्या बोलते हैं कि जो पार्शियल प्रेशर ऑफ वन होगा, है ना, कोई भी कंपोनेंट का partial pressure of one is directly proportional to the mole fraction of one. ये है मेरे पास क्या, राउल्ट्स लॉ, ये है राउल्ट्स लॉ। क्लियर हुआ? ठीक है, यही वाली बात यहां पे बोल रहा है, यहां पे यही बोल रहा है। अब सुनिएगा, अब सुनिएगा, ये क्या है, प्रोपोर्शनैलिटी का साइन। प्रोपोर्शनैलिटी का साइन अगर मैं हटाऊंगा तो क्या आएगा, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आएगा, और यहां जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट होता है वो होता है P naught. P naught, P naught का क्या मतलब है, पी नॉट वन ले लो, P naught one, P naught one का क्या मतलब है, पी, पी वन not या पी नॉट वन जो बोलना है, इसका मतलब है प्रेशर, पार्शियल प्रेशर, पार्शियल लिख लेना यहाँ पे, है ना, पार्शियल, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये वाला है, ठीक है। इधर आ जाइए, तो इसमें अभी तो पार्शियल लिखा नहीं जाएगा, इसको तो अपन पार्शियल क्यों लिखेंगे, फिर होगा वेपर प्रेशर, है ना, vapour pressure of component one, of component one in pure substance, in pure substance, जब वो प्योर, प्योर फॉर्मेट में था तब, जब ये अकेला अकेला रहता तब इसके पास कितना वेपर प्रेशर होता, वो है मेरे पास P1 P not. और ऐसे ही मेरे पास जो P2 होगा वो क्या होगा, P2 not chi one. बढ़िया बात है। तो ये है मेरे पास फर्स्ट, ये है मेरे पास सेकंड। टोटल प्रेशर कितना हुआ मास्टर, टोटल प्रेशर हुआ मेरे पास PT is equal to P1 chi one, है ना, plus P2 chi two, P1 naught और ये P2 not, सही है। अरे टोटल प्रेशर PT क्या होगा, P1 plus P2 होगा, ठीक है। अब यहां पे मैंने क्या किया, थोड़ा सा मैं खेल खेलता हूं, ये P2 कर लेना है ना, काई टू। अब अपन ने मोल फ्रैक्शन बहुत अच्छे से पढ़ा है, अभी एक घंटे, एक घंटा भी हुआ मोल फ्रैक्शन पढ़े हुए। Chi one plus chi two होता है मेरे पास वन, ठीक है। तो अगर मैं काई टू की जगह वन माइनस काई वन लिख दूं तो तुम लोग बुरा नहीं मानोगे ना, बुरा तो नहीं मानोगे, तो आ जाइए लिख देते हैं। तो मैंने पीटी को ऐसे ही लिखा, ये हो जाएगा मेरे पास P one naught chi one plus P two, और इसको मैंने लिख दिया वन माइनस काई वन। नहीं माने ना तुम लोग बुरा, तुम लोग बुरा <coughs> क्यों मानोगे यार, अच्छे बच्चे हो तुम लोग। अब यहां से मैंने क्या किया, थोड़ा सा इसको सजा लेते हैं, P one naught chi one plus ये हो जाएगा पी टू, यहां आ जाएगा minus P two chi one. बोलो यहां पे नॉट लगा लेना, ये नॉट लगा लेना, ये नॉट लगा लेना, नॉट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको अपन थोड़ा सा और सुधार लेते हैं, थोड़ा सा और कैसे सुधारेंगे देखिएगा।
ये काई वन, ये काई वन, यहाँ से काई वन बाहर निकाल लो, देखो पी टी काई वन मैंने बाहर निकाल लिया। आ, पहले मैं पास में लिख लेता हूं, लो P one naught chi one और minus P two naught chi one, yes ये आ जाएगा प्लस पी टू not, ठीक है। इसमें P two is equal, P T is equal to, यहां से काई वन बाहर निकाल लूं, जब मैं काई वन बाहर निकालूंगा, काई वन बाहर निकालूंगा तो क्या आएगा, P one naught minus P two naught, ये आ गया प्लस पी टू not. खत्म हो गई कहानी, कहानी खत्म। ये बना है मेरे पास फॉर्मूला, ये बना है मेरे पास एक फॉर्मूला, इसको इस कलर से कर लेते हैं, चलो ये वाला। और ये अगर आप देखोगे तो ये कुछ मैच नहीं कर रहा क्या इस वाले से, y is equal to M x plus C से है, ये y is equal to m x plus c से मैच कर रहा है। तो अगर मैं इसका ग्राफ बनाऊंगा, देखना एक बार ग्राफ बना लेते हैं, पेपर में कभी-कभी आ जाता है ऐसे, ठीक है। और ये आ जाएगा इधर, यहां आ जाएगा ओरिजिन, y पे है टोटल प्रेशर है ना, यहां पे प्रेशर पीटी रहेगा, ठीक, ठीक है। इसका ग्राफ मैंने बना रखा है ना, इसका ग्राफ किधर है, ठीक है। देखो यहां पे ये निकल के भी आ गया है, ये वाला जो मुझे दिखाने की भी वैसे जरूरत नहीं थी पर मैंने लिख दिया है। ये P T, P two naught minus P one naught क्यों आया भाई, P two naught minus P one naught, मैंने कहीं गल, गलती करा है, ये ऐसे ही रहेगा, ठीक है, ठीक है। अच्छा अरे कहीं कोई गलती नहीं है, कोई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां पे क्या है कि काई वन को वन माइनस काई टू लिखा है और जो मैंने किया है वो मैंने काई टू को वन माइनस काई वन लिखा है, दोनों ही सेम बातें हैं, दोनों ही सेम बातें, कहीं भी घबराने की जरूरत नहीं है, दोनों सेम रहेगा, ठीक है। तो यहां पे वेपर प्रेशर होगा, ठीक, और इधर आ जाएगा मेरे पास मोल फ्रैक्शन, है ना, इधर आ जाएगा मोल फ्रैक्शन, दोनों सेम बातें हैं, इधर लिखना ना वीपी, ठीक है, दोनों से फॉर्मूला सेम, मतलब जो निकल के आएगा वो सेम निकल के आएगा। अब देखो होगा क्या, y is equal to m x, m, m जो है वो है मेरे पास ये वाला स्लोप, तो कहां से लाइन बनेगी, बनेगी कुछ यहां से आएगा, देखना यहां से आएगा, क्लियर है। प्लीज इस बात का ध्यान रखना, चाहे आप काई वन को वन माइनस काई टू लिखो या काई टू को वन माइनस काई वन लिखो, एक ही बात है मेरे पास, जब तुम सॉल्व करोगे दोनों सेम ही निकल के आएंगे। अरे कुछ नहीं है भैया, इसका इसमें से मल्टीप्लाई करो, P two naught chi two multiply करोगे, काई वन बाहर निकाल लेना, हो जाएगा, सेम निकल के आएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि क्वेश्चन यहां से नहीं आएगा, क्वेश्चन आएगा ग्राफ से, ठीक है। क्या क्वेश्चन बना सुनिएगा, क्या क्वेश्चन बना सुनिएगा। ये क्या है, ये होता है इंटरसेप्ट, और ये है मेरे पास क्या, ये है पी टू not, ये है पी टू not, देख रहे हो, देख रहे हो, P two naught intercept M x. अब आएगा स्लोप, स्लोप जो है वो होगा P one naught minus P two naught, P one naught minus P two naught, अलग अलग बन सकते हैं। इसमें अगर तुम स्लोप निकालोगे तो P two naught minus P one naught होगा, सेम कहानी निकल के आएगी पर, है ना, सेम कहानी निकल के आएगी। तो ये है, आपने इसको ध्यान रखना। अब आते हैं इस वाले पे, सर ये क्या है, ये वाला ग्राफ तुम्हें मैं आज समझाता हूं, सुनिएगा। माइक तो नहीं गिर गया ना? नहीं गिरा। हाँ, इस वाले ग्राफ को समझने की कोशिश करते हैं। इसमें से ना क्या क्वेश्चन आता है वो मैं आपको बताता हूं, देखिएगा क्या क्वेश्चन फंसता है यहां से। एक ही क्वेश्चन आता है इस वाले ग्राफ से। मेरे पास दो कंपोनेंट प्रेजेंट है, देखो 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 देखो, मेरे पास दो कंपोनेंट है, एक है मेरे पास कंपोनेंट वन जो कि यहां प्रेजेंट है, एक है कंपोनेंट टू। क्वेश्चन क्या बनता है? क्वेश्चन बनता है which component, है ना, which component, solute या सॉल्वेंट जो भी रहेगा, which component have, have higher, higher vapour pressure. कोई बता सकता है? कोई मुझे बताएगा किसका वेपर प्रेशर ज्यादा होगा? चलिए देखते हैं। अब इस ग्राफ में अगर आप देखोगे तो यहां P1 not छोटा है, P1 not छोटा है, P2 not बड़ा है। अरे यार अभी मैंने ग्राफ बनाया था, ऐसे बन रहा था, ऐसा वाला वही है, सेम वही ग्राफ है, y is equals to mx plus c वाला। बस आप जब यहां खड़े हो जाओगे तो मोल फ्रैक्शन वन मैक्सिमम होगा और इधर जब मूव करोगे तो मोल फ्रैक्शन वन डिक्रीज होगा और मोल फ्रैक्शन टू इंक्रीज होगा। कहने का तात्पर्य यह है कि जो क्वेश्चन बना which component will have higher vapour pressure, तो P2 not मतलब कंपोनेंट टू, कंपोनेंट टू खत्म, कंपोनेंट टू का रहेगा हायर वेपर प्रेशर। बस क्लियर हो गया। अभी वही अपने क्वेश्चन आएंगे, है ना, ठीक है। इसका आप फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि फिर मैं इसे नीचे लाता हूं, जो लिखा हुआ है वो मैं आपको एक बार समझा देता हूं। चलिए क्या लिखा है वो एक बार समझ लेते हैं। आपने उसका स्क्रीनशॉट ले लिया था ना, चलिए देखना total vapour pressure of the solution. चलिए अब मैं इसको हटा देता हूं, हटो हटो हटो। अब देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट यहां पे बात लिखी हुई है, can be related to the mole fraction of any one component. मैंने दोनों कंपोनेंट के दिखा दिए। आप इधर, इधर देखोगे तो यहां पे मोल फ्रैक्शन टू के बारे में है, यहां अगर आप देखोगे तो मोल फ्रैक्शन वन के बारे में है। यही तो कहानी है। तुम अगर रट के जाओगे, तुम रट के सर, सर बोलोगे सर जो एनसीईआरटी में था सर मैं तो वही करके आया। भाई साहब किसी भी कंपोनेंट का आप निकाल सकते हो। आप चाहो तो कंपोनेंट टू का मोल फ्रैक्शन के साथ निकालिए, आप चाहो तो मोल फ्रैक्शन वन के साथ भी निकाल सकते हो, दोनों का आंसर सेम ही आएगा। ये भेजा भेजा चला लो, रटने वाली दिक्कत नहीं है। मैं chi one plus chi two को वन लिखता हूं, अब चाहे मैं काई टू को पुट करूं या फिर काई वन को पुट करूं, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी, मैं रट के तो आया नहीं हूं यहां पे, ठीक है। तो मैं किसी को भी पुट करूंगा, मेरे पास फॉर्मूला से मतलब फॉर्मूले से जो वैल्यू निकल के आएगी वो सेम निकल के आएगी, ग्राफ बनेगा जो सेम बनेगा, वही वो बताने की कोशिश कर रहा था। क्लियर है? लीनियर रहेगा, बहुत बढ़िया। उधर क्या है, ठीक है, जो डॉटेड लाइन है वो ऑब्वियसली यहां पे ये जो है वो पार्शियल प्रेशर डिनोट कर रही है। क्वेश्चन यहां से नहीं आता, मैंने आपको बता दिया है कि कंपोनेंट वन का जो पार्शियल प्रेशर होगा, कंपोनेंट टू का, सॉरी कंपोनेंट टू का पार्शियल प्रेशर होगा वो ज्यादा होगा कंपोनेंट वन से। बस खत्म, खत्म हो गया, ठीक है। Are directly proportional to the obviously the total vapour pressure दे दे रखा है थर्ड, ये वाली जो लाइन है ये टोटल वेपर प्रेशर है।
क्लियर हो गया, फॉर्मूले रटने नहीं है, जैसे मैंने आपको सिखाए हैं, जैसा मैंने आपको निकालना सिखाया है वैसे ही आप करेंगे। चलिए चलिए बढ़िया, क्लियर है सबका। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और एक पॉइंट है इंपॉर्टेंट, देखते हैं उसको। पूरा चैप्टर चिकना करा दूँगा यार मैं, टेंशन मत लो, टेंशन मत लो। ये शुरुआत में तुम लोग चैप्टर पढ़े होगे, रिवाइज करते हुए चलो, जिनने नहीं पढ़ा है उनके लिए बिल्कुल बेसिक से मैं पढ़ा रहा हूं। At equilibrium, vapor phase will always be rich in the component which is more volatile. क्या बात, बहुत बढ़िया बात है। इसको ना तुम फील कर पा रहे हो कि मैं तो यार अंदर से फील कर पा रहा हूं कि बेचारे दो कंपोनेंट प्रेजेंट है। देखो देखो देखो, क्या फील करना है कि मेरे पास दो कंपोनेंट प्रेजेंट है, एक है कंपोनेंट वन, एक है मेरे पास कंपोनेंट टू। ये भाई साहब पता है क्या बोल रहे हैं? ये बोल रहे हैं कि मान लीजिए, मान लीजिए कि मेरे पास जो पार्शियल प्रेशर या फिर प्रेशर है वो कंपोनेंट वन का ज्यादा है in comparison to partial pressure of component two, या फिर इसको ऐसा समझिए कि जो वेपर प्रेशर जो बना है वो कंपोनेंट वन का ज्यादा है in comparison to vapour pressure of component two. तो, तो जो भाप बनेगी, जो वेपर बनेगी, उस वेपर में कौन सा कंपोनेंट ज्यादा होगा? जो भाप बनेगी उसमें कौन से कंपोनेंट का ज्यादा होगा? वो ज्यादा होगा मेरे पास कंपोनेंट वन। जो ज्यादा वोलेटाइल उसका, अरे यार हिंदी में लिख लो, जो ज्यादा वोलेटाइल, जो ज्यादा वोलेटाइल उसका, लो लो लो, बिल्कुल हिंदी में इस ऐसे ही लिखो, ऐसे ही लिखो तभी समझ आएगा। जो ज्यादा वोलेटाइल उसका वेपर ज्यादा बनेगा, अरे यार उसकी भाप ज्यादा बनेगी ना, उसका वेपर ज्यादा बनेगा, और जब वेपर ज्यादा बनेगा, अरे अरे अरे, जो ज्यादा वोलेटाइल उसका वेपर ज्यादा बनेगा, जिसका वेपर ज्यादा बनेगा उसका वेपर प्रेशर भी तो ज्यादा होगा। अरे भैया, अरे चाचा, वेपर प्रेशर भी ज्यादा। हिंदी में इसलिए लिखिएगा ताकि समझ आ जाए, पेपर में ऐसे मत लिखाना हिंदी में, पेपर में तो अंग्रेजी बना लोगे। अगर हिंदी में पेपर दे तो फिर तो कोई तकलीफ नहीं है, फिर तो कोई तकलीफ नहीं है भाई, कोई तकल्लुफ नहीं लेनी है। सबको क्लियर है तो मुझे प्लीज बता दीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। नोट्स में आपको Telegram ग्रुप जो अपना है, है ना, जो अपना साइंस अड्डा वाला Telegram ग्रुप है, वहां पे मिल जाएँगे नोट्स। ये वाले मैं डाल दूँगा पूरे, Science Adda247। किसी को ना मिले तो कमेंट बॉक्स में बता देना। चलिए, Raoult's law as a special case of Henry's law होता है स्पेशल केस। स्पेशल केस कुछ नहीं है, पागल बनाने की, ये लोग, ये लोग मिलके पागल बना रहे हैं। कैसे मिलके पागल बना रहे हैं देखना इधर। यहां पे राउल्ट्स लॉ क्या था? राउल्ट्स लॉ था, हाँ भाई साहब ये था राउल्ट्स लॉ, अभी पढ़े हैं। Partial pressure of a gas is directly proportional to the mole fraction of that particular gas. Henry बाबा में क्या पढ़े थे? पार्शियल प्रेशर ऑफ, मतलब, अ, pressure of a gas, partial pressure of a gas is directly proportional to the mole fraction of the gas in liquid. सही है, बस। तो इन दोनों में जब अपन ने रिलेट किया, दोनों में रिलेट किया, तो यहाँ भी प्रेशर, यहाँ भी प्रेशर, यहाँ भी मोल फ्रैक्शन, यहाँ भी मोल फ्रैक्शन, जो डिफरेंस है वो सिर्फ और सिर्फ किसका है? प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट का है। यहाँ है क्या? वेपर प्रेशर ऑफ P1 या फिर vapour pressure of component 1 in pure solvent या फिर प्योर फॉर्मेट में, और यहाँ पे क्या है? हेनरीज बाबा। यही ये बोल रहे हैं, बस इतना बोल रहे हैं कि दोनों की हर चीज सेम है, बस कांस्टेंट को छोड़ के। तो क्या बोले? तो क्या बोले? If we compare the equations, it can be seen that the partial pressure of the volatile component or gas is directly proportional to the mole fraction. Only the proportionality constant, देख रहे हो ये वाली लाइन है, इसको तुम एक बारी, इसको तुम अंडरलाइन कर लेना। Only the proportionality constant KH differs from P1। ठीक है, और इसी को बोला गया क्या? इसी को, ये जो मेरे पास P1 not और KH हैं, जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट अलग-अलग है, इसी को बोलते हैं अपन क्या? स्पेशल केस होता है। बस नाम दे दिया जाता है, ध्यान रखिए। तो हेनरी बाबा और राउल्ट्स बाबा दोनों बातें अलग-अलग करते रहे, लेकिन एंड में आके उनका प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को अगर मैं साइड में रख दूँ तो बाकी बातें सेम ही है बिल्कुल। यहाँ पे भी प्रेशर, यहाँ पे भी प्रेशर, यहाँ पे भी मोल फ्रैक्शन, यहाँ पे भी मोल फ्रैक्शन, इसलिए इसको एक स्पेशल केस बोला जाता है। बस इतना ही है। सर क्वेश्चन कैसे बनेगा इसका? क्वेश्चन रेयरली बनेगा। क्वेश्चन ये बन सकता है कि what is the difference between Raoult's law और हेनरीज लॉ। तो डिफरेंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट का है। Raoult's law contains proportionality constant P1 naught which stands for vapour pressure of pure component 1 and KH is your Henry's constant. खत्म हो गया। चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं vapour pressure of solids in liquid. अगर मेरे पास वेपर प्रेशर की बात करूँ तो सॉलिड और लिक्विड में कोई वेपर प्रेशर होता है क्या? अभी मैंने बात करी थी इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस में मिनिमम होती है तो कुछ नहीं होता। If a non volatile solute, अगर मैं कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दूँगा, मान लीजिए मेरे पास कोई भी है, अरे ये क्या है, मान लीजिए मेरे पास कोई बकेट है, इसमें एक, इसमें कोई लिक्विड पड़ा हुआ है ना, इसमें कोई लिक्विड है जो कि वोलेटाइल है, जो कि वोलेटाइल है, और ऊपर से मैंने कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला, क्या डाला? नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, तो, तो मेरे पास वेपर प्रेशर बढ़ेगा या घटेगा, कोई बता सकता है क्या? सुनो, मैंने ऊपर से कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला, जब मैं नॉन वोलेटाइल डालूँगा अब वो क्या करेगा, वो इनके ऊपर, भैया जो मेरे पास यहाँ पे वोलेटाइल सॉल्वेंट है इसके ऊपर घेरेगा, ये है वोलेटाइल सॉल्वेंट, जो वॉलेटाइल सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स होंगे उनके ऊपर जाके बैठ जाएगा, बैठ जाएगा तो ये करेगा क्या कि पहले जो वेपर प्रेशर था वो इसको इंक्रीज तो नहीं करेगा, क्योंकि ये तो नॉन वोलेटाइल, इंक्रीज तो नहीं करेगा, उल्टा डिक्रीज और कर देगा। अरे यार मेरे पहले ये लोग अकेले रहते थे आराम से, जब हुआ वेपर प्रेशर मतलब वेपर्स में कन्वर्ट हो गए, भाप बन गए। लेकिन अब क्या हुआ, इनके आसपास भीड़ आ गई, अब ये निकल ही नहीं पा रहे हैं। अरे यार कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट इनके बगल में आके बैठ गया, हम्म, कहां जा रहा है, आजा, इसे पकड़ के बैठ गया। जब पकड़ के बैठ जाएगा मॉलिक्यूल को एस्केप ही नहीं होने देगा, वेपर में कन्वर्ट ही नहीं होने देगा। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर मैं नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में ऐड करता हूं, वेपर प्रेशर डिक्रीज करेगा। इस बात को मैं हिंदी में लिख दूं क्या, लिख दूं क्या? आ जाइए, आ जाइए। ये वाले टर्म्स का, ये जो लिखे हुए हैं इनका यही मतलब है। अगर, अगर मैं, मैं, मैं करूंगा, अगर मैं नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट किसी, किसी वोलेटाइल, वोलेटाइल, वोलेटाइल सॉल्वेंट में ऐड करूंगा, वोलेटाइल सॉल्वेंट में ऐड करूंगा तो, तो, तो क्या होगा? अरे अगर मैं नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट किसी वोलेटाइल सॉल्वेंट में ऐड करूंगा तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा, तो वेपर प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा, हो जाएगा। क्लियर? क्लियर है, ठीक है। रीजन क्या है? रीजन वही है भैया, भीड़ बढ़ जाती है, एस्केप नहीं कर पाते हैं। क्लियर? हमारी जनता को अगर इतना क्लियर हो गया है तो बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से, ठीक है। फिर अपन इसका क्वेश्चन करेंगे, हाँ इसके क्वेश्चन से फिर क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद आइडियल नॉन आइडियल आएगा। चलिए आते हैं इधर। अब ये यार बना लिए है ना, ये ग्राफ बना लिए पी वन पी टू, ये वाला पूरा ग्राफ अभी बनाया था y is equal to M x, मुझे इसको फिर से बताने की जरूरत है नहीं, ठीक है। ये सीधे बन जाएगा। क्लियर? ये अपन बता चुके हैं पूरा। मैंने राउल्ट्स लॉ का क्या है, if I, ये क्या, क्या बोलने की कोशिश कर रहा है, क्या बोलने की कोशिश कर रहा है वो समझा दूं, आ जाइए इधर। ये क्या बोलने की कोशिश कर रहा है कि मेरे पास दो कंपोनेंट है, कंपोनेंट वन और मेरे पास है दूसरा कंपोनेंट टू। बढ़िया बात है मास्टर, जब मेरे पास दो कंपोनेंट है तो क्या रहेगा total pressure, P one naught chi one plus P two naught chi two. हाँ ये तो रहता ही है, ये तो रहता ही है, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि यहां पे जो सॉल्यूट है, सुनो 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 सुनो, अब यहां पे जो सॉल्यूट है, जो सॉल्यूट है वो नॉन वॉलेटाइल मैंने ले लिया। अरे भैया ये क्या कर दिया, नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ले लिया। जब मैंने सॉल्यूट नॉन वॉलेटाइल ले लिया, मान लीजिए ये है कंपोनेंट टू है मेरे पास सॉल्यूट, और ये भाई साहब है सॉल्वेंट, है ना, ये भाई साहब है सॉल्वेंट, तो होगा क्या, बोलो, जवाब दो। तो मेरे पास क्या होगा, जो मेरे पास टोटल प्रेशर रहेगा वो ये तो जीरो, ये तो इस पे तो डिपेंड ही नहीं करेगा, ये तो जीरो हो जाएगा, मोल फ्रैक्शन ही नहीं आएगा। अरे यहाँ पे मोल फ्रैक्शन क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स ऑफ इस वाले का, number of moles of component two dissolve in liquid, ये तो जीरो हो गया। जब जीरो हो गया तो जो टोटल प्रेशर आएगा वो सिर्फ और सिर्फ कंपोनेंट वन से निकल के आएगा। बहुत कॉमन सेंस वाली बात। अगर मैं कोई एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दूंगा तो मेरे पास जो टोटल प्रेशर निकल के आएगा वो सिर्फ और सिर्फ वोलेटाइल कंपोनेंट पे डिपेंड करेगा, और यहां पे जो वोलेटाइल कंपोनेंट है वो सॉल्वेंट है। खत्म, clear. If all solution obeys Raoult's law for all concentration, if its vapor pressure would vary linearly from zero to the vapor pressure of the pure solvent. यहां पे ये क्या है, vapor pressure of pure solvent, मतलब ये है मेरे पास P1 naught, P1 naught। Clear, ठीक है। तो अगर मेरे पास दो कंपोनेंट है, उसमें से एक नॉन वोलेटाइल है तो उस पर वेपर प्रेशर उसका बिल्कुल भी जनरेट नहीं होगा, आप जीरो कर दोगे, राउल्ट्स लॉ मेरा निकल के आएगा, फिर ये निकल के आएगा। बढ़िया बात है। चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। एक आपके लिए क्वेश्चन आया है, चलिए क्वेश्चन आया है। क्या क्वेश्चन है? Vapour pressure of chloroform and dichloroform at 298 kelvin are ये, ठीक है देखना, मैंने इसको माना जो क्लोरोफॉर्म है इसको मैंने माना P1 है ना, और जो डाइक्लोरोमीथेन है इसको माना P2। मानते हुए चलेंगे, अपना मन जो भी मानना है मानो। तो यहां पे अगर मैं P1 not की बात करूंगा वो है मेरे पास 200 mmHg, सही है। अगर मैं P2 not की बात करूंगा तो वो है मेरे पास 415 mmHg। बहुत बढ़िया बात है। Calculate the vapour pressure of the solution, मुझे टोटल वेपर प्रेशर निकालना है of the solution prepared by mixing कितना 2.5 ग्राम ऑफ CHCl3 है ना, मतलब ये मुझे दे रखा है कितना, इसका मुझे मास दे रखा है 25.5 ग्राम, इसको माना W1, और ये मुझे दे रखा है W2 कितना दे रखा है 40 ग्राम। चलिए कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, ऐसे करेंगे। देखना मुझे टोटल वेपर प्रेशर निकालना है, ठीक है, टोटल वेपर प्रेशर निकालना है, इसका मतलब क्या है कि P1 not chi one plus P2 naught chi two, सही है। ये वाला फॉर्मूला मैं लगाऊंगा, इसको मैंने अभी बंद कर दिया है मिठाई के डब्बे में, अभी तो मिठाई के डब्बे में बंद कर दिया, रबर बैंड लगा दिया। P1 not पता है मास्टर, P2 not पता है मास्टर, काई वन काई टू पता है नहीं, निकाल लेंगे, निकाल लेंगे होशियार। अरे अब तो मैंने तुम्हें होशियार कर दिया। तो काई वन क्या होता है, मोल फ्रैक्शन ऑफ वन, मतलब नंबर ऑफ मोल्स। तो इसके लिए सबसे पहले मुझे क्या निकालने पड़ेंगे, number of moles. Given mass, given mass है मेरे पास 25.5 डिवाइडेड बाय मोलर मास कितना आएगा भाई साहब, किसका, क्लोरोफॉर्म का मोलर मास बताना, ये क्लोरोफॉर्म की बातें चल रही है ना, CHCl3 कितना आएगा, आ, डा, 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 बाबा बाबा तेरह तेरह प्लस क्लोरीन 35.5 इंटू थ्री। इस, इसको सॉल्व करके बताना फटाफट से, रुको मैं तुम्हारे सामने सॉल्व करता हूं भैया। हम तो कैलकुलेटर निकालेंगे, तुम लोग अपना करो, हैं, हम तो कैलकुलेटर निकालेंगे। देखिए ये रहा कैलकुलेटर मेरे सामने आ गया है स्टाइल से। अरे महंगी वाली स्क्रीन है भाई, कैलकुलेटर आता है। देखो तो 35.5 इंटू थ्री प्लस प्लस कितना करना है, तेरह। अरे एक कम करो यार, एक कम कहां से होता है, यहां से होता है, हाँ प्लस तेरह, वन नाइनटीन पॉइंट फाइव, ये आ गया वन नाइनटीन पॉइंट फाइव। ये है एन वन। एन टू निकालेंगे, एन टू जब मैं निकालूंगा तो एन टू क्या आएगा, चालीस, चालीस डिवाइडेड बाय, अब है C H two C L two, C H two C L two का क्या होगा, अब ये तो मैं डायरेक्टली कर लूंगा यार, पैंतीस पैंतीस सत्तर, अरे ये तो ऐसे कर लो, बारह प्लस दो प्लस सत्तर कितना आ गया, आ, डा, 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 बयासी चौरासी, ये तो आ गया चौरासी, एटी फोर। अब मैं इससे ज्यादा सॉल्व मैं नहीं कर सकता तुम लोगों के लिए। सबसे पहले आप क्या करोगे, पीटी, सबसे पहले आप मोल फ्रैक्शन निकालो, काई वन क्या आएगा, क्या आएगा, 25.5 डिवाइडेड बाय 119.5 और डिवाइडेड बाय 25.5 डिवाइडेड बाय एक सौ उन्नीस दशमलव पांच प्लस प्लस चालीस डिवाइडेड बाय पिचासी। मैं सॉल्व नहीं करने वाला इसको, ना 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 ना, मेरा वन शॉट जाएगा फिर दस घंटे का, कौन ही देखेगा फिर इसे, दस घंटे कौन पढ़ता है इस चैप्टर को। यहां से आ गया काई वन, काई टू कैसे आएगा, काई टू आएगा वन माइनस काई वन करके, काई काई टू आ गया, काई वन आ गया, काई वन काई टू लगाइए, पी वन पी टू मुझे पहले ही पता है, कहानी हो गई समाप्त। सिर्फ और सिर्फ आपको यहां पे मेहनत करनी है, कर लोगे, कर लोगे यार, प्लीज मेरे से ये सॉल्व मत कराओ, मेरे से सॉल्व मत कराओ ये। चलिए बढ़ते हैं आगे, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। For a dilute solution Raoult's law क्या बोलता है, राउल्ट बाबा क्या बोलते हैं, the lowering of vapour pressure is equal to the mole fraction. अच्छा, अरे वो क्यों लगा रहा हूं मैं, the relative lowering of vapour pressure is equal to the mole fraction, the relative lowering of vapour pressure is proportional to the amount of solute in the solution, the vapour pressure of the solution is equal to the mole fraction of the solute. बताइए बताइए बताइए, देखो कहीं इस वाले में, अरे रुको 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 रुको, कहीं इस वाले में, अरे यार मेरा राउल्ट्स लॉ चला कहां गया है, ठीक है, रुको रुको रुको, मैंने स्लाइड तो नहीं उड़ा दी ना? हाँ ये रहा, ठीक है ठीक है। इसमें कहीं भी आप लोग रिलेटिव कहीं देख रहे हो, कहां लिखा हुआ, कहीं रिलेटिव है? The partial vapor pressure of each component of the solution is directly proportional to the mole fraction of the mole fraction present in the solute. Mole fraction किसका? सॉल्यूट का। अभी ये जो राउल्ट्स लॉ है ना, इसमें अभी रिलेटिव वर्ड यूज मत करना, रिलेटिव आएगा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में आएगा, तो अभी मत यूज करिएगा। चलिए चलिए, तो क्या है, तो यहां पे रिलेटिव वाला टर्म अपन को बिल्कुल भी यूज नहीं करना है, तो यहां रिलेटिव नहीं है, ये रिलेटिव नहीं है। तो the vapour pressure of the solution is the equal to the mole fraction of the solute, the lowering of vapor pressure is equal to the mole fraction of the solute. Lowering नहीं होता भैया, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन। चलिए ठीक है, ठीक है, तो रिलेटिव वाला आप प्लीज मत करिएगा। Relative lowering of vapour pressure is equal to the mole fraction of solute, relative नहीं होता है, ठीक है, वो वेपर प्रेशर है, इन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मेरे पास रहेगा। आ जाइए इस वाले पे, value of Henry's constant is, relative lowering आएगी, अभी आएगी रिलेटिव लोअरिंग, उसकी टेंशन मत लीजिए, बहुत बढ़िया तरीके से आएगी। चलिए, value of Henry Henry's constant increases with increasing temperature, temperature पे कैसे डिपेंड करती है? अरे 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 भैया, होता क्या है, P H is equal to K H X. अब देखो जो पार्शियल प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है तो के एच किसकी बात कर रहा है, के एच, और जो के एच है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मोल फ्रैक्शन के। और मैंने बताया था जो के एच की जो वैल्यू रहेगी, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे, के एच डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के, बॉयल्स लॉ से मेरे पास क्या रहेगा, P one V one volume के बराबर, और मतलब टेम्परेचर के भी बराबर हो जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखें के एच डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के। K H increases, temperature increases, increases, solubility decreases. लो खत्म कर दिया मैंने, ये खत्म हो गया, लीजिए ले जाओ, हो गया भैया, हो गया खत्म। क्लियर क्लियर है? चलिए चलिए बढ़ते हैं अपन आगे। अब आते हैं आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन पे। आ गए हैं आइडियल और नॉन आइडियल। इसके बाद अपना क्या रहेगा, इसके बाद आएगा कॉलिगेटिव, वो वाली कहानी और बची हुई है, फटाफट से करते हैं इसको। चलिए चलिए, अभी तक किसी को कोई दिक्कत कोई डाउट है तो बता दीजिए, है ना, नहीं तो अभी तक तो तुम्हें तुम लोगों को क्लियर होता हुआ चल रहा होगा। ठीक है भाई, चलो अब आते हैं आइडियल। आइडियल मतलब बोलते नहीं कि भाई साहब वो आइडियल इंसान है। आइडियल मतलब ना उसमें कोई घमंड है, बहुत साधारण सा व्यक्ति है मेरी तरह, मैं एक आइडियल इंसान हूं, मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है, मैं भैया आता हूं, पढ़ाता हूं, जाऊंगा, सोऊंगा, सुबह उठ के फिर से आ जाऊंगा, पढ़ाऊंगा, यही जिंदगी है मेरी, मतलब आइडियल चल रहा है। अब आ जाइए इधर, अब आ जाइए इधर।
An ideal solution is the solution in which each component obeys Raoult's law under conditions of temperature and concentrations. तो कोई भी जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करता है वो मेरे पास आइडियल सॉल्यूशन है। और हमेशा ध्यान रखना, आइडियल सॉल्यूशन में जो मेरे पास एंथैल्पी का चेंज होगा, एंथैल्पी का चेंज जीरो होना चाहिए और वॉल्यूम का चेंज जीरो होना चाहिए। सर कुछ एग्जांपल दो इसके। आ, अगर मैं आइडियल सॉल्यूशन की बात करूं, फॉर एग्जांपल होता है मेरे पास ये है बेंजीन, और बेंजीन की अगर मैं टॉलिन से रिएक्शन कराता हूं, टॉलिन ये सी एच थ्री, ये आपस में एक आइडियल सॉल्यूशन है, ये आपस में क्या है, एक आइडियल सॉल्यूशन है। इनमें जो एंथैल्पी का चेंज होता है ना, चेंज इन एंथैल्पी या चेंज इन एनर्जी, वो जीरो होता है, और जो चेंज इन वॉल्यूम होता है वो भी जीरो ही रहता है। क्लियर? ठीक है। इसका मतलब क्या है? ओहो हो हो हो, इसका मतलब क्या है कि जो ए ए और बी बी, इनके बीच में इंटरेक्शन जो है, इनके बीच में जो बॉन्ड है, मतलब जो इनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ है वही बराबर होनी चाहिए ए और बी के, ये मतलब होता है। ये है सिंपल सा क्या, इसको अपन बोलते हैं आइडियल सॉल्यूशन। ये होता है मेरे पास आइडियल सॉल्यूशन। समझ में आया क्या? मगज में आया क्या? मगज में समझ आ गया? ठीक है। और भी एग्जाम्पल है, एक है हेक्सेन और हेप्टेन, मतलब हेक्सेन हेप्टेन मतलब मान लीजिए ये है तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह सात, और दो तीन चार पांच छह, इन दोनों को अगर मैं मिक्स करूंगा तो इसमें जो अभी आ, मतलब इंटरमोलिकुलर फोर्स है और इन दोनों का इंटरमोलिकुलर फोर्स है, इनको जब मैं मिलाऊंगा तो इंटरमोलिकुलर फोर्स बराबर होना चाहिए। Intermolecular force between A A and B B should be equal to the intermolecular force between A and B. इसको बोलते हैं क्या, आइडियल सॉल्यूशन। मैं लिख दे रहा हूं यहां पे, ये लिखा हुआ है, वैसे ये वाला टर्म लिखा हुआ है, मुझे लिखने की जरूरत नहीं है। Intermolecular attractive force between A A and B B are nearly equal to those of A and B. वैसे ये जनरली आइडियल सॉल्यूशन इतने देखे नहीं जाते हैं, पर एनीवेज आपको ध्यान रखना है। तो कोई भी ऐसे दो कंपाउंड, दो मॉलिक्यूल्स, दो कंपोनेंट जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं उनको अपन बोलेंगे आइडियल बाबा। चलिए अब आते हैं non ideal solution. Non ideal कौन है? जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करते। जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करते वो नॉन आइडियल सॉल्यूशन, खत्म। If a solution, if a solution does not obey Raoult's law over the entire nature of non ideal solution. ठीक है, ठीक है। तो देखो अब जो फॉलो नहीं करते हैं वहां से दो टर्म आते हैं मेरे पास। जब आप राउल्ट्स बाबा को नहीं मानते हो तो जो वेपर प्रेशर राउल्ट्स बाबा से निकल के आता था वो या तो इसका मतलब है कि आपका वेपर प्रेशर राउल्ट्स बाबा से ज्यादा आ रहा है या कम आ रहा है।
नहीं समझे? आ जाओ इधर, नई, नए पन्ने पे आते हैं। अगर मैं नॉन आइडियल सॉल्यूशन की बात करूंगा, समझना बहुत इंपॉर्टेंट टर्म मैं बता रहा हूं, नॉन आइडियल सॉल्यूशन। अगर दोस्तों मैं नॉन आइडियल सॉल्यूशन के पास जाऊंगा, ठीक है, तो ये राउल्ट्स लॉ फॉलो नहीं करने चाहिए, राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि जो राउल्ट्स बाबा थे जो बताते थे PT is equal to P one naught chi one होता है दोस्तों, और P two naught chi two होता है, ठीक है। अब अगर आप राउल्ट बाबा को फॉलो नहीं कर रहे हो, मतलब यहां से जो वेपर प्रेशर निकलेगा, टोटल प्रेशर जो राउल्ट्स लॉ से टोटल प्रेशर निकलने वाला था उतना नहीं आएगा, उतना नहीं आएगा। इसका मतलब क्या है? अगर उतना नहीं आएगा इसका मतलब यह है या तो ज्यादा होगा या कम होगा। अरे जवाब दो, या तो ज्यादा होगा या कम होगा। अगर ज्यादा या कम की बात होगी तो दो टर्म आते हैं मेरे पास, एक होता है positive deviation from Raoult's law, देखना, एक होता है मेरे पास positive deviation from Raoult's law, positive deviation from Raoult's law. Graph से समझ जाओगे लेकिन पहले थ्योरी से समझो। राउल्ट्स लॉ एक बार समझ गए फिर तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक है मेरे पास positive deviation from Raoult's law और दूसरा वाला क्या है, दूसरा है नेगेटिव डेविएशन। मतलब जो राउल्ट्स लॉ से निकल के आता वेपर प्रेशर, उससे अगर ज्यादा आए तो पॉजिटिव डेविएशन, कम आए तो नेगेटिव डेविएशन। कैसे होगा मास्टर? ऐसे होगा, इधर आ जाओ, negative deviation, negative deviation from Raoult's law. चलिए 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 चलिए, देखिए होता क्या है। अपन लेंगे हरा कलर, पीस कलर। तो अब यहां पे अगर मैं पॉजिटिव डेविएशन की बात करूंगा तो पॉजिटिव डेविएशन का मतलब यह होता है कि जो राउल्ट्स लॉ से प्रेशर निकलेगा उससे ज्यादा है। और ज्यादा पता है कब होता है? ज्यादा तब होता है जब मेरे पास ए ए, अब मेरे पास दो कंपोनेंट है ना, ए एंड बी, दो कंपोनेंट की मैं बातें करूंगा। अगर मेरे पास ए ए प्लस बी बी का जो इंटरेक्शन है, है ना, इनका जो इंटरेक्शन है वो ज्यादा है, ज्यादा है in comparison to A B. हम तो गए मास्टर, मास्टर हम तो गए, नहीं समझ आ रहा। अरे ए ए और बी बी के बीच में जो इंटरेक्शन था, इनके बीच में जो बॉन्डिंग थी वो स्ट्रांग थी, ठीक है बॉस। जब मैंने ए और बी का बॉन्ड बनाया वो वीक निकला। अब जब बॉन्ड वीक निकला, अरे जब बॉन्ड वीक निकला मैंने क्या किया, इसमें थोड़ी थोड़ी सी आग दी, मैंने थोड़ी थोड़ी सी इसमें आग दी। जब मैंने इसमें हीट बढ़ाई, थोड़ा टेम्परेचर बढ़ाया, तो वेपर प्रेशर भी तो बहुत ज्यादा बनाएगा। अरे यार जवाब दो। अब मैं इसमें अगर मैं थोड़ी थोड़ी और अगर मैं हीट दूंगा तो वेपर ज्यादा बनेगा ना। वेपर ज्यादा क्यों बनेगी? क्योंकि इनके बीच में जो इंटरेक्शन है वो लो है, ठीक है। यहां पे मैं लिख दे रहा हूं इंटरेक्शन।
तो वेपर ज्यादा बन जाएँगी, तो जो मेरे पास बराबर आने चाहिए इनसे बराबर नहीं आती है, ज्यादा आती है। कब ये एरो का क्या मतलब है कि इंटरेक्शन इनका स्ट्रांग है, इनका वीक है। नेक्स्ट, अगर मैं नेगेटिव डेविएशन की बात करूँगा तो नेगेटिव डेविएशन कब होता है? जब मेरे पास ए ए बी बी इनका इंटरेक्शन या फिर इनकी बॉन्डिंग कम होती है और ए बी का इंटरेक्शन ज्यादा होता है। ए बी एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, जब ए बी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, जब ए बी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है तो जब मैं इसको तोड़ूँगा बॉन्ड ही नहीं टूटेगा, वेपर्स कम बनेंगी, वेपर्स कम बनेंगी। तो जितना मैं राउल्ट्स लॉ के अकॉर्डिंग चल रहा था कि टोटल प्रेशर जितना आना चाहिए था वेपर प्रेशर उतना नहीं आता है, उससे कम आता है। ये वाली स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं अभी एग्जांपल भी दिखाता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लिए फटाफट से। अगर पॉजिटिव डेविएशन होगा तो रिएक्टेंट का इंटरेक्शन स्ट्रॉन्गर होगा, अगर नेगेटिव डेविएशन होगा तो प्रोडक्ट का इंटरेक्शन स्ट्रॉन्गर होगा। थोड़ा सा कॉमन सेंस भी यहाँ पे यूज करते हुए चलना कि नेगेटिव है इसका मतलब मेरे पे वेपर प्रेशर कम बन रहा होगा, अगर वेपर प्रेशर कम बन रहा होगा इसका मतलब क्या है कि मेरे पास जो बॉन्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग है, तो मतलब मेरे पास प्रोडक्ट की बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग है। देख रहे हो, देख रहे हो कनेक्शन, पूरा कनेक्शन का खेल है, तो फील आ जाना चाहिए यार। पढ़ तो तुम कहीं से भी लोगे, यहाँ क्यों जुड़े हो, फील आना चाहिए। फील आ रहा है, समझ दिखाई दे रहा होगा, अरे राउल्ट्स लॉ से ज्यादा क्यों हो रहा है, कम क्यों हो रहा है। अरे ये कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जिनको मैं दिमाग में ऐसे ऐसे घुमा के चलता हूँ ना, मुझे इतना मजा आता है ना इनको तुम तक पहुँचाने में, बहुत मजा। तो समझ रहे हो सर, मेरे पास वेपर प्रेशर कब कम बन रहा है, कम क्यों बन रहा है भाई साहब, इनका बॉन्ड स्ट्रांग है। अच्छा बॉन्ड स्ट्रांग है तो इसका मतलब क्या हो गया कि जितना मैं राउल्ट्स लॉ से एक्सपेक्ट कर रहा था उससे कम ही आएगा। चलिए क्लियर है। अब आ जाइए इधर, यहाँ से समझ लेते हैं ये किसका ग्राफ है, सब क्लियर हो जाना चाहिए। ये है पॉजिटिव डेविएशन का। अभी तक अपन ने जो देखा था वो ऐसी स्ट्रेट लाइन जा रही थी, ऐसी स्ट्रेट लाइन देख रहे हो, ये है मेरे पास P1, ये है P2। अब जब इंटरेक्शन बढ़ गया है ना, जब मैं पॉजिटिव डेविएशन की बात करूँ, ये क्या है पॉजिटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन इसका मतलब क्या है, अपने आप, अपने आप दिमाग चलाना है। ए ए प्लस बी बी का जो इंटरेक्शन है वो लो होगा in comparison to A B, ज्यादा आना चाहिए, ठीक है, ठीक है, हाँ। या मैंने उल्टा बना दिया क्या, अरे अरे दा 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 ऐसा, बस क्लियर हुआ। तो ज्यादा आएगा तो मेरे ऊपर हम्प बनेगा, हम्प है ना, दो चीजें होती हैं, एक होता है हम्पिंग है ना, तो ये होता है हम्प। अरे एक क्रेस्ट होता है, एक ट्रफ होता है। तो जब पॉजिटिव डेविएशन आएगा तो जितना ये वाली किसकी लाइन है, ये है राउल्ट्स लॉ की, तो पॉजिटिव डेविएशन में ऊपर निकल के आता है। क्यों? क्योंकि इंटरेक्शन कम है ना, इंटरेक्शन कम है तो इनके बीच में वेपर प्रेशर ज्यादा बनेगा। और हमेशा ध्यान रखना इसमें जो मिक्सिंग रहेगी वो greater than zero, del V mixing और डेल एच मिक्सिंग दोनों ही ग्रेटर देन जीरो रहेगी। एग्जाम्पल देख लीजिए, एसीटोन इथेनॉल और सी एस टू और एसीटोन, ठीक है, ये इसके एग्जाम्पल है।
क्यों रहते हैं? क्योंकि इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग मुझे मिल जाती है उस वजह से। नेक्स्ट, अगर मैं नेगेटिव डेविएशन की बात करूँगा, नेगेटिव डेविएशन का क्या मतलब है कि मेरे पास जो A A plus B B का जो इंटरेक्शन है वो स्ट्रॉन्गर नहीं, वीक है in comparison to A B, in comparison to A B. मुझे बता दीजिए अगर इतना आप लोगों का क्लियर हो गया तो फटाफट से, फटाफट से बताते हुए चलिएगा, मजा आना चाहिए, चीजें फील हो जानी चाहिए। अब देखो नेगेटिव डेविएशन है तो भाई साहब नीचे से जाएगा, जैसे यहाँ है, ये है मेरे पास एसीटोन है ना, और, और यहाँ ये है मेरे पास क्लोरोफॉर्म, और अगर मैं एसीटोन और क्लोरोफॉर्म के बीच में बॉन्डिंग कराऊँगा तो भाई साहब हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है। अब यहाँ जब हाइड्रोजन बॉन्डिंग प्रेजेंट है तो ये क्या करेगा, ये सुनना भाई साहब हाइड्रोजन बॉन्डिंग है तो अब मैं तो वेपर नहीं बना रहा, मैं नहीं बना रहा वेपर प्रेशर, तो अब वेपर प्रेशर जनरेट ही नहीं होगा, तो जो राउल्ट्स लॉ से मेरा वेपर प्रेशर आ रहा था उससे कम आएगा, इसलिए इसको बोलते हैं negative deviation from Raoult's law. Positive deviation में जो मेरे पास रिएक्टेंट है उसका इंटरेक्शन स्ट्रॉन्गर होगा, और, और नेगेटिव डेविएशन में मेरे पास प्रोडक्ट का इंटरेक्शन स्ट्रॉन्गर होगा। पूरी कहानी किसके आसपास घूमती है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग के आसपास। देख लो ग्राफ, अगर नीचे आएगा तो क्या है, नेगेटिव डेविएशन, ऊपर से निकल गया। अरे दो टर्म होते हैं, एक होता है हम्प और एक होता है नीचे, और अगर ऊपर से जाएगा तो वो है मेरे पास पॉजिटिव डेविएशन। चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। तुम्हारा ये वाला टर्म तो हो गया क्लियर। अब आ गए हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, बस यही बचा हुआ है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। उसके बाद, अ, वो आता है मेरे पास एबनॉर्मल मोलर मास और है, वो मैं दिखा दूँगा। खत्म करेंगे कहानी, खत्म करेंगे कहानी। हाँ भाई, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, कोई डाउट? क्योंकि फिर अपन यही अपने पास मैं दिखा दे रहा हूँ, ये है, मतलब यही चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, फिर एजियोट्रॉप्स आते हैं, फिर उसके बाद इसके रिलेटेड इससे क्वेश्चन आ जाएँगे। चलिए यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, कोई डाउट है तो फटाफट पूछ लीजिए, मैं भी इसको अभी फटाफट खत्म करता हूँ। चलिए बताइए। चलिए फिर इस चैप्टर का अगर मैं बात करूँ तो अंतिम हम लोग पड़ाव पे आ गए हैं, और अंतिम पड़ाव के साथ साथ ये है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर के लिए, क्योंकि यहाँ से जो न्यूमेरिकल बनेगा बहुत बढ़िया, बहुत प्यारा न्यूमेरिकल बनेगा। ये चार मेरी जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point, osmotic pressure, इन चार में से कहीं ना कहीं एक न्यूमेरिकल वो आपके पेपर में दे देगा। इजी सा आता है, बहुत टिपिकल न्यूमेरिकल आता नहीं है, कैसा आएगा वो मैं आपको बता दूँगा फॉर्मुलेज डिराइव कराते हुए। ठीक है, तो अब आते हैं कॉलिगेटिव पे। तो कॉलिगेटिव का क्या मतलब होता है? दो टर्म होते हैं, को और लिगेर। को का मतलब होता है, लैटिन वर्ड है, को का मतलब वो टुगेदर। तो ऐसे, अ, मेरे पास बॉन्डिंग जो साथ में बाइंड कर जाते हैं ना, टुगेदर और बाइंडिंग, इनके मिलके बनता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे जो बात होती है वो बात होती है, मेरे पास सॉल्यूट है दोस्त, मेरे पास सॉल्वेंट है। अगर मैं जब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की बात करूंगा तो इसमें मेरे पास हमेशा ध्यान रखना, अगर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है तो मेरे पास यहां जो सॉल्यूट होगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, सारे लोग यही कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें जो सॉल्यूट होगा वो एक नॉन वॉलेटाइल सॉलिड होगा, नॉन वॉलेटाइल सॉलिड, ठीक है, नॉन वॉलेटाइल होगा। नेक्स्ट जो आपका सॉल्वेंट रहेगा वो वॉलेटाइल होगा, बस सॉल्वेंट होगा वो वॉलेटाइल होगा। इस बात को अपने दिमाग में, अपने भेजे में, अपने ये जो है ना तुम्हारा ये संपट, इसमें ठीक कर लो, ठीक है। तो ये है चार, इसको अपन पढ़ेंगे। The property, अब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? द प्रॉपर्टी विच डिपेंड्स, देखो आपने वो सुना होगा ना कि कितने आदमी थे, वही तो ये जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है ना, ये किस पर डिपेंड करती है? डिपेंड करती है नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे। कितने पार्टिकल हैं ये बताओ, कितने आदमी थे वो बताओ, कौन था, उसका क्या नाम था, उसके चाचा का नाम, उसका क्या नेचर था, कोई मतलब नहीं है हमें। कितने आदमी आए थे वो बता दीजिए, बाकी हम खुद अपना काम कर लेंगे। ये होता है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी को नेचर से डिपेंड नहीं करता कि मेरे पास इसका नेचर क्या है, पोलर है, नॉन पोलर है, ना, कितने हो अमाउंट बता दीजिए, कहानी मैं खत्म कर दूंगा। क्लियर है? चलिए सबसे पहले अपन पढ़ेंगे relative lowering in vapour pressure. Relative lowering, अब देखो वेपर प्रेशर थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करना, थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, क्लियर हो जाएगा। मेरे पास शुरुआत में देखो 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 पूरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की मैं बात कर रहा हूं। मैं हमेशा जब दो कंपोनेंट लूंगा, एक होगा कंपोनेंट वन, एक होगा कंपोनेंट टू। कंपोनेंट वन होगा वो होगा सॉल्वेंट, सॉल्वेंट इसका जो भी होगा, ठीक है, जो भी मैं टर्म यूज करूंगा, जैसे मान लीजिए अगर इसका जो पार्शियल प्रेशर मैं यूज करूंगा तो P1, इसका अगर मैं मोलर मास यूज करूंगा तो M1, अगर जो मॉलिक्यूल मेरे को जो वेट दे रखा होगा गिवन वो वे वो आएगा मेरे पास W1, अगर मैं मोलैलिटी यूज करूंगा तो वो M से ही मैं यूज कर लूंगा। नेक्स्ट जो मेरे पास कंपोनेंट टू होगा, पूरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की मैं बात कर रहा हूं, यहां पे जो सॉल्वेंट है वो क्या है, वोलेटाइल है। क्लियर है, वोलेटाइल। यहां जो सॉल्यूट होगा उसको कंपोनेंट टू से डिनोट करेंगे टू, वो होगा एक मेरे पास नॉन वोलेटाइल। बढ़िया बात है मास्टर, नॉन वोलेटाइल होगा। नॉन वोलेटाइल तो होगा, उसके साथ साथ क्या होगा, यहां पे मेरे पास इसका जो प्रेशर होगा वो रहेगा P2, molar mass M2, या फिर अगर मोल्स भी आ जाएंगे, है ना, अगर मोलैलिटी भी आ जाएगी तो मैं M2 रखूंगा, गिवन मास होगा W1। इतना ध्यान रखना, मोलैलिटी के बारे में मैं इसको अलग से तुम्हें स्पेसिफाई कर दूंगा कैसे क्या करना है। बस C1 अगर वन आ जाए तो सॉल्वेंट की बात हो रही है, टू आ जाए तो सॉल्वेंट मतलब मेरे पास सॉल्यूट की बात हो रही है, सॉल्यूट नॉन वोलेटाइल है, बहुत बढ़िया।
अब जाते हैं इस पर, relative lowering in vapour pressure. देखो वेपर प्रेशर लो हो रहा है ना, पहले रिलेटिव वर्ड छोड़ दो, है लोअरिंग। लोअरिंग का क्या मतलब है कि जो पहले मेरा वेपर प्रेशर था उससे कम हो गया। शुरुआत में जो वेपर प्रेशर था वो मान लीजिए मेरे पास था पी वन नॉट, है ना, शुरुआत में वेपर प्रेशर पी वन नॉट था, अब कम हो गया, कम हो गया तो minus P one, minus P one. और रिलेटिव की जब बात होती है, जैसे अगर मैं बात करूं तो परसेंटेज तो कैसे होता है, टोटल मतलब final minus initial divided by final आता है, है ना, वही final minus initial divide by final, तो divide by P one naught is equals to, ये बराबर होता है मोल फ्रैक्शन के, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के। खत्म हो गया, खत्म हो गया। ये है मेरे पास पहली relative lowering in vapour pressure. देख लो, आ जाओ, इस चीज को तुम यहां से भी समझ सकते हो। यहां से क्या, इसको मैं अलग से और बताता हूं, देखना, देखो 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 क्या है, क्या है, क्या निकल के आया, रिलेटिव लोअरिंग। रिलेटिव लोअरिंग का क्या मतलब है, पहला कर रहा है relative lowering in vapour pressure. अरे भैया बहुत इजी, बहुत इजी, सीधे यहां से क्वेश्चन आता है। कैसे क्वेश्चन आएगा वो मैं फॉर्मूला अभी आपका बना दूंगा। Relative lowering in vapour pressure. चलिए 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 चलिए, क्या आया, P one naught minus P one, ये है लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, ये है lowering in vapour pressure divided by, यहां पे आ गई, अब रिलेटिव हो गया है ना, अब रिलेटिव हो गया, is equals to mole fraction of two, mole fraction of two. Two का क्या मतलब है, टू का क्या मतलब है, टू का मतलब है मेरे पास, मैंने आपको पहले बता दिया, अगर मैं वन यूज कर रहा हूं, वन स्टैंड्स फॉर सॉल्वेंट, टू का मतलब है तो सॉल्यूट आ जाएगा। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं अपन। P one naught minus P one divided by P one naught is equal to, ये क्या होगा मेरे पास, N two divided by N one plus N two. Please मैं फॉर्मूला निकाल रहा हूं, ध्यान रखिएगा। N one plus N two, मैं थोड़ा सा इसको क्लियरली लिख देता हूं, is equals to N two divided by N one plus N two. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब होता क्या है कि यहां पे मेरे पास जो सॉल्यूट के मोल्स हैं, है ना, एक सेकंड देना मुझे, <clears throat> एक सेकंड, एक सेकंड, अरे छोड़ो, देखो P one naught minus P one divide by P one naught, ये अब यहां पे होता क्या है कि जो मेरे पास number of moles of solute है वो बहुत कम होते हैं in comparison to number of moles of solvent. तो यहां पे हम जो नीचे वाला टर्म है इसमें एन टू इग्नोर कर देते हैं। जब एन टू इग्नोर कर देते हैं तो यह आता है P one naught minus P one divided by P one naught is equals to N two divided by N one. एक तो ये निकल के आया। प्लीज प्लीज आप लोग ध्यान रखना, P one naught minus P one, ये सॉरी पी वन, ये होता है लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, ये होता है लोअरिंग इन वेपर प्रेशर, सही है, सही है। और यही जब मेरे पास P1 naught minus P1 divided by P1 naught होगा, ये होता है मेरे पास रिलेटिव, जब मैं डिवाइड कर दूंगा P1 not का relative lowering in vapour pressure, relative lowering in vapour pressure. अरे अभी क्लियर हो रहा है भाई, अभी समाप्त हो रही है सारी कहानी, अभी समाप्त हो रही है। अब इसको थोड़ा सा खोल लेते हैं, खोल लें इसको, इसको मैंने ब्रैकेट में बंद कर दिया। N two divided by M one, इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है सुनिएगा। P one naught, P one naught minus P one divided by P one naught is equals to क्या रहेगा, यहां आ जाएगा W two divided by M two, W two divided by मैं एम टू, कैपिटल एम लिख दे रहा हूं। क्या कर दिया मास्टर साहब, समझ नहीं आया, इसमें क्या है, इसमें क्या है। नेक्स्ट, अब यही मेरे से अगर यहां नीचे क्या आएगा, W one divided by M one, molecular, ऊपर क्या है गिवन मास ऑफ सॉल्यूट, नीचे क्या है molar mass of solute, given mass of solvent, molar mass of solvent. तो क्या होगा, तो क्या होगा P one naught minus P one is equals to, चलिए हाँ मैं कहां था, यहां पे आ जाइए, तो फिर क्या बनेगा P one naught minus P one, अब इसमें वही आ जाएगा मेरे पास पी वन नॉट, ठीक है ये कलर कहां से, पेन कहां से चेंज हो गया, is equals to, ठीक है ये पी वन नॉट दिख रहा होगा, फर्स्ट का फोर्थ से मल्टीप्लाई मतलब W two into M one divided by second का थर्ड से मतलब M two into W one. अब जो पेपर में कभी-कभी क्वेश्चन, क्वेश्चन आता है वो निकालने को आता है, आ, मेरे पास मोलर मास ऑफ सॉल्यूट है ना, तो अगर मैं मोलर मास ऑफ सॉल्यूट निकालना चाहूंगा मतलब मुझे एम टू निकालना है। जब मुझे एम टू निकालना है तो मैं क्या करूंगा, देखिएगा यहां से, यहां से क्या रहेगा, अब मैंने क्या किया, यहां से मुझे एम टू की वैल्यू निकाल, तो एम टू इधर आ जाएगा, M two is equals to क्या रहेगा P one naught into W two into M one divided by, है ना, एम टू इधर आ गया, ये नीचे आ जाएगा, तो यहां पे आ जाएगा W one P one naught minus P one. किस किस को क्लियर हो गया है मुझे बता दीजिएगा। ये है मेरे पास क्या, this is your colligative property, first का फॉर्मूला है। यहां से रेयरली क्वेश्चन आता है, पर एनीवे अगर आएगा तो आप लोग अच्छे से कर लोगे, मैंने आपको पूरा बढ़िया तरीके से बता दिया है। Lowering in vapour pressure P one naught minus P one, initial वाला ज्यादा होगा बाद में, अब यार नाम ही है ना लोअरिंग, लोअरिंग मतलब कम हो रहा है, तो लोअरिंग इन वेपर प्रेशर तुम्हारा ये। उसके बाद रिलेटिव लोअरिंग में आपने पी वन नॉट का यहां पे डिवाइड करना है। क्लियर? ठीक है, चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट पे।
अब आप लोग समझिए कि ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बनी कैसे। देखो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का क्या मतलब है कि आपने पहले मेरे पास कोई सॉल्वेंट था, मेरे पास वॉलेटाइल सॉल्वेंट था, बढ़िया बात है सर। अब वॉलेटाइल सॉल्वेंट में मैंने अब जाके उसमें कोई नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया है। भैया मैंने नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर लिया, जब मैंने उसमें नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया है तो उसके बाद क्या होगा कि अब उसकी जो देखो अब वो वेपर्स तो बनाएगा नहीं, जब वेपर्स नहीं बनाएगा तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा। कोई भी ऐसा है, मान लीजिए जैसे मेरे पास पानी है, पानी में मैं कुछ ऐसा बना, ऐसा डाल दूँ जो उसमें घुले ही ना, मान लीजिए मैंने सैंड डाल दी, अगर मैंने सैंड डाल दी तो मैं जब उसको बॉईल करूँगा तो उसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा ना, पानी का बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा ना। जैसे मैं नमक भी डाल देता हूँ, चलो नमक डिसॉल्व हो जाता है, तो चलो नमक वाले एग्जाम्पल है, अगर मैं नमक डाल दूँगा तो पानी का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाता है ना, 103 104 चला जाता है, उसी को अपन बोलते हैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। अब बॉइलिंग पॉइंट बढ़ रहा है, मान लीजिए जो शुरू में था वो था टीबी नॉट, और जो बढ़ेगा तो क्या दिखाएँगे, टीबी माइनस टीबी नॉट, इस तरीके से दिखाओगे आप। टीबी क्योंकि बड़ा है तो बड़ा वाला फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो बड़ा वाला TB minus TB naught is equals to, यहाँ ये होता है मेरे पास डेल डेल टीबी, इसको अपन बोलते हैं elevation in boiling point. This is your elevation in boiling point. अब सुनिएगा एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, अब ये किस पर डिपेंड करता है मास्टर, आ जाइए इसको यहाँ पे देखते हैं, आ जाइए इधर। अगर मैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट के फॉर्मूले का निकालूं, देखो एक दो है बस, उन्हीं का अपन को करना है, बाकी क्लियर हो जाएगा। अगर मैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट की बात करूँगा, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तो अगर मैं एलिवेशन की बात करूँगा तो यहाँ पे देखिएगा क्या हो रहा था, डेल टीबी था, है ना, डेल टीबी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैलिटी के। मोलैलिटी किसकी है भैया, सॉल्यूशन की मोलैलिटी होती है, मोलैलिटी तो सॉल्यूशन की होती है ये। और जब मैं प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाता हूँ, जब मैं प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाऊँगा तो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आएगा, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अपन बोलते हैं केबीएम। केबीएम जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट मेरा निकल के आया है वो है मेरे पास केबीएम। अब ये जो केबी है, केबी है, इसके बहुत सारे नाम है, इसको अपन इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट भी बोलते हैं, इबुलियो है ना, इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट बोलते हैं, इबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट। इसको इन भाई साहब को अपन प्यार से और क्या बोलते हैं, इसको मोलल एलिवेशन कांस्टेंट भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, मोलल, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट भी बोलते हैं।
और क्या बोलते हैं मास्टर, एक दो नाम ये हो गए, और तो तुम्हें फिर ध्यान रखने की इतनी जरूरत, जरूरत नहीं है। अब आता है कि इसकी सर यूनिट क्या होगी, केबी की यूनिट। तो केबी की अगर मैं यूनिट निकालूँगा तो क्या होगी, अब देखो del TB divided by M होगा, तो टीबी क्या होता है, केल्विन डिवाइडेड बाई ये क्या है, मोलैलिटी, तो ये आएगा मोल पर केजी, मोल पर केजी। तो इसकी यूनिट क्या होगी, केबी की यूनिट इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछ लेगा, अभी मैं क्वेश्चन भी कराऊँगा। Unit of KB is equals to kelvin KG per mole, क्या आ गया, केल्विन केजी पर मोल। क्लियर है, इंपॉर्टेंट है। अब और फॉर्मूले इससे बन सकते हैं, जैसे मेरे पास del TB is equals to KBM है, देखिएगा इधर बनाता हूं मैं, सुनिएगा, del TB is equals to KBM है, एम क्या है, मोलैलिटी है। अब मोलैलिटी है तो क्या होगा, देखिए KB number of moles of solute N two divided by mass of solvent in KG है ना, तो मास ऑफ सॉल्वेंट मतलब एम वन आएगा मेरे पास, M one, M one mass of solvent in KG. तो यहां से क्या आ जाएगा, del TB is equals to KB into W two, W two divided by M two into M one, सही है। अब अगर मुझे एम टू निकालना है ना, मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट निकालना है, आ, हाँ सही है, तो इसको ना मैं कैपिटल एम से दिखाता हूं, कैपिटल एम वन इंटू छोटा वाला है एम टू और ये एम वन, कैपिटल एम है मोलर मास, छोटा वाला एम क्या है, वो है मेरे पास given mass divide by molecular mass हो गया, रुक जाओ, एन टू है given mass divide by molecular mass, ठीक है। जो कैपिटल एम है वो क्या है, मास ऑफ सॉल्वेंट, अरे तो इसको डब्ल्यू वन से दिखाते हैं ना, तो इसको डब्ल्यू वन से दिखाएँगे, लो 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 भैया पूरा मैं उड़ाते रहूँ, थोड़ा सा दिखाने में दिक्कत रहती है। यहाँ पे आ जाएगा number of moles of solute, तो N two divided by mass of solvent in KG, ऐसे कर लो, खत्म, ऐसे कर लो, तो क्या आ जाएगा डब्ल्यू मतलब TB is equals to KB, number of moles of solute, तो ये आ जाएगा गिवन मास मतलब W two, W two divided by यहां पे आ जाएगा M one into W one. अब मुझे अगर क्या चाहिए, मुझे क्या चाहिए, आ, ये एम टू रखो ना, एम टू। अब अगर मुझे एम टू निकालना है, एम टू निकालना है तो क्या आएगा, K B into W two divided by del T B into W one, खत्म। एम टू क्या है, एम टू क्या है, एम टू है मेरे पास मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट, लिख लो। एम टू क्या है, molecular mass, mass of, of solute.
खत्म हो गई कहानी, खत्म हो गई कहानी। क्लियर है? ठीक है, मैंने आपको पहले ही बता दिया, कहीं भी अगर वन लिखा है तो वो सॉल्वेंट की बातें हो रही हैं, अगर टू लिखा है तो सॉल्यूट की बातें हो रही हैं। खत्म कहानी। तो relative lowering in vapour pressure खत्म, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट खत्म। अब आते हैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट में। देख रहे हो यहाँ पे भी लिखा हुआ है del TB, del TB K M, clear, kelvin KG per mole अपन निकाल दिए हैं पहले ही, केल्विन केजी पर मोल हमें अलग से निकालने की जरूरत नहीं है। क्लियर? ठीक है, तो यहाँ से आप थोड़ा सा और समझने की कोशिश करना। ये था मेरे पास सॉल्वेंट का, है ना, ये था सॉल्वेंट का। यहाँ पे मैं देखूँ तो ये सॉल्वेंट का मेरे पास बॉइलिंग पॉइंट है, वो निकला मेरे पास इधर, इधर। ठीक है, जब आपने कोई नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया तो ऑब्वियसली मेरे पास क्या है, बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, बढ़ेगा तो हल्का सा इधर शिफ्ट करा, वो मेरे पास आ गया है इधर, देख रहे हो ये बढ़ गया है। तो ये है टीबी नॉट, ये है टीबी। मैं डिफरेंस निकालूँगा तो मतलब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट निकालूँगा तो टीबी माइनस टीबी नॉट होगा, ध्यान रखना, टीबी माइनस टीबी नॉट होगा, टीबी माइनस टीबी नॉट, उल्टा मत कर दीजिएगा, गलत हो जाएगा। तो अब आते हैं अपन डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट पे। क्लियर है? एक क्वेश्चन है, चलिए ये क्वेश्चन करिएगा, positive deviation from Raoult's law, पहला नहीं है ये, तुम्हारा होमवर्क नंबर टू है। सेम एग्जाम्पल, सेम एग्जाम्पल मैंने पॉजिटिव डेविएशन वाले में भी दिए हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव वाला जब किया था सेम एग्जाम्पल है। अब मैं यहाँ पे तुम्हें बता दूँगा फिर से तो क्या ही फायदा। करिएगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग ध्यान रखना, देखते हैं अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग से तुम ध्यान रखोगे या नहीं रखोगे। इसका आंसर बताइए फटाफट से, इसका आंसर बताइए, चलिए हाँ उसके बाद करेंगे डिप्रेशन। चलिए चलिए, व्हेन, क्या बोल रहा है सुनते हुए चलिएगा। When one mole of benzene is mixed with one mole of toluene, benzene और टोलिन को मिक्स कर रहा हूँ, the vapour will contain equal amount of benzene and toluene as it forms an ideal solution, unequal amount या फिर हायर परसेंटेज ऑफ टोलिन या फिर higher percentage of benzene. Mixture किसका हो रहा है? मिक्सचर हो रहा है मेरे पास बेंजीन का और मिक्सचर है मेरे पास टोलिन का। सेम एग्जाम्पल, अब इसको मैं होमवर्क नहीं दूँगा, इसको तो मैं चलो डायरेक्टली कर ही लूँगा, ये तो इजी है, ज्यादा होमवर्क के लिए वो नहीं करेंगे। बेंजीन और टोलिन का अगर तुम्हें ध्यान हो तो मैंने जब आइडियल सॉल्यूशन जब स्टार्ट ही किया था, अरे अभी एक घंटे पहले की बात है यार, तो जब मैंने आइडियल सॉल्यूशन स्टार्ट ही किया था वही एग्जांपल दिया था बेंजीन और टोलिन का। तो benzene and toluene are the example of ideal solution, equal amount of benzene और आइडियल है तो क्या रहता है, तो del H zero del V zero, answer है मेरे पास ए, आंसर है मेरे पास ए। आ जाइए नेक्स्ट पे, the unit of ebullioscopic constant. अभी अपन ने किया है ebullioscopic constant, molal elevation constant, कुछ भी नाम ले लो तो क्या रहेगा, वो होता था मेरे पास del T B Del T B is equals to K B M, मुझे के बी की यूनिट निकालनी है, वो होगा मेरे पास del T B divided by M, ये रहेगा। केल्विन, अरे ये गंदे लग रहे हैं, इनको हटा दो। क्या होगा, केल्विन केजी पर मोल, है ना, केल्विन मतलब केल्विन आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा फिर केजी और यहाँ पे आ जाएगा पर मोल, तो kelvin KG per mole, kelvin KG per mole, kelvin KG per mole, ये नहीं है, नहीं है आंसर है मेरे पास पहला वाला। और तुम चाहो तो ऊपर केल्विन और डिवाइड बाई मोलैलिटी है ये, तो केल्विन मोलैलिटी इनवर्स भी हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, अब अपन आते हैं थर्ड प्रॉपर्टी पे, which is your depression in freezing point. इसका क्या मतलब है वो भी सुनते हुए चलेगा, बस खत्म है, बस डिप्रेशन है, ऑस्मोटिक प्रेशर है, फिर अपन एजियोट्रोप के बारे में बातें करेंगे और फिर एबनॉर्मल मोलर मास क्या होता है वो भी एक बार ही देख लेंगे। तो जब मैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट की बात करूँगा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का क्या मतलब है कि जो मेरा जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो कम हो रहा है। अब फ्रीजिंग पॉइंट कम कैसे होता है वो समझने की हल्की सी थोड़ी सी कोशिश करना। जैसे घर पे मम्मी जब आइसक्रीम भी जमाती थी तो वो क्या करती थी, उसमें थोड़ा थोड़ा सा नमक डाल देती थी कि वो जल्दी जम जाए, हार्ड जमे, है ना। वही थोड़ा सा एग्जाम्पल आपको यहाँ पे समझने की कोशिश करनी है कि the freezing point of the substance may be defined as the temperature at which the vapor pressure of the substance in its liquid state is equal to the vapor pressure in solid state. तो वेपर प्रेशर लिक्विड और सॉलिड में जब दोनों बराबर हो जाता है, जैसे यहाँ पे ये लिक्विड सॉल्यूशन है, ये फ्रोजन सॉल्यूशन है, यहाँ क्या मतलब है कि जब मेरे पास vapour pressure, vapour pressure of, of liquid, liquid बराबर हो जाता है किसके, बराबर का साइन है, बराबर हो जाता है vapour pressure of, vapour pressure of, vapour pressure of liquid, ये बराबर हो जाएगा लिक्विड प्रेशर ऑफ फ्रीजिंग के, फ्रीजिंग के। और हमेशा ध्यान रखना, यहाँ डिप्रेशन हो रहा है, यहाँ डिप्रेशन हो रही है, कम हो रही है चीजें, जब चीजें कम हो रही हैं तो क्या आएगा, del T F is equals to, तो शुरू में ज्यादा था मतलब टी एफ नॉट, फिर आएगा यहाँ पे टी एफ। जो मेरे पास एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट था उससे बिल्कुल उल्टी कहानी चलेगी, बिल्कुल उल्टी कहानी चलेगी। जब यहाँ पे आ ही गए हैं तो इधर आ जाइए, इधर आ जाइए, यहाँ जो मेरे पास कांस्टेंट आता है के एफ, के एफ, इसको अपन क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, वो होता है मेरे पास क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। अब वो क्या है, वो क्या मतलब, अरे भैया फॉर्मूला तो निकाल लें, फॉर्मूला निकाल लें। अब सर के एफ की यूनिट क्या आएगी, के एफ की जो यूनिट आएगी वो भी, वो भी क्या आएगी, केल्विन केजी पर मोल, अलग से निकालने की जरूरत नहीं है, इसकी जो यूनिट आएगी वो भी केल्विन केजी पर मोल आएगी। एनीवे सुनिएगा, तो यहाँ पे Del T F is equals to K F, K F, और अब एम है, एम क्या है, मोलैलिटी, तो number of moles of solute divided by same, same पिछले बार की तरह डिवाइडेड बाय, और यहां आ जाएगा मेरे पास mass of solvent in KG, solvent M होता है तो mass of solvent in KG. थोड़ा सा और सॉल्व करते हैं, यहां से del T F is equals to ये के एफ रहेगा एन टू, अब एन टू है ना मतलब number of moles of solute, तो आ, ये क्या गिवन मास, गिवन मास हो जाएगा मेरे पास W two divided by M two into W one. Clear? आ जाइए एक बार यहां से फिर एम टू भी निकाल लेते हैं। अगर मैं एम टू बात करूंगा तो एम टू आएगा मेरे पास यहां से K F into W two divided by, divided by M two इधर आ गया, एम डब्ल्यू वन नीचे रहेगा, W one into del T F. आप चाहो तो डेल टी एफ को कन्वर्ट भी कर सकते हो। डेल टी एफ में कैसा रहेगा, M two is equals to K F into W two divided by W one और into T F naught minus T F. जो भी चाहो, जो भी चाहो वो ले जाइए। कभी-कभी पेपर में ना ये हल्का सा पूछने को आ जाएगा और तुम्हें ये रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। किसी ने अगर जो भी यहाँ पे वीडियो देख रहा है इसने रटने की कोशिश करी है K F into W two divided by W one del T F, मारूंगा मैं तुम लोगों को। इस वाले फॉर्मूले को ध्यान रखो बस। अगर एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है del T B is equals to K B M, elevation में याद रखना है कि जो मेरे पास डेल टी बी होगा वो क्या होगा, T B minus T B naught, है ना। और जो डेल टी एफ होगा मतलब इस वाले में एलिवे-, अब ये डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट में वो रहेगा मेरे पास T F naught minus T F. ये वाली कहानी ध्यान रखिए, आपकी आधी जिंदगी सवर जाएगी सॉल्यूशंस में। जवाब दीजिए, जवाब दीजिए सारे लोग। चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं फोर्थ प्रॉपर्टी पे, ऑस्मोसिस या ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोसिस या ऑस्मोटिक प्रेशर। अब ये क्या होता है, बायोलॉजी का पार्ट है, लेकिन थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि मेरे पास यहां पे अभी बीच में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगी हुई है। अब इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू जो कॉन्सेंट्रेशन का मूवमेंट होता है, है ना, higher concentration to lower concentration, उसी को अपन ऑस्मोसिस बोलते हैं। थोड़ा सा यार बायोलॉजी का पार्ट है, इसको फटाफट से देखते हैं। When a semi permeable, semi permeable का क्या मतलब होता है कि इस वाली जो बाउंड्री है ना, ये वाली जो लेयर है, इसमें छोटे छोटे से छोटे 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 ऐसे ऐसे पॉइंट्स हो रखे होते हैं। ठीक है, सुनिएगा क्या मतलब है इसका। When a semi permeable membrane, a material which is extremely small holes, तो ये अलाउ कर देता है molecules to separate a solvent from a solution. Solvent molecules tend to pass from solvent side into the solution. Solvent से सॉल्यूशन में जो मूवमेंट होता है, सॉल्वेंट से सॉल्वेंट से सॉल्यूशन में, इसका मतलब क्या है master, higher concentration to lower concentration वाली बातें चल रही हैं। एनीवेज इधर आ जाइए।
ठीक है, ये है। अब देखना, द मूवमेंट डायरेक्टली या डेफिनेशन लिख लो, the movement of solvent molecules through semi permeable membrane, उसको अपन ऑस्मोसिस बोलते हैं। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू अगर मान लीजिए मैंने इसमें प्रेशर लगाया तो ये सारे मॉलिक्यूल इधर आ जाएंगे, तो इधर जो मूवमेंट होगा है ना, इसको अपन बोलते हैं क्या, this is your osmosis. Solvent to solution osmosis, solution to solvent वो हो जाती है मेरे पास रिवर्स ऑस्मोसिस। ठीक है, अब the external pressure which is applied to a solution to prevent, अब देखो यहां पे क्या हो रहा था, अगर मैं हायर की बात करूं तो कॉन्सेंट्रेशन हायर इधर है ना, तो ये तो इधर मूवमेंट होगा, अरे ये तो इस डायरेक्शन में मूवमेंट होगा। अब हो क्या रहा है कि डायरेक्शन इस डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है। ठीक है बॉस, अब इस मूवमेंट को मुझे रोकना है, ये जो मेरे पार्टिकल्स इधर जा रहे हैं इसको मुझे रोकना है। तो जब आप इसको रोकोगे तो कैसे रोकोगे भाई साहब, अभी मूवमेंट इधर हो जाए तो आप इधर प्रेशर डालिए, जब आप इधर प्रेशर डालोगे तो अब ये मूवमेंट कम हो जाएगा। तो ए, वो प्रेशर, वो प्रेशर जिससे मेरा जो पार्टिकल्स का मूवमेंट है फ्रॉम सॉल्वेंट टू सॉल्यूशन रुक जाए, उसको अपन बोलते हैं osmotic pressure. That amount of pressure which is applied on the solution so that sol, uh, so that solvent molecules does not pass through the semi-permeable membrane is known as osmotic pressure. ये जो मैंने लैंग्वेज बनाई है ये बिल्कुल यहां से समझ के बनाई है, और एग्जैक्टली यही लैंग्वेज आप पेपर में लिख के आओगे क्योंकि ये समझने वाली लैंग्वेज है, रटने वाली तो फिर यहां लिखी हुई है। तो अगर तुम समझ जाओगे कि जो प्रेशर मैंने यहां पे लगाया है जिससे मेरा जो मूवमेंट है वो रुक जाए, वो होता है ऑस्मोटिक प्रेशर। क्लियर है? अब ये डिपेंड किस किस पे करता है? ऑस्मोटिक प्रेशर जो है उसको अपन दिखाते हैं पाई से, है ना, ऑस्मोटिक प्रेशर दिखाते हैं पाई से। ये डिपेंड करता है कॉन्सेंट्रेशन पे, है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कॉन्सेंट्रेशन, और ये, अ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के भी। ये तो क्या बना मास्टर, तो ये बनता है। अगर मैं ऑस्मोटिक प्रेशर की बात करूं फटाफट से, फटाफट फटाफट फटाफट, अगर मैं ऑस्मोटिक प्रेशर की बात करूं तो ये मेरे पास पाई जो है, ऑस्मोटिक प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ये तुम्हारी कॉन्सेंट्रेशन के, मतलब pi is directly proportional to CT. अब यहां पे, अब यहां पे मेरे पास प्रोपोर्शनैलिटी का जब मैं साइन हटाऊंगा तो एक मेरे पास प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आता है जिसको अपन आर बोलते हैं, और R stands for gas constant. R है मेरे पास गैस कांस्टेंट, जिसकी यूनिट अक्खा पब्लिक को पता है 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल। अगर क्लियर है, समझ आ गया है तो मुझे जवाब तो मुझे जवाब दे दीजिए। क्लियर है? इसी चीज को यहाँ पे भी लिखा गया है, यहाँ से भी आप समझ लोगे। इफेक्ट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन और इन दोनों के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ठीक है, अलग से मैंने वैसे कंबाइनिंग टू एक्सप्रेशन मैंने यहाँ पे कंबाइन कर दिया है, चलो यहाँ पे कंबाइन कर देता हूँ, जो भी आएगा pi is equals to C R T निकल के आएगा, pi is equals to C R T. ठीक है, C concentration, R, R gas constant, T है टेम्परेचर और पाई है मेरे पास ऑस्मोटिक प्रेशर। क्लियर है? ठीक है, अभी क्वेश्चन आएगा, करेंगे इसकी एक, एक, एक दो क्वेश्चन है, बहुत सिंपल से क्वेश्चन आते हैं। अब आते हैं अजियोट्रॉप पे। अजियोट्रॉप, अजियोट्रॉप से जो क्वेश्चन बनता है मैं आपको बता दूँगा क्या क्वेश्चन बनेगा, बहुत इजी क्वेश्चन बनता है। ठीक है, जो क्वेश्चन बनेगा वो डायरेक्टली मैं आपको बता दूँगा, लेकिन हल्का समझ लेते हैं। अजियोट्रॉप होता क्या है, यहाँ पे जब मेरे पास दो लिक्विड है ना, एक सेम कॉम्पोजिशन में मेरे पास एक लिक्विड में फेज में हो, एक वेपर फेज में हो, तब जब मैं उनको सेम टेम्परेचर पे बॉयल करता हूँ उनको अपन बोलते हैं अजियोट्रॉप। मास्टर समझ नहीं आया, आओ इधर से समझेंगे। इधर अजियोट्रॉप्स आर बाइनरी मिक्सचर्स है ना, बाइनरी मतलब दो होते हैं, सॉलिड और solvent, having the same composition in liquid and vapour phase. दो कॉम्पोजिशन है, मतलब दो कंपोनेंट है मेरे पास, जिनकी चाहे वो लिक्विड फेज में हो या वेपर फेज में हो, उनकी जो कॉम्पोजिशन है वो सेम है और वो सेम टेम्परेचर पे बॉयल करते हैं। मेरे पास दो कंपोनेंट, बाइनरी कंपोनेंट मतलब मेरे पास दो कंपोनेंट जिनकी सेम कॉम्पोजिशन रहे, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में हो या वेपर फॉर्म में, और जिनका बॉइलिंग पॉइंट भी सेम हो, उनको बोलते हैं अजियोट्रॉप। अब अजियोट्रॉप दो टाइप के होते हैं, मिनिमम बॉइलिंग अजियोट्रॉप और मैक्सिमम बॉइलिंग अजियोट्रॉप। इसको मैं यहाँ से समझाऊँगा क्योंकि जो क्वेश्चन बनेगा वो इस वाली स्लाइड से बनेगा। सुनिएगा, एक है मेरे पास maximum boiling azeotrope, maximum boiling azeotrope, और दूसरा आता है मेरे पास minimum boiling azeotrope, minimum boiling azeotrope. चलिए समझने की कोशिश करते हैं मिनिमम बॉइलिंग अजियोट्रॉप और maximum boiling azeotrope. Maximum boiling azeotrope जो शो करता है, बस यही क्वेश्चन आता है कि what does maximum boiling azeotrope shows. तो मैक्सिमम बॉइलिंग में अब देखो मैक्सिमम है, मैक्सिमम का ऑपोजिट क्या होता है सर? मिनिमम होता है ऑपोजिट, और, और क्या ऑपोजिट हो सकता है, और क्या अपोजिट हो सकता है? तो हमेशा ध्यान रखना, जब मेरे पास मैक्सिमम बॉइलिंग अजियोट्रॉप आएगा तो इधर होता है मेरे पास negative deviation from Raoult's law, negative deviation from Raoult's law, बहुत इंपॉर्टेंट बातें चल रही हैं, negative deviation from Raoult's law.
नेक्स्ट, अगर मेरे पास मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप है तो वो रहेगा positive deviation from Raoult's law, positive deviation from Raoult's law. बस खत्म हो गया, मैटर ही खत्म हो गया भाई, मैटर खत्म। यही क्वेश्चन आएगा। मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप कौन शो करता है? Negative deviation from Raoult's law. Minimum boiling azeotrope positive deviation. तो यहाँ पे देख लो, लिखा होगा the solution which shows large positive deviation from Raoult's law, minimum positive deviation from Raoult's law. तो जो राउल्ट्स लॉ से ज्यादा शो करते हैं वो रहेंगे मेरे पास कौन से? Minimum boiling azeotrope. एग्जाम्पल अगर तुम चाहो तो लिख सकते हो, वही एग्जाम्पल है सेम मेरे पास C two H five O H plus H two. ठीक है, क्लियर है? तो अगर जो होना चाहिए था वो मेरे पास क्या है यहाँ पे, ये क्या है, मिनिमम है, तो पॉजिटिव डेविएशन, पॉजिटिव डेविएशन जो है वो मेरा यहां से शो होगा इस तरीके से, और ये है अजियोट्रॉप, ये है अजियोट्रॉप, ये इस पे मेरे पास सेम टेम्परेचर पे बॉयल हो रहे हैं, वेपर फॉर्म, ये लिक्विड फॉर्म, कॉम्पोजिशन सेम। क्या थी डेफिनेशन? जिनका वेपर फेज और लिक्विड फेज में कॉम्पोजिशन सेम हो और सेम टेम्परेचर पे बॉयल हो जाए, देख रहे हो कॉम्पोजिशन सेम हो गया, उसको बोलते हैं आजियोट्रॉप। नेक्स्ट, यही जब मैं मैक्सिमम बॉइलिंग की बात करूंगा, अब मैक्सिमम है तो क्या आएगा, negative deviation from Raoult's law, यहां से मेरे पास आ जाएगा negative deviation from Raoult's law. बिल्कुल इजी, बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए फटाफट से, है ना। तो ये है मेरे पास उसका ग्राफ। ग्राफ्स की तुम्हें कोई, कोई बिल्कुल, बिल्कुल भी यहां पे समझने की जरूरत नहीं है, बस ये ध्यान रखना इसका, इसका मतलब क्या होता है कि यहां पे मेरे पास सेम कॉम्पोजिशन है, दोनों की सेम कॉम्पोजिशन हो गई है। सेम कॉम्पोजिशन किसमें, वेपर फेज में और लिक्विड फेज में, दोनों में। ठीक है, जो क्वेश्चन बनेगा आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहां से क्वेश्चन आ जाएगा डायरेक्टली। अभी अपन को क्वेश्चन बनाना सीखना है, है ना, अच्छे से चीजें आनी चाहिए। चलिए चलिए बढ़ते हैं आगे। अब आते हैं अपन आइसोटोनिक सॉल्यूशन पे। अब देखो यार ये तो इजी है, फटाफट से दो तीन टर्म बचे हुए खत्म करते हैं। अगर मैं आइसो की बात करूं, आइसोटोनिक, देखो सेम, आइसो का मतलब होता है सेम, और जब मेरे पास टोनिक आ जाए, टोनिक मतलब प्रेशर, सेम प्रेशर, तो जब मेरे पास कोई दो, कोई दो मेरे पास सॉल्यूशन हो जिनका सेम ऑस्मोटिक प्रेशर हो, two or more solutions having equal osmotic pressure under given condition are known as ये, ठीक है, इसमें क्या रहेगा, pi one is equal to pi two रहता है। अब हाइपर, हाइपर में क्या है, हाइपर जिसमें एक की, एक का वेपर प्रेशर या फिर एक का जो मेरे पास ऑस्मोटिक प्रेशर होगा वो बहुत ज्यादा होगा, मतलब pi one is greater than pi two भी लिख सकते हो। जैसे साइटोप्लाज्म हो गया, they contain a higher concentration of solute related to other solution.
हाइपर मतलब जिसमें मेरे पास सॉल्यूट की मात्रा बहुत ज्यादा हो इन कंपैरिजन टू सॉल्यूशन। अगर मैं हाइपो की बात करूंगा तो सॉल्यूट की मात्रा कम हो दूसरे सॉल्यूशन के कंपैरिजन में, बस खत्म। वही यहां पे डायग्राम की बात बताने की कोशिश करी है। अभी यहां पे क्या है, ये आइसोटोनिक है, ये आइसोटोनिक है। अब मैंने इसमें प्रेशर डाल दिया तो थोड़ा सा बढ़ गया, अब ये कन्वर्ट हो जाएगा तुम्हारे पास सॉरी हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। जो क्वेश्चन ज्यादातर आता है वो आइसोटोनिक से आता है, यहां पे भी जैसे अभी आएगा, जैसे pi is equals to C R T होता है ना, pi is equals to C R T होता है, तो यहां से वो लोग क्या करेंगे, pi one is equals to pi two करेंगे, C one R T is equals to C two R T करना पड़ेगा, C one is equals to C two हो जाता है। यहां से मोल्स वोल्स वो तुमसे पूछ सकता है, जो क्वेश्चन आएगा वो यहां से आपका क्लियर हो जाना चाहिए। आइसो सेम, हाइपर सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा, हाइपो सॉल्यूट की कॉन्सेंट्रेशन कम, किसके कंपैरिजन में, सॉल्यूशन के कंपैरिजन में। चलिए question, among the following which one is a colligative property? Surface tension मैंने पढ़ाया नहीं, विस्कोसिटी मैंने पढ़ाई नहीं, ऑप्टिकल एक्टिविटी मैंने पढ़ाई नहीं, एक ही पढ़ा है तो ऑस्मोटिक प्रेशर होगा। चलिए नेक्स्ट मैच कर लो इसको, चलिए ये मैच करते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से मैच करते हैं। राउल्ट्स लॉ, राउल्ट्स बाबा क्या बोलते हैं, आ जाओ मैं इस वाले से मैच करता हूं। राउल्ट्स बाबा बोलते हैं कि भाई साहब ये होना चाहिए। हेनरी बाबा क्या बोलते हैं, देखो हेनरी कांस्टेंट प्रेजेंट है तो ये हेनरी बाबा हो गए। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, आप वीडियो रोक के खुद सॉल्व करना है। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है ना, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट वो है मेरे पास ये रहा डेल टीबी, केबीएम हो जाएगा। ऑस्मोटिक प्रेशर ये हो गया, ये कौन सा वाला है जो बचा हुआ है, ये है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का, है नहीं ऑप्शन पर आपको डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का रहेगा, अगर आ जाता तब के लिए है, अगर गलती से आ जाता तब के लिए। क्लियर, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है इंपॉर्टेंट और यही क्वेश्चन पेपर में आएगा, मैं बता दे रहा हूं एज it is. अगर उसका मन किया एजियोट्रॉप से क्वेश्चन बनाने का तो चलिए देखते हैं। चलिए चलिए ये वाला क्वेश्चन कर लो यार जल्दी से, है ना। हाँ फिर वही एबनॉर्मल मोलर मास वाली कहानी बची है, खत्म कर रहे हैं। चलिए चलिए चलिए, two liquids A and B form minimum boiling azeotrope. अरे अरे भैया, अरे भैया अभी पढ़े हैं मिनिमम बॉइलिंग अजियोट्रॉप मतलब मिनिमम का उल्टा मैक्सिमम, मैक्सिमम मतलब positive deviation from Raoult's law. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, पॉजिटिव डेविएशन मतलब राउल्ट्स लॉ से ज्यादा आएगी मेरे पास वेपर्स, और ज्यादा कब आएंगी, पॉजिटिव डेविएशन में क्या होता था, A A plus B B का इंटरेक्शन स्ट्रॉन्गर होता था in comparison to A B. अरे तभी ना मेरे पास वेपर प्रेशर ज्यादा बनेगी। अरे वेपर प्रेशर पॉजिटिव मतलब राउल्ट्स लॉ से ज्यादा कब आएंगी, जब मेरे पास ए बी का इंटरेक्शन जो होगा वो वीक होगा, वीक होगा तब ज्यादा मेरे पास बनेगी। भूल गए, वन शॉट गया, खत्म होने पे आ गया तो भूल जाओगे, ऐसे काम करोगे क्या? क्लियर है? तो क्या रहेगा, vapour pressure of solution increases because more number of molecules escape. अरे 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 A B interaction are stronger than those of A. देखो एस्केप वाली कहानी तो छोड़ दो, A B interaction are stronger, A B interaction are weaker, A B interaction stronger नहीं है, वीकर है, आंसर है मेरे पास ये A B interaction are weaker than those of A A और बी बी। ये किसका है? ये है मेरे पास नेगेटिव डेविएशन का, पर नेगेटिव डेविएशन तो है ही नहीं क्वेश्चन में, ठीक है। एक छोटू सा, एक और छोटू सा बचा हुआ है एबनॉर्मल मोलर मास, क्या होता है सुन लीजिएगा। कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है कि जो हम मोलर मास की निकालते हैं, जैसे अपन ने कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में यहां पे मैंने निकाला था, जैसे फॉर एग्जांपल यहां से आया मेरे पास मोलर मास है ना, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट आ गया, इधर भी मैंने जो निकाला है वो भी मोलर मास ऑफ सॉल्यूट है, किधर गया, ये भी जो मैंने निकाला वो भी मोलर मास ऑफ सॉल्यूट है। तो कभी-कभी जो हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से मोलर मास निकालते हैं वो एक्सपेरिमेंटल मोलर मास से मैच नहीं करता है। क्या लिखा हुआ है, the theoretical value of molecular mass when calculated from the colligative property, है ना, वो कभी-कभी डिफरेंट करता है एक्सपेरिमेंटल से, इसी को अपन बोलते हैं एबनॉर्मल मोलर मास, ठीक है। तो फिर इसको एक्सप्लेन किसने किया, इसने इसको एक्सप्लेन किया वॉन्ट हॉफ बाबा ने। वॉन्ट हॉफ बाबा ने बताया कि कभी-कभी होता क्या है ना कि वो जो मेरे मॉलिक्यूल्स है, जो कंपाउंड है, उसमें मॉलिक्यूल्स ऊपर नीचे हो जाते हैं। कैसे ऊपर नीचे हो जाते हैं, वो आता है वॉन्ट हॉफ फैक्टर से। तो ध्यान रखना, एबनॉर्मल मोलर मास क्या है कि जो हम, अ, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से मोलर मास कैलकुलेट करते हैं उससे थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट कर जाता है एक्सपेरिमेंटल मोलर मास जो निकल के आता है, तो वो है मेरे पास एबनॉर्मल मोलर मास। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होते हैं, ये है फॉर्मूलेज। ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी या फिर ज्यादातर जो यूज आता है वो मेरे पास ये वाला फॉर्मूला यूज आता है, अ, अ, मतलब normal molar mass divide by observed molar mass. Van't Hoff factor के तीन फॉर्मूले हैं। हालांकि जो क्वेश्चन आता है, अब देखो फॉर्मूला क्या बनेगा, तो ध्यान रखना यहां पे एक मेरे पास pi is equal to I C R T formula बन जाता है, pi is equal to I C R T. अब सर ये आई कहां से निकालेंगे, दिक्कत यहां आती है, वो निकालेंगे इस क्वेश्चन के थ्रू। आई अब समझना सीखते हैं। देखो ये बोल रहा है कि मेरे पास प्रेजेंट है aluminium sulphate A L two S O four का होल थ्राइस, ये प्रेजेंट है, ठीक है। ये मेरे से वॉन्ट हॉफ फैक्टर पूछ रहा है, मतलब आई की वैल्यू पूछ रहा है, ये पूरा पूरा डिसोसिएट हो गया, कोई बता सकता है क्या? यही क्वेश्चन आता है वॉन्ट हॉफ फैक्टर का, ठीक है। आप यहां से आई निकालेंगे, pi is equal to I C R T, यहां पे आई की वैल्यू रख देना, कहानी हो जाएगी खत्म। एनीवेज इसका बताइए, तो देखो A L two S O four का होल थ्राइस, जब ये पूरा पूरा डिसोसिएट होगा तो कैसे डिसोसिएट होगा, ये डिसोसिएट होगा twice of A L three positive में, अरे इसके पैरों पे दो लिखा है ना, और सल्फेट, सल्फेट आ जाएंगे कितने, thrice of S O four two negative.
ये बना। अब आपको सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि मेरे पास कितने आइंस प्रेजेंट है, यहां दो हैं, यहां तीन है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या बताती है अपन को कि हमें कोई मतलब नहीं है नेचर ऑफ पार्टिकल से, नेचर ऑफ आयन से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ इतना बताइए कि कितने आदमी थे, क्वालिटी क्वांटिटी बताइए, क्वालिटी से कोई मतलब नहीं है। तो कितना है यहाँ पे आई जो आएगा वो है मेरे पास टू प्लस थ्री, तो आई निकल के आ गया पांच, आई निकल के आ गया पांच। सबका क्लियर है तो मुझे मेरे तक आवाज पहुंचा दीजिए कि हाँ सर क्लियर हो गया है, क्लियर है बढ़िया तरीके से। इसी के साथ तुम्हारा ये वाला चैप्टर पूरा बढ़िया तरीके से मैंने कंप्लीट करा दिया है। हाँ, चैनल पे बने रहिए, आपको मैं क्वेश्चन वाली सीरीज भी और भी क्वेश्चन कराऊंगा, पीवाईक्यूज भी कराऊंगा, सब कुछ कराऊंगा। बाकी I hope कि आपको सॉल्यूशन चैप्टर पूरा बढ़िया तरीके से, क्योंकि मैंने शून्य से बिल्कुल ऊपर तक लेके गया हूं, है ना, तो इसको पूरा बढ़िया तरीके से देखिएगा। I hope कि आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा। बाकी साइंस अड्डा पे बने रहिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, साझा करिएगा। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और जितना हो सके साइंस अड्डा को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। ध्यान रखिए अपना, पढ़ाई करिए। All the best, bye bye.